हार्दिक श्वागत और अभिनन्दन करता हूँ ये सीकर्ग की धरती का एतिहासिक कारेकरम होगा बहुत सारे चैनल्स पर ये कारेकरम लाइव होगा और माँ आपको इस बात का यकिन दिला सकता हूँ कि जब ये कारेकरम अपने पूरे परवान पर होगा तो आपकी जिन्दगी के देखे वे सबसे अच्छे कारेकरमों में से एक कारेकरम होगा और लीजिये हम सभी के इंतजार की घड़िया खक्म होती है हमारे सभी सम्मानित महमान इस मंच की और बढ़ रहे है केजाजी महाराज की लिलन घोड़ी उनकी आगवानी में है बलाली के साथ हमारे बीच में मौजूद है और हमारे कवीवर सम्मानि विनी जी चोहान डॉक्र पुनम जी वर्मा अतुल जी जुवाला और हरीश जी हिंदुस्तानी हमारे बीच में है एक जोड़दार श्वागत किसान कौम जिस तरह का श्वागत कर सकती है सीकर की धर्ती का यह यहती आशिक आयोजन तेजा दस्मी के पावन उपलक्स पर होने जा रहा है आज तेजाजी महराज का नो सो सतरवा निर्वान दिवस है एक हजार साल पहले तेजाजी महराज जो सोगा सभी के बीचोड़ कर गए थे को संदेश चैना के का आज यह घृष की और दर्पी से हो रहा है पीछे प्रशन मेहाँ चल रहा है पर जोटाइए आप संदिवोशे लिए विल्कुन पारच परिक्षागत, विल्कुन पारच परिक सक्कार अधनी, तो अधनी, ओ plat, महाराच जेकि, और जोटाइए गोपिए लिक्षागत, श्मानी, हुआ साज जोट कर देखकी, अधनी, बेवल्कुन पारच पर होत recuperator, अधनी, बेवल्कुन पारच пожर्णे क्पर होता है, प्लीज आप मंच पर आजाएं आप आप सेंटर में हो आप सेंटर में हो एक पर हरी जी आप आप साइड में आजाएं सारे मेंमान हमारे भीच में है और सीकर की धरती का ये इतियासिक आयोजन लिलन नर्ते कर रही है आदनीयर उपरामजी मुरावतिया जैसे लोग इस मंच पर है बेन बविता फोगाट जैसे लोग इस मंच पर है जो पूरी देश और धोनिया में किषान कौम का उजारन है सभी सम्मानित का भी हमारे बीत में है उपर हाथ करके आप एक बार जोड़ार तालियां बजाएं मैं अधरनी मूल जी रणुमा से आगर करना चाहूंगा आप भी प्लीज मंस पराएं मूल जी रणुमा भारते ग्रूप थेंक्यू शुक्रिया थेंक्यू थेंक्यू अब मैं आगर करना चाहूंगा हमारे मूजी रूप जी काली मेरे खाने लगें इसका मतबाज मूड ठीक है और यह को संसकार क्या चीज होती है रूप जी इनको गाउं के बासा में करनते ना जो वारते उपर से वो भी दे चुके हैं चलिए थेंक्यू थेंक्यू बाद में थेंक्यू अबटे मैं सभी मोजी मैमानों से आगरे करना चाहूंगा प्लीज आप दीव परजुलित करके कारेकरम का विदू उद्गाटन करें दीव कि अगरे करना चाहूंगा बोस प्लीज दीव प्रजुलित करवाकर के आज के इसकारिकरम का विदिवत सुभारम करें तेजा जी महराज की प्रतिमा के शमक्ष घ्यान की मसाल देश और दुनिया के खुशाली और सम्रधी का प्रतीक है कि जले दीप प्फूल में के चमन इस तरह सजा दो हम गगन उतार देंगे जरातों मुश्कुरा दो एस समय के चांद तारूं ना समारो चाहे मेरा जीवन मेरी जिन्दगी यही है मेरा देश जगमगा दो मेरा देश जगमगा दो एक बार जोड़दार तालिश आगाज करें और उस वीर तेजल को वंदन करते वे कारिकरम का विद्वस भारम करें मानने विदाइक जी रुपरा मुरावतिया साप बियल रनवा साप स्रवन जी भाई साप जोगिंदर जी सार और अन्ने सभी अतीतिगन बेन गितां होगार जी जे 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 तेजलत अपधारी कल्यूग जोत सवाई थारी जे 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 तेजलत अपधारी आसा पूरण कर जो माकी जे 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 ते जलत अपधारी कल्यूग में सत्वरत के धारी जे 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 ते जलत अपधारी जेहरी जीव से रक्षा मांकी जे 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 ते जलत अपधारी गोप्रत्वी के रक्षा कारी जे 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 ते जलत अपधारी बस्तिनगर के रोग निवारी जे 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 ते जलत अबधारी कृशी प्रशुधन के तारण हारी जे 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 ते जलत अबधारी लाच्छा अबला नारी तारी जे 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 ते जलत अबधारी अनधन पुत्तर रित्य सिद्धिदा तारी बोले सत्तेवादी गोरक्षक लोग दे भीर कुर्मा सबकार खोड़ा तेजाजी महराज की पांच बार जेकरा करना आपको अलग-अलग शंबोदनों में पूरे हाथ खड़े करके बोले लीलन का असवार की बोले पेमल का भरतार की बोले रामकवरी का लाल की बोले करणका अलतार की बोले साचे जर्भार की बहुत अमिन अन्जान और आगाज सक्तेवादी गी पेजाजी महराज का ये बलिदान दिवास बहुत बहुत बंदन बहुत बहुत सुक्रिया अम मैं एक बार आतित्युसरी ये निविदन करना चाहूंगा प्लीज आप एक बार सामने आजाएं आप तो मैं लेरपन कर स्वागत करने ताकि और समय जाया नहीं हो द्रमपाल जी माला ये लिकर करें मैं सभी से निविदन करना चाहूंगा आप प्लीज सामने आजाएं आगे आजाएं सवसी आगरी देख आपको बहुत गौडव होगा किसान के घर में पेदा होने का दर्द क्या होता है किसान के कारेकरम का दर्द क्या होता है बविता जी को पिछले 15 دिन से चिगनगुनिया हो रहा था बीमार थी लेकिन सवसी अभी कह रहे थे कि हमारा कारेक्रम इसले हम चलकर काया है एक बार उपर हाथ करके जोड़दार तालिया इस परिवार के लिए मैं गुनोजी चोहन साब आप भी आए प्लीज रास्तान पत्रिका सीकर के संपाद की प्रभारी गुनोजी चोहन हमारी बीच मोजुद है मैं निवेदन करना चाहूं अधनी सर्वन जी अधनी बेलरनवा जी जोगेंदर जी रामनियाज जी और मुल्चन जी आप ते करने की किसका किसको करना है इस अधनी परिवाराम जी मुरावतिया का स्वागत कर श्वागत कर रहे हैं कि अधल जी जवाला का मल्यार्पन कर श् AR 구back hy ne जी छोद्री से औरगर करना चाऊंगा आप आएं इंद्रा जी छोद्री और स्पो जी कडवाजसर रासी निव्यत्न मुथ्याद आउएं मैं और बैं भभीता जी और दक्टर पोनम जी वर्मा का मली आर्पण कर शौगत करें बुक्ते लेकर के हैम डक्टर पूनम जी वर्मा और बविता जी का मालियादपन कर स्वागत अबा हो रहा है एक एतिहसी कारिक्रम सीकर की सरजमी पर होने जा रहा है और ये इवेंट मातर सोसल मीडिया के माद्यम से होने जा रहा है आप कल्पना कर सकते हैं कि सोशल मीडिया कितना पाउर्फुल है बाकी कहीं कुछ नहीं रहा अधनी ये विनो जी चोहान साब और इनकी टीम का थोड़ा ससयोग रहा मैं प्रोफेसर करण सिंग जी से निवीदन करना चाहूंगा आप भी प्लीज आएं आपका अभी मान सम्मान हम करना चाहेंगे हर्याना में एक बड़ा नाम है शिक्साविध हैं प्रोगाट परिवार से अच्छे से जोड़े वे हैं प्रोफेसर करंड सिंग जी का सम्मान बहुत बहुत सुक्री आप सुरी का अब एक अच्छा ग्रूप फोटो हो जाए और उसके बाद अपन इस्तान ग्रण करेंगे आप सभी का बहुत पर शुक्रिया है अप सभी अथितियों के लिए सामने बंच है आप कर पया वहां जाकर के विराज है सभी से निवेदन करना चाहूंगा एक बार स्टेज की विवस्ता बनाने प्लीज सभी से निवेदन है चाहिए कारे करता हूँ कि यह निचे लिए जब सारी चाहूंगा टॉंक से जो क्लाकार हमारे बीच आये हैं वाएं और अपनी प्रस्तुति हमारे बीच दें लीलन और उसके बाद में कारे करम आगे बढ़ेगा हमारी जाहिल की पार्टी है साललगारामजी एंड पार्टी उनका ट्रीडिशनल तेजा वो देखने मापको तोड़ा सा यह लग रहा है लेकिन साथ साल से उपर के सारे हमारे बुजर गएँ जिस तरह से खेट जो ते टाइम हमारे बुजर्ब तेजा किया करते थे उसी तरह से वो तेजा गाइन करेंगे अभी टॉंग की पार्टी हमारे बीच आए लिलन के साथ एक पर जोड़ार तालियों के साथ श्वागत और सम्मान करें हमारी टॉंग की पार्टी का निलियन संगारे सोंग प्ले करें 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 सुमीर जार्ट हरा निलियन संगारे सोंग प्ले करें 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 सुमीर जार्ट हरा निलियन संगारे सोंग प्ले करें या यो फीरा वो तीरा यू पीरा यू पिरा यू पाताग प्ले करें कि अ अपार जो दर तालिया अमरी इस द्रीम के लिए तेजाजी महराज के 970 में निर्वान दिवस के उपलक्स में आयोजित इस विशाल तेजा गायान और कभी सम्मेलन में लीलन शिंडगारे से बहतरीन कोई आगाज नहीं हो सकता था आईए अब आप सभी के स्वगत और सम्मान के लिए हमारी टीम के सबसे वरिष्ट सयोगी हैं जगदीश जी घिठाला इस कारेकरम का पहला कदम रखने से लेकर के आज तक कंदे से कंदा और कदम से कदम मिला करके हमारे बीच खड़े हैं रात को जब हम देर रात को अनमान जी वे साच प्रमिशन लेने के लिए गए थे तो रात को अक्सर सफर करते नहीं हैं लेकिन आपने कहा कि कारेकरम अगर ऐसा है तो मैं करूंगा नमबर आपका नहीं है जगदीश जी क्योंकि आप अंतर मुखी है थोड़े से नमबर इंद्राजी का है आपके अरधांगी नहीं इंद्राजी से मैं आगरा करना चाहूंगा कि जगदीश जी के और से आप स्वागत संबोधन हमारे भी इसमें रखें जगदीश जी आप साथ आजाओ आप खड़े हो जाना इंद्राजी बोलेंगी नारी सक्ति का बहुत मजबूद प्रतिक आदनिया इंद्राजी है चला करके दिन में चार बार फोन करती थी कि ओंकार करिकरम के तयारी कैसी चल रही है मेरे लाइक हो कोई बात हो तो बता देना घर घर जा करके आपने निमंतर देने का काम किया है मुझे ऐसा लगता है कि हमारी इस किसान कौम में इतनी सकारात्मक सोच कि लोग अगर हो जाएं तो वो दिन दूर नहीं जब हम बहुत आगे होंगे एक बार जोरदार तालियों के साथ गठाला दंपत्य को आमंतर दें जगठाला और इंद्रा जी चोधरी इंद्रा जी बोलेंगी जगठी देखेंगे और आप सभी का स्वागत करेंगे अधनिया इंद्रा जी चोधरी धन्डेवाद उंकार जी आपकी वज़े से पहली बार जिंदगी में ये होगा कि मैं बोलूंगी और मेरे पती सुनेंगे चुक्चा तेजा गायन और कवे सम्मालन की इस शामदार शाम में मैं आप सब को नमशकार करती हूँ अभी हनुमान जी हमारे बीच आने वाले हैं वो आय नहीं है नागोर के सांसद हैं और अन्याय का हर जगे बहुत प्रबल और प्रखर वो विरोध करते हैं बच्पन से बबीता जी हमारे बीच आ चुकी है बबीता जी हमारे बीच है और मैं आपको याद दिलाना चाहती हूँ वो हरियाना से हैं हरियाना वो प्रदेश है जो कन्या भून हत्या के लिए कुख्यात है कन्याओं का अनुपात वहां देश में सबसे कम था लेकिन बबीता जी ने बेटियों को कम मानने वाले लोगों की बीमार सोच को पठकनी दी पूरे हिंदुस्तान में हरियाना का नाम किया और पूरी दु इश्या जगत के लोग हैं मैं आप सब का आप सबको नमश्कार करती हूं आज से 40-45 साल पहले या 50 साल पहले मुझे याद पढ़ता है कि हम सब के दादा जी परदादा जी बरसाथ जब पहली होते थी उसके बाद राखी बांते थे तेजा जी की और खेत में जाते थे जोर कि खेती होने लगी तो तेजा जी का गायन थोड़ा-थोड़ा कम हो गया और हम हनुमान बेनिवाल जी के इस बात के लिए आभारी हैं कि तेजा जी के तेज की लोग जो थोड़ी सी मंद होने लगी थी यूआओं के मन में उस लोग को उन्हों ने पुने प्रज्वलित कर दिया है, हम हनुमान जी के इस बात के लिए आभारी हैं, संसद में भी उन्होंने जैकारा लगाया था, इस अवसर पर जब हम एक परिवार की तरह इकठा हैं, मैं आप से कुछ एक दो बातें कहना चाहती हूं, हम सब जानते हैं, हमारे बुजुर्ग किसान थे, वो बहुत मे जानी थे, वो देने में विश्वास करते थे, लेने में विश्वास नहीं करते थे, इश्वर के अलावा किसी के सामने उन्होंने कभी हाथ नहीं फैलाया, हमको सब को इस स्थिती तक लाने के लिए बहुत से अगनी पथ उन्होंने पार किये, और कहना मैं ये चाहती हूं, कि हम तो गाउं में रहे नहीं, शहर में रहते हैं, लेकिन गाउं और खेत हमारे कलेजे में आज भी रहते हैं, पर अब जो हमारी पीड़ी आ रही है, उस पीड़ी को आप इस बात से परिचित कराईए, ऐसा नहीं होना चाहिए, कि हमारी जो नई पीड़ी है, उसके बच्च कैसे उंट से घरट चला कर चुना पीस पीस कर उन्होंने गाओं में हवेलियां बनाई कैसे बिना बिजली के उजारों के उन्होंने खेती की और कैसे उन्होंने अन्याय के खिलाफ बड़े-बड़े किसान अंदोलन चलाए हमें उस नई पीडी को बताना चाहिए कि हमारे बहुत मेहनती थे बच्चों को गाओं खेती के जो संसकार हैं उनका सम्मान करना सिखाइए बच्चों को चोकलेट चिल्डरन मत बनाईए उनको रफ टफ बनाईए बेटियों को मजबूत बनाईए बेटियों को अनुशाशित मर्यादित और संसकारित बनाईए जैसा अभ भावुक और कमजोर होती तो इस मुकाम पर नहीं पहुँच पाती बेटी को इतना मजबूत बनाईए और अनुशासित बनाईए कि वो एक मजबूत परिवार की धुरी बने और हमारा पुरा समाज मजबूत बने इसके इलावा एक चीज अगली जो मैं कहना चाहती हूँ यह युवा लोग हैं बहुत सारे अगर हमें आगे बढ़ना है देखिए तेजा जी प्रतीक हैं एक बलशाली युवक के जिसने दूसरों की मदद के लिए जान दी अगर हम किसी की मदद करना चाहते हैं तो यह जरूरी है हम मजबूत हों और तीन चीजें इसके लिए हमें छो प्रदेश जितने शहीदे आजम भगत सिंग जैसा एक नोजवान हमें दिया उस पंजाब की युवा पीड़ी पूरी नशे की गिरफ्त में है हमारा आज ही अख़बार में एक रिपोर्ट थी गंगानगरजिला हनुमानगरजिला चूरू भिकानेर यह सब नशे की गिरफ होती हैं तलाक होते हैं घर बिखरता है परिवार बिखरता है और हम लोगों को हमेशा येक आदर्श वक्ये रखना चाहिए कि अपराद और अपराधी का अंत हमेशा बुरा होता है कभी भी अपरादियों को ग्लेमराइज करने का प्रियास हमें नहीं करना चाहिए अत्यत् बच्चों में अच्छे संस्कार नहीं आप आएंगे। फिजूल खर्ची कई गाउं में बहुत बड़े-बड़े चंदे होते हैं और ऐसी चीज पर पैसा खर्च होता है, जिससे ना परिवार आगे बढ़ता है, ना गाउं आगे बढ़ता है, ना समाज आगे बढ़ता है, हम बहुत मेहनत से पैसा कमाते हैं, इसलिए मैं आप से निवेदन करती हूँ, एक एक पाई इस तरह से खर्च कीजिए, कि उससे परिवार आगे बढ़े, उससे हमारा समाज आगे बढ़े, उससे हमारा गाउं आग बढ़े यहां बहुत से युवा लोग बैठे अभी बहुत कारिक्रम है इसलिए मैं थोड़ा ही बोलूंगी यहां युवा बैठे हैं उनके लिए दो तिन लाइने किसी ने कवीने कहीं हैं वो मैं आप युवाओं को समर्पित करती हूं कि तुम्हारी इच्छा शक्ती में ल जोह खंड भी ढलता है तुम्हारे इरादों की गर्मी से प्रस्तर भी पिघलता है एक एक कदम अपना सोच कर रखना क्योंकि जिधर जवानी चलती है उधर जमाना चलता है आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद मैं पुने तेजा जी की स्मृती में अपना प्रणाम करती हूं बहुत बहुत धन्यवाद और इस युवार टीम को मैं धन्यवाद देना चाहती हूं कितना अनवरत प्रियास इनोंने किया है इतना सुंदर पारिवारिक, समाजिक और बहुत दिक कार्यक्रम इनोंने आयोजित किया है उंकार जी और आपकी टीम को सो में से सो नंबर दिये जाते हैं इनके लिए एक बार जोर से आप सब तालियां बन जाएंगे बहुत बहुत धन्यवाद नमस्का बहुत बहुत शुक्रिया इंद्रा जी कहीं पढ़ा था कि नारी नर से कल भी भारी थी नारी नर से आज भी भारी है नर नारी का कल भी आभारी था नर नारी का आज भी आभारी है और इंद्रा जी जैसे विदूशी माता बहनों को देखते हैं तो ऐसा लगता भी है हमारे समाज में प्रतिवाओं की कमी नहीं है जरुत इस बात की है कि उन्हें सामने लाया जाए हमारा नित्रत्व ऐसे लोग कई बारे करने लग जाते है जिनको ने बोलना आता है, ने चलना आता है, ने चाल अच्छी है, ने चरीतर अच्छा है, ने चेर अच्छा है लेकिन मजबोरी में हम उनके पीछे तालियां बजाते रहते हैं लेकिन हमने ये तहे किया कि इस मंच पर सिर्फ वही लोग आएंगे जन्होंने या तो किसान कौम के लिए कुछ किया है या खुद की मैनत से कुछ अरजित किया है मैं अब हमारी जाहिल की टीम सालगाराम जी एंट टीम से अगरे करना चाहूँगा मैं फिर निवेदन करना चाहूँगा आपको थोड़ा ऐसाइज लग सकता है लेकिन मूल यही है और मूल को हम कभी छोड़ नहीं सकते सारे साथ पार के बुजुर्ग हैं ट्रेडिशनल तेजा गाते हैं जब हलकी मूट पकड़ करके हमारे बुजुर्ग खेक में जब पहला बीज डालते थे तो कान के हाथ लगा करके टेजा जी का गायन करते थे मैं टीम से अगरे करना चाहूँगा सालगाराम जी एंट टीम से आप कृपय मंच पर आएं और लिजिये मैं देख पा रहा हूँ हमारे सीकर के माननी असांसद महोदे भी मक्षे द्वार पर पहुंच चुके हैं कुछी देर में हमारे बीच में आएंगे तब तक सालगाराम जी और उनकी टीम से आगरे करना चाहूँगा बिल्कुल सारे ये वो लोग हैं जो सालगाराम जी और उनकी टीम है दिन में आठ से दस गंटे खेत में काम करते हैं और साम को तेजा जी का जेगान करते हैं एक बार जोड़ार तालियां किसान कौम के इन तेजागाईकों के लिए सालगाराम जी और उनकी टीम सर्वन जी माइक वह वाल लगाए एक वर ने हो हालो राब मरामिर साथ बोलिये भीरते जे जी मारहा देखिजे गाज्यों तांको जेते अशाट वो कमर थेजा जी लगतो ही गाज्यों है बाई सामन बाद वो गाजो ताको, गाजो ताको, के वर देते जादीवो, दे उटे लेगे। आरे सडोह रे, दोरो गाजो ताको, ए घे ओ, दे लेगे। अब दे साटो आरे हैं मेर तो भागवां तरी रे ते जल जाल बारम से इंदे राजा रे ते जाया बे लगे तो और जीयों पने तो हो रे आर गॉा जयो हो रे आरे सोर्भां वनतो रे जो हो अन्रे पने बोवा देई वो हे अलियो येई खेत पदारोरे कमर तेजाजी थांका शा थीडा बिजे भाई तेजन बाजरो हालियो ये ने वो हालियो ये ने वो के मर तेजाजी वो नागोरी नर दोयावो के ल्गाजी थ Cornव के लिनृ वो हे हर पैसा बाजरो येर हालियो येर थांका शा थांका आपे जरोरे ही के वे रे जरे नोडियों माता रे तेज निया हींदे वाने मो बेटा थारे संगेडे रासा थीडारे तो हो रे आरे बेर जरे रे आरे लुतो हो रे बहुत बहुत शप्रिया शाना ग्राम जी और आपके पूरी टीम का इतनी उमर में भी तेज़ाद की पड़ता है इतनी आस्ता हैं। कि बहुत अच्छे कंटों से हमारे सामने तजाजी का गाएं रखा एक बार जोड़दार तालिया सालक ग्राम जी और उनकी पूरी टीम के लिए अब डीजी अब वो टीम मंच पर आ रही है जिसका नाम सुनकर करके आप इस कारेक्रम में पदा रहे हैं मुझे इस मंच के माद्यम से ये कहते हैं गर्व हैं कि देश में वीर्रस के दो ही बड़े हस्ताक्ष रहें एकादन ये हरियोम जी पौवार और दूसरा हमारा भाई विलिच चोहान दोनों ही किसान को उनसे सम्मद रखते हैं और आप जब देश और दुनिया के मंच उपर द बाढ़ रहा है आज ये मंच सोभागे साली है विलेज जी बाई साब आपकी पूरी टीम को यहां पाकर करके एक फॉन पर आपने श्वीकत दे दी और यह कहा कि चिंता करने की जरूत ही है सीकर और शेखावाटे के लोग लंबे अर्षे तक इसकारेकरम को याद रखेंगे बाई साब मुझे आपकी बात याद है आपका वो वाटसप याद है मैं इस उमीद और आशा के साथ के आज का ये कवी सम्मेलन देश और दुनिया के आज तो हम सुनी रहे हैं आने वाले लंबे अर्षे तक सोशल मीडिया पर एक मिशाल वाला कवी सम्मेलन होगा एक बार उपर हाथ करके जोड़दर कंतल धवनी के साथ आमांतर दे इन सारे सबस्वती पुत्रों को मैं विनिज जी चोहान, डॉक्टर पोनम जी वर्मा, अतुल जी जुवाला और हमारे भाई हरीश जी हिंदुस्तानी से निवेदन करना चाहूंगा आप आएं और आप आगे कमन संभाले हैं, रुपाराम जी ने हमें अनुमती दे दी कि मैं रात्री विश्रा में यही करूंगा, पुरा इननों इसाम को मेरे खूब काम कहचे थे कि तुम्हारा कारिकरम टाइम पर नहीं होता, ये रुपाराम जी उन लोगों में से जो देश में से दंतिक राजनीति कर में अभी रुपाराम जी आएंगे तो आपको पता चलेगा, देश के बहुत चंद चेहरे वो हैं जो अंदर और भार से एक जैसे हैं, राजनीति में बहुत कम लोग ऐसे बचे हैं, लेकिन हमारा स्वाग है रुपाराम जी कि आप जैसे लोग जब तक हैं, तब तक सच साम करके एक बार ऊपर हाथ करके जोड़ दर तानी आदनी रुपाराम जी के लिए और अब मंच आदनी विने जी चौहान और उनकी टीम के, मैं इनको आगे करों थोड़ा सा ठीक रहेगा, मैं तीन चार वोलंटियर से आगर करना चाहूंगा, सुभाज परमिस प्लीज, आप उपर आएं, दरमपाल आणी उपर आएं और ये स्टोपे थोड़ा से आगे कर दें, ताकि कभी इस पस्त दिख जाएं जाख़डों के बिनी जी बाई साब का नन्याल है, एक बार जोड़ दर तालियां बिनी जी बाई साब और उनकी पुरी टीम के लिए कहते हैं कि या तो इन बचलन हवाओं का रुख मोड़ दूगा या खुद को भीना पढ़नी सुथ कहना चोड़ दूगा, जब नहीं लिख सकूँगा हकिकत को हकिकत तो ये कागज फार दूगा और कलम तोड़ दूगा, उन कवियों में से आप सारे लोग हैं, आपका आप सभी का बहुत-बहुत आबार, बरसों बाद मैं महाराजा सुर्वन इस्ट्रिटूट में जाता रहा हूं, मैं भी सरवन चौदरी जी से बात कर रहा था, जब-जब हमारी कौम के IES बेटे सेलेक्ट होते हैं साल भर में, तो उनका एक प्रतिवा सम्मान समारो होता है, जाटों के पास दिखाने के लिए कुछ दो-चार चीजे हैं, तो उसमें महाराजा सुल्वन इस्ट्रिटूट दिल्ली भी एक बड़ा संस्थान है, जिसे हम सब लोगों ने वहां जाकर देखा होगा, मैं प्रतिवार्श वहां जाता रहा हूं, और मेरे मन में था कि राज की सीकर में मुझे बताया गया था कि ज़्यादतर युवा लोग हैं, तो जड़ा एक बार मुझे तालियां बजा के बता दीजिएगा कि तेजा जी का खून अभी हमारी रगों में दोड़ रहा है, अब मुझे लग रहा है, मैं ठीज जगा है, तीन बातों के लिए कोई जरुबत नहीं है कि वीर तेजा जी का पूरा रत्तांत क्या है, लेकिन हमारे कुछ मित्र लोग हैं जिने शायद ये जानकारी नहीं हो, कि वीर तेजा जी जब बाल विवाह हो गया था उनका उनकी भावी ने खाना परोस्ते समय थोड़ा सा ताना मार दिया, कि यदि खान के लिए इतने ही नख्रे लगाने टाइम पर चाहिए तो जा अपनी बहू को क्यों नहीं ले आता, तेजा जी चले गए पेमल को लेने के लिए, ये पूनम जी के लिए, अतुल ज्वाला के लिए नाया दरश्टान थे, जो शायद विश्व के इतिहास मदभूत हो, तो पे जिलन घोडी लेके चल दिये वो, लेकिन रास्ते में उन्हें उन्हें देखा, एक सर्प था वो आग की तरफ बढ़ रहा था, उन्हें भाले की अणी से भाले की नौक से से हटा दिया, सर्प ने कहा है, तो मैं तो अपनी सर्प में से बिछोड करके आत्मत्या करने की मेरे पूरे शरीर में काटे बिद गए हैं, मैं तुझे शाप देता हूं कि जैसा मेरा हाल हुआ है, वैसा तेरा भी हो जाए, लेकिन मैं पहले तुझे डस दूँगा, ऐसा मारने से पहले, तेजा जी ने कहा डस तो लेना, लेकिन मैंने वचन दिया है अपनी पत्नी को कि गायों को मैं लेकर के आजाओं, इतिहास बताता है, सांप ने कहा, आज तक लोटा नहीं है, कोई सांप को खटवाने के लिए खुद वापिस लोटेगा क्या, उसने कहा, ये जाट का दिया हुआ वचन है, प्राण चले जाएंगे, लेकिन जाट लोटेगा जरूर, आप अब मुझे दस लीजेगा, पूरे शरीर में ऐसी एक भी जगे नहीं थी, जहां से खुन न बह रहा हो, राजस्थानी भाशा में कहते हैं, उस सर्प ने कहा, तेरी एक भी जगे कुवारी नहीं है, तुझे डसू तो डसू कहा से, तेजाजी के वश्धरो अपने लेकिन अपने वचन से नडगे थे जाजी, बेनवाल जी, सुमेदानन जी है, आज बिलकुल, मुझे सूचना मिले मैं उंकार जी को, अगरे करूँगा कि हमारे सुमेदानन जी, आचारे प्रवर में जुने सन्यासी के वेश में एक विद्वत जन के रूप में देखता हू संसद राजनेता के रूप में देखता हूँ, वे हमारे बीच में हैं, पहले उनके अभिननदन के लिए भाई ओंकार जी. एक बार जोड़दार तालियों के साथ महाराश्री का स्वागत और सम्मान करें, हम सभी का बहुत बड़ा सोबाग यह है, वहां करवारे, उस पर, एक बार हाथ युला करके सबका, एक बार जोड़दार तालियों के साथ स्वागत और सम्मान करें, पुझे महाराश्री का, एक छोटे से आगरे पर आप आश्रवाद देने के लिए पढ़ा रहे दूसरी बार हिदुस्तान की संसत में आप पहुँचे हैं और आपके लिए बहुत बड़ी खुश्क परीबी है जिनका इंतजार आप सभी कर रहे हैं करीब 500 गाड़ियों के काफिले के साथ सेर ए राजस्तान उतरी भारत के किसानों और नोजमानों की आसा का केंद्र है आप सभी के दिलों का लाडला आपके केलेजे का टुकडा भाई हनुबान बेनिवान नौलगट से निकल चुके हैं बीस मिनट बाद ही हो हमारे बीच होंगे तब मैं विलेज जी भाई साथ से कोई एक बार फिर डिस्टब करेंगे सिर्फ दो मिनट के लिए और उसके बाद पुरा कारे करम पुरे परवान पर होगा मैं आधनिये रगनाज जी रणवा से आगरे करना चाहूंगा आप महाराज सिरी का माल्यारपण कर स्वागत करें अनिल जी माला मां तक पहुचाएं आधनिये रगनाज जी रणवा से निविदन है कृपया पदार हैं और महाराशीरी का माल्यारपण कर स्वागत और सब्मान करें हमारे फोगाट परिवायर के परतेवी महाराशीरी बहुत अच्छा और बड़ा सन्ले रखते हैं पुझे स्वामी सुमेदानन जी महाराश सेखावाटी जन्पद में सिक्सा और संसकारों के अलक जगाने वाले हिंदुस्तान के संसद में सीकर की बहुत मजबूत आवाज पुझे स्वामी जी हैं आपका अधनी रखनाज जी रणुमा मालयारपन कर स्वागत और सम्मान कर रहे हैं बहुत बहुत सुक्रिया और पुने माईक अधनी विनी जी भाई साब के हवाले उंकर जी कह रहे थे कि मैं एक बार आपको बीच में डिस्टरब करूँगा एक विज्ञापन आता है कुछ दाग अच्छे होते हैं तो कुछ डिस्टरबेंस अच्छे होते हैं यदि हनुमान बिनिवाल मेरे छोटे भाई और आप सब के युवा धळकनों की सम्राठ यदि हमारे बीच में आते हैं तो वे वववदान मुझे अच्छा लगेगा और वे ववववदान जितना जल्दी हो जाएगा मुझे और जादा अच्छा लगेगा शद्धे सुबेदानन जी हमारे बीच आ चुके हैं वो मेरे नहीं मेरे पिताश्री के भी पूझे नहीं है बलिवीर सिंग जी करुण के इस नाते मेरे परिवार के कुनबे के वो संडक्षक के नाते भी यहाँ है जब जब वो सामने होते हैं तो मैं और अधिक थोड़ा निर्भय हो जाता हूँ कि अब हमारे चचा याता हूँ यहां बैठें तो मुझे डरने की जर्वत क्या है भाई सर्वन चौधरी जी ओंकार जी का आदेश है और ये कवियों की एक छोटी सी टीम आपके सामने है भाई हरीश हिंदुस्तानी से आप सब लोग परिचे ने एक छोटा सा परिचे मैं करा देता हूँ इधर दाहीने हाथ को जो आप फिरोजी कलर के कुड़ते में एक छोटा सा आइटम आप देख रहे हैं इस आदमी को ये तक्त तमीज नहीं है कि जो कपड़े इस लड़की ने पहने हुए उसके रुशेट बनवा के लाया है लेकिन इसकी हिम्मत को दाद देनी चाहिए कम से कम कि छोटा सा तेंदवा भी खरगोश किस आकरती के अंदर शेरनी से आखे मिलाने के उकात रख रहा है इन दौर से तुम्हारे बीच में अत्पुल ज्वाला एक पर जोरदात तालियां बजाईए हस का हंगा महाबाय बेच में खड़ा हुआ हरीश हिंदुस्तानी आपकी मायड भाषा का आपकी मात्र भूमिकी जिसे अपनी भाषा पर गर्व नहीं है जिसे अपनी मापर गर्व नहीं है वो कुछ भी हो सकता है एक इमानदार बेटा नहीं हो सकता हरीश हिंदुस्तानी इस शेखावाटी अंचल का वो कवी है जिसे मैंने हिंदुस्तान के बड़े मंचों पर तालियों का तूफान खड़ा करते देखा है। मैं चाहता हूँ एक बार जोरदार तालिय अपने बेटे के लिए आप कैसी बजाते हैं ये मुझे बताने के जर्वत नहीं है। पूनम वर्माक और बवीता को जबसे मैंने देखा है अभी हमारी इंद्राजी भाषन दे रही थी जबसे यहाँ पर बेटियों ने ये कर दिया बेटियों ने ये कर दिया मैं मन्दिमर कुंटित हो रहा था। क्यार मैं लड़का होके क्यों पैदा हुआ। मैं भी आखिर अपना नाम विनिता फोगाट रख लेता तो क्या बुराई थी मेरे अंदर। मैं इतना जो भी देखे बवीता जी आई हुई हैं पूनम जी आई हुई हैं मैं खुद भी अपने आप में सोच रहा हैं। मैं इरको भी कह दो विनिता जी आई हुई हैं इतना ज्यादा कुंठित कर दिया मेरा दिमाग खराब हो गया। जिसको देखो वो ही देखो लड़कियां ऐसी हैं लड़कियां अरे यह लड़के कौन से गंगा जी की बाड़ में बैके आया हैं बिचारे। यह भी कुछ हैं। इधर वाले लोग ताड़ी नहीं बजारें तो वामपंती लोगों से मुझे शिकायत हमेशा रही है। आप ताड़ी बजाते रहो यार यह मत करो। अब सुमेदनन जी बैठे आप तो थोड़ा थोड़ा ध्यान करो। वैसे वामपंत की कीलो घड़ चुकी है तो आपको थोड़ा सा ठीक ठाक करो मामला। तो पूनम जी यहां बैठी हुई हैं। बाकी लोग कविताइं सुनाएंगे अपने आपको उनकी वानी अच्छी लगेगी। अपको ऐसा लगए जैसे आप आकाशवानी सुन रहे हैं। कि यह मेरा पीर होता जा रहा है। यह क्योंकार जी शर्मण जी मुझे बूलाते हैं कि ने तो इने बूला तो छरमाती है आए मुझे शरमाती है। असल मैं यह भी कह देते हैं जले आउटा कहीं है। कि लेकिन इस वीर पुरुष के संदर्भ में इस मिट्टी के लाल के संदर्भ में आज का एउजन खड़ा किया गया है मैं उन्स सब को प्रणाम करता हूँ मैं चाहता हूँ कि इस से पहले कि मैं इस कविशन शुरू करूँ मैं भाई हरीश इंदुस्तानी को आवाज देता हूँ कि वो इस कारकम को विदिवाश शुरूआत करें हम क्रमशे फिर अपना कावपाट करेंगे आगे से पीछे तेक बार मुझे अनुमती की दी जाए कि आज के से उसका हम शुरू करते हैं जोरदार तालियों के भाई हरीश इंदुस्तानी राम राम भौत बड़ी अलागरियो है और पावन राजस्तान वीरा कोई शान और भी की माई शेखा वाटी जो आपका सोरिय के लिए पूरा विश्व में जानी जाए है भी माई वीर तेजाजी महराज को पहली बार अत्तो विराट महोत्साव आपा जी रहा हैं आनंद ले रहा हैं और बाब महापूर्शात अकबाद भगवान सिव का जारवात अवतार वीर तेजाजी आपना सास्त्र बतावे हैं बात का अपनी स्रद्दा अपनों सम्मान पहुंचा रहा हैं एक बार तेजाजी महराज का अंतरमन से पूरी स्रद्दा के साथ एक जैकारों के साथ हापाई करीकर्म को शुरू बाप सुबारंब करेंगा च्यार पंग्तिया में पढ़ता हूँ चोथी बात आपके दिल पर छपजाए इस राजस्तान ने बहुत वीर दिये हैं पर वीर्ता और वचन निभाना दोनों एक साथ देखने का एक उधारन होता है तो वो परम स्रद्दे भगवान वीर तेजाजी होते हैं च्यार पंग्तिया पढ़ता हूँ चोथी पंग्ति दिल पर छपजाए तो फिर दोनों हाथ उपर उठा कर आकास बर तालियों के साथ तेजाजी महरास तक अपनी स्रददा पहुंचाईएगा कहा है, कि यूँ तो हर रज्य की अपनी ख्याती अपनी सान है उन महापुरुसों के बदोलत ही महान हिंदुस्तान है पर बात जब भी चलेगी वीरता और वचनबदता के संगम की, तो वीर तेजा जी का ये धरती पावन राजस्तान है, पावन राजस्तान है, पावन राजस्तान है, आपकी स्रद्दा को, इस सम्मान को, इस भाव को, जोस को प्रणाम करता हूँ, तेजा जी के वंसज की प्रास क्या होता है यह आपकी तालिया आज के इस कारिये कर्म को परवान चढ़ाएगी उर्जा बनाए रखिएगा एक मेरी उर्जा कम है मधन इलियत हर्थे बनाए और आखियों मेरी कमकिया है कि शिकर एजुकेशन हब है पूरा इंदुस्तान में एजुकेशन हब कर में उपादी दिर्वाई है मैं थोड़ो सो मारे गर में यहां को एक ओयो बार काम भी पच्छा में यह एजुकेशन आरा मामला से थोड़ो डिर में हूं अठे मा आतोरूं लगातार CLC, Prince, Keswanand तमाम आपना आत्मिया शिक्षन संस्ताना में और मा देखूं बोड पर नंबर लिख्या रहे चान में पोइंट शिक्स्तीन, अठ्यान में प्रसेंट, बान में प्रसेंट में तीन बाईशीर में ही रहा नवलगड गर है तो साल दो साल में कामसर दिल्ली भी में रहनों पड़े है काईबर पन बिया नवलगड रहों मूल, तीन बाईशीर में मारा बो बतीजो है विवेक, लेर की साल बार विम हो, जा बुल्यों बुल्यों चाचा कोई बड़ा मानगर में पड़ूंगा, केरियर बणाउंगा, जा जेपूर पड़ूं, होस्टल में रि या 41.34, पाडोशी चूट क्या बरे मारे का थेई जी बेजबा में कंजुशी कर दी 23 किलो यी बेज़ो, जा 46 बेज़ता हो, तो 84% कर जाता हूं, शैगर का दुठी, टेंशन में मारी मा सउँ ज्यादा टेंशन में, यानि भी विवेक की दादी मा की टेंशन को लेविल अल जापा के डवा देती है, मा की चिंत्या को ले भी लगी है, तो जणा शिकर में मैं तो डिप्रेशन में आ जहूं, आप लोग अता अता मार्क्स औरा मेहनत आप करवाओ हो, जो एजुकेशन हब, एजुकेशन सिटी बनाई हो शिकर में, एक बार तेजा जी का है, तमाम बं इम है, इतना अधभूत आयोजन इनोंने सजोया है, अत्ता उंचाच डारतों माने कव्याने लेया, मैं फिर माडा पर आई, मेरा मन मायोगे यार 15 साल पले आपने सासरा राभी लेविल की विवस्ता को निकरी, आपने नया नया जवाई, अत्ता उंचाच डया हो, बगवा इसकी सरवादिक ससक्त कलम, अजैसा की बताया हरियोम पहुआर जी और विनीद चोआन जी, और मैं तो विनीद जी बई साब जो इस शेखावाटी में रहा हूं, सब नाम आपने जाती विशेश को नहीं लेड़ो है, किसान खया भी थे, जाती समझोगा मने, पर जो काम इस मा का बंदना रोज करते हैं, एक बार ऐसे विनीद चोआन जी तक आपकी जोरदार तालियों की गड़गड़ा हट पहुंचे, इनके बिलकुल पास बहीन डोक्टर पूनम बर्मा जी, मतुरा भगवान श्री कृष्ण की ब्रज की उस धरती से आई है, रादा कृष्ण में, तेजा जी महराज के इस महुत्सव में आई है, हम सीकर वाले अपने महमान का स्वागत कैसे करते हैं, एक बार दोनों हाथ उठा कर आकास पर तालियों के साथ, हम पूनम बर्मा जी को बताएं, इनके बिलकुल पास मध्यप्रदेश इंदोर से एक लंबी दूरी तै कर के भाई अतुल जुआला जी हमारे भी चाहें हैं, छोटी-छोटी बातों में हसाने का अदबुत हुनर रखते हैं, इजमान में टाइम को निकोई कन, पल्या टेस्ट में चोया करता, फिर वन डे पर आएगा, फिर अब ट्वंटी-ट्वंटी चाले है, आगर टेन-टेन हो 15-20 मिनिट में 50-60 बार हसाने का जो हुनर है, ट्वंटी-ट्वंटी स्टाइल के लाप्टर चेंपियन भाई अतुल जुआला हमारे बीच है, एक बार आपकी जौरदार तालिया हमारे इस मेहमान तक पहुंचे, ऐस अब देश का बड़ा-बड़ा कवी है, आपा के लिए बहुत ताड़या बजाई हो, मैं नवलगडी शेखावाटी कोई बेटो आपको बाई अरीश इंदुस्तानी हाश्य कविता और संचालन के लिए प्रेम पाउं, आ बात अलग है आदरनिया सुमेदा नंजी महराज, पिछला 5-7 साला से मेरे मन में भी मिठो-मिठो वहम रह यो है, मेरे लिए भी ताड़ी वाड़ी बजाबोचा होता है, आनंद की स्यात्रा ना आपा सुरू करा, समय की अपनी शेमाई हैं, हर विक्ती में बुद्धी और विवेक मा सार्दे की अनुकंपाशे होता है, बाकी तमाम क्रियाएं तो पसू भी करते हैं, उठना, बेठ पर ये बुद्धी, ये विवेक समाज हित में जिना सिखाता है, उंकार जी मूंड और इनके साथियों और आप सब को मिलकर, हमारे सनातनास्ता के भगवान शिव के ग्यारवे अवतार तेजा जी महराज का ये महुत्सव मनाने की प्रेड़ना देता है, जिस मा की कृपा से ये सारे भाव हमारे मन में जगते हैं, उस मा की वंदना कर, हम इस कारिय करम का सुभारंब करें, आप सब का मन होची मा की वंदना करें, तो डौक्टर पूनम बरमा जी को मैं क्या बलाऊं, आप लोगों की जोरदार तालिया बलाएं, एक पार आकास पर तालियों के साथ, बहुत बहुत धन्यवाद अरिश जी, इसकी थोड़ी वाल्यूम बढ़ा दीजियों, हलका साई को कर दीजिएगा, सप्रतम माशारदे को पडाम करती हूँ, आज के पावन मंच को पडाम करती हूँ, और सामने मंच पर उपस्तित, सांसत, महोदे और गीता जी, वविता जी उपस्तित है, और आप सभी लोग जो कविता का मल लेकर यहां पर उपस्तित है, आप सभी की उपस्तित को वंदन क करते हूं सबसे पहले तो जैसे कि विनी जी ने अभी तेजा जी के बारे में एक कहानी हम लोग को बताई मैं सस्मुच में यहां पर आकर बहुत अभीभूत हूं और उनकी वचन वद्धिता को लेकर बहुत भावुख भी हूं तो ऐसे महापुरुष्ट के चड़ों में मैं जुकाकर पड़ाम करती हूं और आप सभी से निवेदन करती हूं कि महा वागेश्री की वन्दना के लिए मुझे आदेशीत कीजियेगा तो आईए माशार्ती की वन्दना काव्याग का प्राहर्म करना चाहते हूं मों कि मेरे शब्दों के साताथ साथ आप सभी लोग मन औ कि तुम्हारी ही शरण में आज हम सब आ गए है मां तुम्हारी ही शरण में आज हम सब आ गए है मां हमें कविता के चरणों के लिए वर्दान दे दो मां कि तुम्हारी ही शरण में आज हम सब आ गए है मां हमें कविता के चरणों के लिए वर्दान दे दो मां नहीं गती चंदले में गुन गुनाना चाहते हैं जो अमरता से भरे ऐसे सवरों को गान दे दो मां तुम्हारी ही कृपा से आसमा को छू रहे हैं हम तुम्हारी ही कृपा से हम हवा से बात करते हैं हटे नाशीश शे आशीश का ये हाथ जीवन में यही वागे शुरी हम याचना दिन रात करते हैं विचारों के परिंदे जो थकन महसूस कर बैठे उने फिर से नए अवियान का प्रस्थान दे दो मा नहीं गति चंदले में गुन गुनाना चाहते हैं जो और अंतिम पंक्तियों में अंतिम बंद में आप और हम क्या चाहते हैं मैंने कहने कोशिश किये कि सुधर जाएं सभी के मन गुलाबों सा खिलेयों बन बुराई से अलग होकर यहां हर एक दिल सोचे अलग होकर यहां हर एक दिल सोचे घनी संवेद नाओं से भर जोनी मन जिता की हमारी सब बिता हर एक के गीले नयन पोचे और अंतिम पंक्तियों में अगर मेरी बात में आप लोग शामिल होना चाहते तो पूरा समर्तन कीजिएगा की हमारी सब बिता हर एक के गीले नयन पोचे जगद गुर्बन कभी जो रास्ता हमको दिखाता था वही गुर्ब भरा दुनिया को हिंदुस्तान दे दो मा नई गत चंदले में गुन गुनाना चाहते हैं जो अमर्ता से भरे ऐसे स्वरों को गान दे दो मा तुम्हारी ही शर्ण में आज हम सब आ गए है मा हमें कविता के चर्णों के लिए वर्दान दे दो मा यह थी आदरनिया डुक्टर पूनम बर्मा जी मा के स्रीचरणों में शब्द सुमन चढ़ाए मा का पावन आसीस मांगा मा से कभी सम्मेलन सुभारंब करने की आज्या मांगी और लोकतंत्र में जनार्दन शब्द सास्त्रों में दो जी जंगे प्रियुक्त हुआ है एक भ किया जाए तो एक बार आकास बर्तालियों से आपकी उर्जा हमारे तक पहुंचाए और इस कभी सम्मेलन का सुभारंबब करते हैं बहुत गती के साथ बहुत उर्जा के साथ हम यह सारा जीएंगे कभी सम्मेलन को मतलब हो ह Jest संयलन को मतलब अलग-अलग विचार का, अलग-अलग रस का कभी एक साथ बेड़ा हुए, सम ठूनीशी होगा है, यहां समझो थे, यहां सोरी समझो गा, क्यों जी मैं देख रही हूँ, ज्यादातर लोगा से मैं बहुत आत्मिये परिचित हूँ, जीवन मैं बहुत बड़ा मुकाम पर तो दादी को नामी मूडी दे भी हो, अब जीका कि दादी आती माठी के मायर है, बिसे बेशी और के जुड़े बहुत आनंद के साथ है, आपा पावनपल जीवनगा, कभी सम्मेलन मा अलग-लग, कभी अलग-लग सोच, अलग-लग रस बहुत जल्दी बड़ेगा, फ्लेवर तन्यडी दिवार प्रभा दादो जी की फोटू देखाई, देखती देखती बावु कोईगी, याद आएगो पचास साल पले आकिया, गंजोडो पकडर गरा लेया हार, रोवला जी ढाडा, है रामु का बापू, थे तो चल्यागा, बनना छोड़गा, जया रामु को तिया बारी तो पगा, कही गोल लगावा, दो एक ताली बही बजाई है, जिका माही भीत रही है, लखन चाना रहे को नी, दादी फोटू ने शिर्मा थे लगाई, फोटू का लेरा ने टांटियो, बो उड़ दादी का होट का लड़गो और पाच होडगो, दादी का अंस तो रस भोट बदलेगा, एक एक सब्द ना आप पकड़ोगा, ओई आनंद कवी सम्मेलन को है, वो आनंद आपा मिल जुल कर जीवेंगा, हशी मुस्त्या कणकण में विखरी पड़िये समय की सिमाएं हैं, पहले कवी को मैं आपके बीच बुलाता हूँ, जो 15-20 मिनिट में 50-60 बार आपको हसाने का हुनर रखते हैं, एक बड़े युवा अस्ताक्सर, भाई अतुल जुला, मैं क्या बुलाओं, आप सेखावाटी का प्रेम बुलाए, अगरिम पंक्ति से लेकर अंतिम पंक्ति तक, दोनों हाथ उपर उठाकर आकास बरतालियों के साथ, अतुल मारवाड़ी समझ रहा होतो हो ना आप सब, आप सम्झोई थे भी कुण सा इंगलेंड सा आया होतो सर्व प्रसम मातावाग वागेश्वरी को प्रणाम करता हूँ, वीर तेजाजी महराज को प्रणाम करते हुए आप सभी को प्रणाम करता हूँ, माइक वाले को विसेश प्रणाम करता हूँ, क्योंकि ये मेरे को आसराम बापु समझ रहा है, मेरे आते ही इस माइक को नए क पपले पिना दिये वाँ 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 बहुत बढ़ियाद देखिए मैं तो हाथ से वंग का कभी उन ज्यादा टेंसन की कोई बात नहीं करूंगा लेकिन मैं चाल पंक्तियां इस प्रांगल में ख़ले होकर पहले पढ़ देना चाहता हूं जिस वजह से आज आप और हम यहाँ पर एकत्रित हुए है हमारे लोग देवता लोग देवता तेजाजी महराज को हम याद करने के लिए अगर यहाँ पर उपस्तित हुए है और जहाँ पर तेजाजी महराज को याद किया जाता है उस प्रांगन की मिट्टी कितनी पवित्र ह जाती है मैं चार पंग्तिया परता हूं अगर ठीक पर दू तो फिर आपकी तालिया मुझे शुरू करें कि क्या है इस मिट्टी का महत्व कि यह जग इतना मनभावन हो जाए यह जग इतना मनभावन हो जाए तपता हुआ रेजिस्तान भी सावन ओ जाए और इस धरती की मिट प्ति अरोक लगल जाए यदि तन पर तव देह मंदर अर मन तेजाजी साफ आजाए तूलभाई वा दूलभाई अधै। की बात करूआ नहीं क्योंकि इस लायक अपना छेचिस नहीं है इसमें है करने की बात नहीं है मैं पाकिस्तान अमेरीका राम देव बाबा रहूल गांदी मोदी जी अमिस्ता मेरे को किसी का Cheese into San Rafael Grade मेरा है ज़्यारा टेंशन किसी का नहीं लेता हूं काई लिए ने निटी का मैं कोई divra इसलें निए हैए लिएbye यह इतनी खराब दूँगा दूसरा भाशन दिया घरगर सोचालाई बनवाऊंगा मैंने कहा प्रभू जब खाऊगे नी खाने नी दोगे तो फिर सोचालाई की जरूरत काई के लिए है अजया बात नहां तक थी तो ठीकता उदर देखो राहूल गांधी केते कॉंग्रेट पार्टी नहीं एक सोच है दूसरे दिन विद्याबालन टीवी पर आकर बताती है जहां सोच है वहाँ सोचाला है इसलिए मैं तो यह ठेंशन यह नहीं लेता हूँ काय के लिए टेंशन लेना आप देखों एकles रामदेव बाबा बेट गए दिल्ली में एक हांक बन करकर पतंगली का धना धन धना धन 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 सारा सामान बेच रहे है रामदेव बाबा और मेरी कट्टर दुश्मनी रामदेव बाबा दिल्ली में बेट गए महां बेट कर आंदोलन करते हैं काला धन वापस लाओ काला धन वापस लाओ आप विश्वात मानना गुरुजी रामदेव बाबा और मेरी कट्टर दुश्मनी एकदम कट्टर दुश् और मेरी पतनी का कलर एक दम बलेग एक दम काला और आप विश्वास मानना मेरे पास जीवन में एक मात्र धन है वो है पतनी अब बाबा जी दिल्ली में बेट कर चिला रहे काला धन वापस लाओ मेंने बाबा जी क्या पिता जी के राज चल रही है वापस लाओ बड़ी मश्किल तो इसको भगा कर लाया और आप कह रहो कि वापस लृए यहां तक दुश्मनी दुश्मनी कटर दुश्मनी कोई बाद आप तक पहुँचे तो तली बजाना पहले तो बाबाजी केते रहे, कल अधन वापस लाओ, कल अधन वापस लाओ, बाद में कहने लगए कि इसको सारवजनिक करो इसलिए टेंसल नहीं लेता हूँ, आप तो जया सेखावटी के लोगों में जानता हूँ, सेखावटी का आदमी इतना एडवांस होता है, गल्ती से कुए में गिर जाए, तो निकलने से पहले साबून मांता है, कब गिर गाएं तो लाद हो कही निकलेंगे, अपन तो इतने ए लगा है, उनके लिए ठीक एक महिने बाद 14 फर्वरी आ जाता है वेलेंटाइन डे, कुएरो की आखा थी, सब एक दूसरे को गुलाब देते हैं, भैसा विनिच जी, मैं तो इंदोर में रहता हूँ, इस बाद 14 फर्वरी को मेरे इंदोर में गुलाब सो सो रुपे में बिक लड़ा दिया, लड़का बुलाग मजबूरी में दिया रखले, तू भी कौन सा चली है, इसलिए अपन ते टेंसर नहीं पालते हैं, लोग चिला रहा है, मोदी जी आगए भिष्टाचार खत्म हो जागा, मोदी जी आगए भिष्टाचार खत्म हो जागा, आप भरोसे मत रहना, यह नहीं सही के रहा हूं, मोदी जी आखेले मरे क्या, हम तो इतने कलाकार क्या रहे माँ चलू कर दे, तीन इंजीनियर मरे, भारत पाकिस्तान और चीन का, उपर पोचे यमराज का दर्वाजा खटकटाया, इतना जोर से खटकटाया कि दर्वाजा नीचे गिर गया अंदर से दूत आया, बोले क्या चाहिए, तो हम इंजीनियर अंदर ले लो, दूत ने का, अंदर को ले लूँगा, पर पहले यह दर्वाजा ठीक करवाना है, इसमें कितना खर्च आएगा बताओ, दूत ने पहले पाकिस्तान वाले से पुछा, तू बता रहिम खर्च कित खर्च कितना आएगा, वो बलाक महराज खर्च आएगा 12,000 रुपे का, तो कैसे, तो कि 4,000 की लेबर, 4,000 का मटेरियल और 4,000 मेरे, अब अपने भारत का पुर्शत्म अपनी मस्ती में खड़ा हुआ, उसको कोई लेना देना नहीं कि चल क्या रहा है, दूत ने उससे तो तेरे, वा, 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 पही वा, ताली गळस जगे बल्या दी, बात समझ महाँ है, तो ताली बल्या ना, पुछो कि मोला कि 10,000 तो तेरे, 10,000 मेरे, बच्चे 9,000 तो इस पाकिस्तानी को ठेका दे देंगा, अपने आप काम करेगा, आप वैद आप वा मुझे पता है मिस किस मिट्टी में खड़ा हूर चार पंक्ति आगर ठीक पर दू तो जराथ कभी सम्मेलन को कभी सम्मेलन को मनाईएगा कि मुंड कटे वुर रुन लड़े हिटियात हमें बताता है कि खुदाली से जीना केवल राजस्थान सिखाता है वाह। विश्वात मानना आजकल लड़के बिल्कुल नहीं विगल रहे। ताओ जी मैं आपको प्रणाम करता हूँ। इस उमर में आपके ये जल्वे तो जवानी में भगवान्या ने क्या किया होगा। अजया ताओ जी ने जो किया मैं बताता हूँ मेरी बड़ी देर से निगा है ताओ जी पे। इन्होंने इतनी आदे घंटे में कम से कम दस बार चश्मा निकाला पोछा वापस लगाया। ताओ आप इतनी ध्यान से देखोगे तो वापस मोतिया बिंद हो जाएगा। अजया इन्होंने जो किया मैं सिर्फ दो पंक्तिया परता हूँ आदेर्णी के लिए। अगर ठीक पर दो तो फिर आपकी तालिया ताओ जी के लिए उठे के चश्मा पोछ पोछ कर सिगनल मिला रहे हो। अगली पंक्ति समाल लेना के चश्मा पोछ पोछ कर सिगनल मिला रहे हो। पर ये वाई-फाई नहीं है आप खुद को दिख विजया शिंग समझ रहे हो पर ये अमरतार आए नहीं है हमको दूसरों के पाप पूली भोगना है हमारा अंकल भी बहुत तर के आसपास है ताउजी में ताउजी और हरीश भाई अभी खले हुए ते बाहर भगवान प्रकट हुए बोले आज तुम्हेरा फेसला होगा सबसे पहले मेरा नंबर आया बगवान ने धोत मोटी और काली म मार दी थी फिर हरीश भाई का नंबर आया इनके लिए भी भगवान ने बहुत मोटी और काली मैला बुलवई बोले हरीश बाकी का समय तुमको इसके साथ रहना है यह बोले महरायल मेने जीवन में ऐसे कौन से पाप किये भगवान बोले तुमने भी बच्पन में एक चिड से अच्छे काम किये भगवान बोले ताओ के अच्छे काम को गोली मारो इस अप्सरा ने बच्पन में चिडिया मार दी थी तो हमको तो दूसरों के भी पाप पुल्ली भोगना है देखिए हम आज तेजा जी महराज का इस्तवन करने के लिए खड़े हुए हैं हमारे लोग देवता हैं मुझे आज इस मंट पर आकर भीया एक बात याद आती है गंबीर बात चेता हूं हसते हसाते हुए जब हम बच तेजा जी की कथा होती थी 5 बजे से उस बोरे पर हम बेटते थे और 10 बजे तक हमें नींद आ जाती थी और पता ही नहीं चलता था कि घर वाले कब उठा कर ले गए लेकिन ये लोग देवता आज भी हमारे मन में इस तरह से बचसे हैं कि जब भी तेजा जी का नाम आता है तो हमारा रोम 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 रोमान्चित हो जाता है मैं आपको प्रणाम करता हूँ भीया मैं तो इसकुल में पढ़ाता हूँ अच्छा हमारे लोग देवता हमें कितने रचे बसे हैं भीया मैं इसकुल में पढ़ाता हूँ मैंने इसकुल में गुरुजित सब फोटो लगा र भगत सिंग, चंद सेखर आजा, महराना प्रताप, तो मैंने एक छटी के लड़के को बुला, मैंने का इन से पूछे तो सही कि इनको कित्ती अकल है, मैंने छटी के लड़के को पूछा महराना प्रताप की तस्वीर दिखा के, मैंने का बेटा ये कौन है, लड़के ने बोले ध्यान से देखा और बोला कि तेजा जी महराज है मैंने का कि ये महराना प्रताब को तेजा जी महराज बता रहा है मैंने का चल चल तेरे में अकल नहीं है आप देखिए आपको शैद हसी आजाए लेकिन हमारे लोग देवता हमारे बच्चों में और हमारे संस्कारों में इस चार पंक्तियां परता हूं जरा समर्थन कीजिएगा कि हसी की कीमत खुद रोकर समझता हूं हसी की कीमत खुद रोकर समझता हूं पाने की चाह को कुछ खोकर समझता हूं और आपके चेहरे पर यह हसी बनी रहे इसलिए हर वक्त में खुद को एक जोकर समझता हूं आपके बीच में आए हैं एक कविता आपके मन की कोई भी अभी अनुमान बेनिवाल जी भी आने वाले हैं और आज विनीत सोहान जी हमें मिले हैं तो शीकर तेजा जी के ये सब बंसज हम जी भर कर उनको सुनना चाहेंगे, सुनना चाहेंगे जि नहीं एक बार जोरदार तालियों से बताओ विनित जी को कितना प्यार करते हैं तो उनको भरभूर सुनेंगे विनित जी को तो सुनेंगे लेकिन बहन बभीता फोगाज बेटी है अगर आपका मनों में हाच वेंग का कवियों समाई की अपनी मर्यादा है भाई विनी चुहान जी ने कहा कि लड़कियों के बारे में कहा जाता है था हम लड़के कुंठित होते है अगर आप एक बार तालिया बजादित में कैसी कविता पढ़ना चाहता हूं जो शायद बेहन बविता के साथ में आपको भी अच्छी लगेगी एक बार पुरा सुर्ण तालिया बजाकर मुझे आदेशी की लगादा मेरा मानना ये है आपने दंगल फिल्म देखी आपके समाज का गोरव है बविता में एक कविता पढ़ता हूं के पिता होते क्या है बेहन को समर्पित करता हूं एक निवेदन और करूंगा बविता फोगाड जीने वेश्विक इस्तर पर जो भारत का मान बढ़ाया है समाज का ही वो केवल समाज का ही नहीं गोरव इस पूरे हिंदुस्तान का गोरव है आपकी सहमती हो तो आपकी जोरदार तालियां पहुंचे मेरी तो यही किने वाला था आगे से अब मेरे समों से तुम अपने स्वोकेस में रख के मत बेचो मैं निवेदन यह कर रहा था मैं हाथ से वेंगे कि तमाम बाते कर सकता हूँ लेकिन मैं एक अच्छी कविता पढ़ना चाहता हूँ हम परिवार के बीच बेचे हैं मैं एक कविता पढ़ता हूँ कि पिता होते क्या है चार पंतिया सुन ली जिएगा उसके बाद मैं ताही करूँगा कि मुझे कविता किस तरह पूरी करना है गुरु जी बेठे हैं विधायक जी बेठे हैं बविता जी को समर्पित करता हूँ बस चार पंतिया सुनियेगा कि पिता की क्या कीमत होती है कि पिता के संसकारों की बारख खड़ी से ज़्यादा कुछ भी नहीं पिता के संसकारों की बारख खड़ी से ज़्यादा कुछ भी नहीं उनकी मुस्क्राहती घरी दो घरी से ज़्यादा कुछ भी नहीं मैं कितना भी कमालों कुछ भी बन जाओं दुनिया में मेरी कीमत आज भी उनकी पगली से ज़्यादा कुछ भी नहीं मेरी कीमत मैं आपका अभारी हूँ लेकिन कविता के नाम पर आपकी तालिया कमजोर है मैं विनी चुहान जी के परिवार में खड़ा हूँ मुझे थोड़ा सा और मुखर होकर बताईएगा मैं चार पंक्तियां और परताओं के मेरी कीमत आज भी उनकी पगली से ज़्यादा कुछ भी नहीं वो फटी किताबे टूटी कलम स्लेट पट्टियां याद आती है साल बर रहता था जिनका इंतियाद वो छुट्टियां याद आती है अब भी लर्खडा जाता हूँ चलते चलते कहीं किसी राह में मुझे भगवान से पहले बद पिता की उंगलियां याद आती है मुझे भगवान से पहले चार पंतियां वो परता हुँ जिनको लिखतर में रोया था दावा तो नहीं करता लेकिन एक भरोसा है कि अगर आपने मन से सुना तो आपकी भी पल के गिली हो जाएंगी 80 प्रतिशत लोगों का एक दर्द परता हूँ एक दर्श अधिकतर लोगों ने बच्पल में देखा होगा जड़ा याद कीजिएगा आपके पिता ने आपके लिए क्या किया मैंने मेरे जीवन में इससे अच्छा कुछ ने लिखा पंक्तियां आपको सुपता हूँ सुनिएगा कि मुझे अभी भगवान से पहले बद पिता की उंगलियां याद आती है मेरे हर अच्छे बुरे काम उनके ध्यान में रहते थे मेरे हर अच्छे बुरे काम उनके ध्यान में रहते थे हम घर में नहीं उनके दिलों जान में रहते थे और मैं नई जिन से टीशिट पहन सकू दीवाली पर इसलिए पिता मेरे फटी बनियान में रहते थे वाह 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 तुल भाई वाह इसलिए पिता मेरे इसलिए पिता मेरे फटी बनियान में रहते थे अरे अर्मानों से लाई गुलक में फोर देता था खाते खाते थाली में कलेवा छोर देता था फिर भी पिता थे जो खुशी से मुस्कुराते थे जब घर लाते ही पल मे खिलोना तोड़ देता था चार पंक्तिया सुनिएगा अगर अपने पिता से किसी को कोई शिकायत हो बभीता जी आप साथ ले जाईएगा पंक्तिया आप ले गाना सुना होगा जो इनकी फिल्म में था कि बापू सेहत के लिए तू तो बहुत हानिका रखे जिनको अपने पिता से कोई शिकायत हो मेरी चार पंक्तिया सुनिएगा शायद शिकायत दूर हो जाएगी एक तिपनी तेजा जी के इस मंच से सुनिएगा मेरा मानना यह है कि अगर राजा दश्रत ने अपने बेटे राम चंड को 14 वर्ष का वनवात नहीं दिया होता राम चंड बहुत बड़े राजा तो बने होते पर भगवान कभी नहीं बनते अगर बभीता आप के समाज किये हमारे समाज किये अगर महाविष जी ने इन पर मेहनत नहीं की होती तो आज बभीता जी उस मुकार पर नहीं होती है बभीता जी उस मुकार पर नहीं होती है जी वा सकती के लिए और अपने उसी गती के साथ एक बार जोरदार तालियां अतुल जुआला जी के लिए इसके बाद हम सोहन चोधरी जी को भरपूर सुनेंगे जैसा कि हमारे भाई साब ने बताया था कि मैं बीच में डिस्टरब करूँगा तो यह सब अपने परिवार का मामला कोई दिक्कत नहीं आप एक बार तालियां बजाए मैं निवेदन यह कर रहा था कि किसी को अपने पिता से कोई शिकायत हो चार पंक्तिया सुनिएगा शायद आपकी शिकायत दूर हो जाएगी कि पिता के पंक्तिया सुनिएगा अगर कोई शिकायत हो अपने पिता से तो दूर कर लीजिएगा कि मुझे लगता था कि पिता के फैसले कले होते हैं और मैं पिता बना तब मैंने सचमुच ये महसूस किया बच्चे बच्चे होते हैं बड़ी मुश्किल से बड़े होते हैं वाँ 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 तुल भाई बच्चे बच्चे होते हैं और अंतिम पंतिया साथ ले जाईएगा तो हमारे यहां आना सारसक हो जाएगा कि अपनी जड़े मत खोदो कोई फर्यात काम नाएगी घर का अंगन छोड़ कोई जाइदात काम नाएगी अगर सताया उस पिता को जिसने तुम्हें नाजों से पाला है बुला पे में तुम्हारे लिए तुम्हारी उलाज काम नाएगी और पिता पर एक बहुत अच्छी रचना भाई अतल जौअला जी ने हमें पहले खूब हसाया और एक बहुत पावन रचना सुनाई एक कभी सम्मेलन को इस आते जाते उटते बेटते करम को व्यवस्तित कभी सम्मेलन का रूप जिनों ने दिया उनकी भावना ये आपके दिल तक पहुंची हो अश्तिया कणकण में विखरी पड़ी है अशी की बरपूर बातां आपने बीच होए जी और आपने तो शेखावाटिया राको तो आनंदी है आप देश दुनिया गोंबा को मोग को मिल्यों मेरा समझ मा आई कै और जंगा तो अशी की बात पर अशी आवे विनीद जी बैस आप लड़ाई की बात पर लड़ाई उजी आए प्रेम की बात पर प्रेम होए मारे अठेशे खावाटि में तो अशी की करो लड़ाई की प्रेम की क्या की करो लास्ट मा आणी असी है बा मेरे यादा वा कट्रा थल में बुड़ी पताशी दादी आपका पोता का लाड पोतो हाथ से छुटगो लागी रोयो भी कि मम्मी किचनमस अपक पटकती आई जाड मैं एकदम बोली माजी आपने क्या किया बच्चे को गिरा दिया आपसे एक बच्चा तक नहीं समलता है आज के बाद आप मेरे बेटे को टच भी मत करना सासु बोली बीननी छोटी-छोटी बाता में अत्ती कलडी नहीं हो याकरे बोली मैंने कह दिया मेरे बेटे को आप तच भी मत करना सासु बोली ठीक बीननी आम मादी बात खुंगा आदी थे समझ जयाओ तो अरे शिंदूस्तानी ने सुनबालाय कोगा हो सासु बोली ठीक बीननी फेर लड़ाई बराबर की है आज के बाद मैं तेरा बेटा के कोनी अडू तू तो बहुत लखन मिला लागया आपना मन लागया तो जो आनंद आपा जीवंगा हशी मस्तिया कणकण में बिखरी पड़ी है पर इस कवी संबेलन को एक पावन गरिमा देने के लिए कैसे गीतकार हमारे बीच हैं भाई सोह इनके इतने वाईरल हुए हैं सोहन जी को भले ही आप प्रत्यक साज पहली बार सुनेंगे पर इनको जीतों को आपने कहीं ने कहीं सोशल मीडिया से सुना है अभी चार्च से महीने पहले ही इनका गीत किसी विद्ध्याले में एक बेटी ने गया वो वीडियो आपके पास आया होगा पन्ना काडी बांध याडी आभी रात नानो सो उद्यो साथ वो उन्होंने तेजा जी महराज पर इनकी प्रसिद्धी पहले जिस गीत से मिली तेजा जी के ही ये वनसज हैं सोहन चोदरी जी और भगवान तेजा जी पर एक ऐसा गीत लिखा कि आपके रोंग्ट आपने की होगी सुरसुरा आप गए होंगे दोनों ही जंगे मुझे कवी संब्लन करने का सोभाग्य मिला तेजा जी की जन्मतिथी पर लगातार जाना होता है आज उसी भाव को हमारे बीच जीने के लिए तेजा जी के वनसज को मैं क्या बुलाऊं आप सब का प्रेम बुल मासारदे को प्रणाम करता हूँ तेजा जी महाराज के स्री चरणों में साधरवंदन करता हूँ और आप सब सुधीर सुरुताओं को नमन करता हूँ ओकार जी मूंड, हरी राम जी और उनकी पूरी टीम जोनोंने आप सब से मिलने का मुझे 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 दिया इस सीकर में पहली बार आया हूँ मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा है इस राजस्तान का ये जीला जो शिक्षा नगरी है पहली बार आप लोगों से मुखातिब होने का मुझे आउसर मिला है देश के बहुत बड़े संचालक मंच्चे के हरीश जी बैसाब के साथ रहने का आउसर अक्सर मिलता रहता है बहुत अच्छा आप संचालन करते हैं बाइसरे विनीद जी चोहान को कौन नहीं जानता है और अतुल जी जुआला जिन्होंने अभी कवेपार्ट किया है और कवेत्री बहन आप सबको साधरवंदन क्यों नहीं गर्व होगा जिस जाती में तेजाजी महराज ने जनम लिया और जनम ही नहीं लिया बलकि बचन निभाने के लिए कुर्बान हो गए गायों की रक्सा के लिए कुर्बान हो गए और जिनका प्रते एक दिन इश्वंदना के बगेर पूरा नहीं होता था पूजा जी महराज की वंदना की और ही ले चलता हूँ, इसके बाद अगर आप सुनेंगे तो और भी गीत सुनाओंगा, आपका तालियों की रिदम इसके साथ मिले, ये अर्चना है, पूजा है, वंदना है, आप सब की और से तेजा जी महराज को वंदन, शब्द मेरे होंग पाव आपके होंगे, सब्द मेरे होंगे, तालियां आपकी होगी, सब्द मेरे होंगे, रिदम आपका होगा, इस तरह से हम आईए तेजा जी महराज के सी चलनों में वंदन करते हैं, बहुत मिठी बोली मर, बहुत पावन गीत है, सागे-सागा आप मिठी-मिठी तालिया बज़ाँगा तो यीत को आनंद कई गोणा ज्यादा हो जाएगो स्वागत जी भाईजी कि धोल्या घरी अवतारी ते जाजी सिमरा वो सगड़ा हिल मिलते जाजी ने नमन करा वो सगड़ा हिल मिलते जाजी ने नमन करा होली लड़ अस्वार पागडे पगधरिया आज चल्या ससुराल कुमर ते जल धनिया आज चल्या ससुराल कुमर ते जल धनिया आसा सरिये पहुच रेन विसराम करे आई गुजरी दोड कुमर सुरज करे कि गाया ले ग्या चोर की अब में काई करा दोड़ अगर अवतारी तेजा जी सिमरा उस अगला हिल मिल तेजा जीने नमन करा तेजा जी का जवाब देती है तो एक बार जोरदार ताणिया बजा कर सौन जी भाई जी लपी आत्रा साया है स्वागत ताणियवासा कि मन में धीर जराख गूजरी मत रोवे तेजल होता यूं हिम्मत किनरी होए और अपनी लिलन को आदेश दीरा तेजा जी महराज ने कि लिलन हो जा त्यार लाड ली मारी तूं गोरक्षा को धर्म बेद सगडा केवे कि लिलन थार पाण आजरन कूच करां धोल्या घर अवतारी तेजा जी सिमरां उसगडा हिल मिल तेजा जी ने नमन करां तेजा जी का व्यक्तित भी इतना विराठ है कि कितनी विशंगतियां उनके व्यक्तित में आई लेकिन सबसे डट कर मुकाबला किया एक और विशंगति देखे आप जी अगनी सूँ जलता बासक ने जद काड लियो गुण करता ओ गण काड ओ बासक मान लियो कि बोल्यो बासक ते जल आज डसू था ने में गत मिल तोरे पाचो की कर काड लियो में काडा बासक नाग डसाने प्राण हरां और ऐसे जक्तित तो ऐसे काडा नाग के सामने भी तेजा जी महराज कियो नहीं कि भाग के चले गए उसका बराबर जवाब दे रहे हैं कि जो तू कहेगा मैं बात सुन रहा हूँ तू क्या चाहता ये बात में मैं सुन रहा हूँ कि में काडा बासक नाग डसाने प्राण हरां धोल्या घर अवतारी तेजा जी सिमरां उसगडा हिल मिलते जा जी ने नमन करां उदेश तो उनका गायों को लाना था तो देखो आप किस तरह से तेजा जी मुकाबला करते हैं कि रण समर में लड़िया करके किलकारी जाने गोरक शाहित आया खुद ही शामधनी कि गोरक साके खातिर जाने आया शामधनी में जाट में जाट दियोडा बचन बचन पे जीवा मरां अगर ये लाइने अच्छी लगी हो आप तो जोरदार तालियां उस विराट जतित के लिए जिस जाती में उन्होंने जन्म लिया तेजा जी महराज ने युद्ध किया तेजा जी महराज गायें वापस लियाए लेकिन फिर प्रस्तितियां प्रतिकुली देखिए आप क्या होता है लेकिन लाचा ने क्या जवाब दिया कि गाया पाची लाया कमर थें भलो करियो पन एक केरेडो रेग्यो सोन जीजा मारे अरे वो लाचा अगर जिद नहीं करती उस एक केरेड के लिए जिद नहीं करती तो शायद इतना ज़्यादा गमासान युद्ध नहीं होता लेकिन गोर अक्षा के लिए तेजा जी ने उसके लिए भी हाँ बर ली तो वो गुजरी कहती है कि बिना केरडा कैया मैं तो दीर धरा बिना केरडा मैं तो कैया दीर धरा थोड़ा घरी अवतारी तेजा जी सिमरा उस अगला हिल मिल तेजा जी ने नमन करा ये उस व्यक्तित के लिए तालिया कम है साब मैंने आपको पहले ही निविदन किया ये अर्चना है वन्ना है ये हमारी प्रार्टना है के जजा जी महाराज के लिए ये तालिया रुकनी नूँ चाहिए साब गिल तक आप तेजा जी के आरती हो, गीत नहीं है आरती है, एक बार तेजा जी महराज को जैकार हो, आपा लगाँगा, दोनु हाथ उपर उठा करें, बोलिए गो भक्त तेजा जी महराज की, जैहो, बहुत बहुत दिन्यवासा, फिर परदर्श्य बदलता है, जाय दुबारा चोरा सूलल कार करी, गाया पाची लाया, तेजल स्याम धनी, बचना खातिर बासक बांबी आया परा, बचना खातिर बासक बांबी आया रे परा, धोड़ा घर अवतारी तेजा जी सिमरा, उस अगड़ा हिल मिलते जाजीने नमन करा, अरिश जी बाई साम, बासक ना को भी बहुत अश्यरी हुआ, कि यार ऐसा भी होता है क्या, कि एक बात के पीछे कोई आदमी अपनी जान की परवा किये, बगर वापस मरने आ जाता है, वो कोई दूसरा नहीं हो सकता, वो कोई जाटी हो सकता है, बासक ना को भी बड़ा स्वागत, बहुत अच्छी बात है, आपका जो दुलार प्यार मुझे मिल रहा है, तेजा जी माराज को जो सम्मान मुझे मिल रहा है, मैं आपका अभारी हूँ, फिर इसको यात्रा को आगे बढ़ाता हूँ, तेजा जी माराज ने आवाज दी, कि बाम भी बारे बासक आजा ले डसले, पैसा भी नी थी, कि बाम भी बारे आजा बासक ले डसले, बचना को बांद्यो ते जले, आयो ले डसले, बचना को बांद्यो ते जले, आयो ले डसले, बासक नाग ने क्या जवाब दिया, ये कोट करने की पंक्तिया हैं साब, कि बोल्यो बासक असल जाट मरनी जायो तूं, बचना खा तीर पाचो मरने आयो तूं, कि बचना खा तीर पाचो मरने आयो तूं, लेकिन उसने कहा कहा डसूं, तेरे कोई सरीर पर डसने की जगे तो है नहीं, सारा सरीर जो है गायल है, खून लगातार बह रहा है, डसने की जगे तो कोई बची नहीं, तो जिजा जी महाराज का जवाब सुनें जी बियाबा की है कि पनडस बाने आज जी बियाबा की है विनिजी भाई साब कुछ लाएने इसके अंदर लिखी गई है तो अपनी जाती का गौरव किसे नहीं होगा साब जब मैं एगीत सुनाता हूं तो लोगों ने कहा यार इसमें जाट जाती बार-बार आ रही है मैंने कहा जिस जाती में तेजा जी ने जनम लिया जिस जाती में मैंने जनम लिया तो क्या मुझे गोरो नहीं होगा क्या उस जाती के लिए मेरा कोई भरज नहीं बनता उन तेजाजी के लिए मैंजा कोई भरज नहीं बनता तो मैंने बार-बार इस कोट किया है आगे की सुनिया कि मैं जाट दी ओडा बचन बचन सुनाये फिरा मैं जाट दी ओडा बचन बचन सुनाये फिरा धोड़ा घर अवतारी तेजाजी सिमरा ऊस अगडा викल मिलते जा जीने नमन करा और आज केवल यही नहीं पूरे हिंदोस्तान में दूसरे राजियों से भी तेजा जी के मंदिर के निर्मान की सूचना आ रही है मुझो दो twin प्रतिमाओं के निर्मां की सूचना आ रही है तो सारा संसार आज तेज़ा जी की जैजे कार कर रहा है तो यहां और सब जगें गाउं गाउं में महिमा था की भारी है नागड स्यां था नक आवे नर नारी है कवी सोहन कह तेजा जीने नमन करां धोल्या घर यवतारी तेजा जी सिमरां उस अगडा हिल मिल तेजा जीने नमन करां एक बार दोनों हाथ हो चेकर रहें कि तेजा जी महाराज के जै बोल दे बोल तेजा जी महाराज की जै हो एक छोटा सा गीत की ओर कहा है नारा है जाए जवान जए जै किसान जाठ जवान भी है किसान भी है होजी भी देता है खेती भी करता है एक गेत अबी एकाथ दिन में लिए परभबसर के पास तो उस्धिन मे empresa में पहन आईं आई हैं आपकाऊ यह सोचें कि एक सहीद हो गया है, उसके परिवार में एक छोटा बेटा है, और वो बेटा क्या-क्या सोचता है, वो देश नहीं जानता, वो तिरंगा नहीं जानता, वो भावना ही नहीं जानता, वो जानता है तो केवल अपने किसको जानता है, अपने पापा को जानता है, अ आंगन में, होजी का जो शरीर है, वो लेता हुआ है उ बच्चा इसको देख रहा है. कि पापा आंगनिया में ओ पापा आंगनिया में आई आई आया कईया सो गया पापा बोलो मासू बोलिया कितरा दिन हो गया उपापा बोलो मासूं बोलिया कितरा दिन हो गया उपापा यांगणिया में आई आई या कैया सो गया पापा बोलो मासूं बोलिया कितरा दिन हो गया आप तो कयो छो पापा फोजा में जाऊं छो देशरा सिमाडा माते फरज निभाँ चूँ पापा देश का दुसमन कहीं सारा खाक हो गया पापा बोलो मासूं बोलिया कितरा दिन हो गया दूसरी लाइन है साथ वो सोचता है कि मेरे पापा को कोई हाथ ने लगाना चाहिए अभी यह लंबी आत्रा से आये हैं देश की सिमा पे लड़के आये हैं तो इनको कोई जगाए नहीं हरी जी ले जावे तो भी ले जाबा नहीं दियू काई दिन डारा था क्योडा गेरी नींदा सो गया पापा बोलो मासूं बोल्या कितरा दिन हो गया लेकिन उसकी मावीर वदू के आखों में आसुन नहीं आए तो बालत चमतकार देख रहा है कि यह हो क्या रहा है ममी क्यों निरोवे पापा थेहीं समझा दियो जी ममी क्यों न रोए पापा थेहीं समझा दियो जी खिलोणा जो मारे लाया मने समझा दियो जी ओ पापा इतरा सा दिन डा में कैयन जान हो गया पापा बोलो मासू बोलिया कितरा दिन हो गया लोगोंने आके कहा कि तेरे पापा शहीद हो गयी है तब उसको थोड़ा थोड़ा याद आता कि शहीद हमेशा अमर हो जाया करते है वो अपना गेर बदलता है और क्या कहता है आप तो सहीद हो गया लोग के वेचे सहीद हुआ सूँ पापा अमर रवेचे कि पापा अमर सहीदा मैं भी था का नाम हो पापा अमर सहीदा मैं भी था का नाम हो गया पापा बोलो मासूं बोल्या कि तरा दीन हो गया उसकी अंतिम जहाब अपने पापा को क्या कहता है अंतिमे कि आप पापा ऐसा मत सूचना कि आप अकिले हैं मैं भी आपके साथ हूँ पढ़ू ला लिकू ला पापा फो जी बढ़ू ला पढ़ू ला लिकू ला एतनी तालिया उस बच्चे के लिए कम है साथ उसके भाव के लिए कम है पढ़ू ला लिकू ला पापा फो जी बढ़ू ला देसरा सिमाडा माथे मैं भी लडूँ ला देशरा सिमाड़ा मा थे मैं भी लडूँ ला क्यों कि पापा था ने भी लागेला सुपना साच हो गया पापा थाने भी लागेला सुपना साच हो गया पापा बोलो मासूं बोल्या कितरा दिन हो गया वो पापा आंगणियां में है पापा आंगणियां में आई आईया कहिया सो गया पापा बोलो मासूं बोल्या कितरा दिन हो गया ओ पापा बोलो मासूं बोलियां कितरा दिन हो गया जै हिन, जै राजस्तान, जै भारत, बोलते जै जै महाराज की जै जै दन्यवाज बहुत अच्छे है सोनलल जी, एक अच्छी रचनों नहीं से नाई मैं उस शेखावाटी में खड़ा हूँ जहां हर तीसरे घर में एक सैनिक पाया जाता है मुझे बताया गया है कि आकड़े बताते हिंदोस्तान के यदि सरहदों को सरवाधिक बेटे किसी ने दिये हैं तो शेखावाटी की मिट्टी ने दिये हैं इसलिए यहाँ पर कई सिर जुकाकर आंसुएं से कभी सैनिकों का सम्माइन नहीं किया गया मैं जो बात कह रहा हूँ मेरी बात यदि ठीक लगे तो ही तालिय बजाए राजस्थान युनिवस्टी का एक गोल्ड मेडल मेरे हिस्से में आता है मुझे सो में से सोंक लेने की आदत है या तो सो परसेंट तालिया हूँ या सो परसेंट हूटिंग की इजाज़त विनिक चान आपको दे रहा है यहाँ सैनिक सीखता है लोरियों में राठ शक्ती यहाँ सैनिक सीखता है लोरियों में राठ बक्ती शौर्य पौरुष का यहां संदेश देती मात्र शक्ती यहां की वीरंगना रण की महत्ता जानती है वीर के बलिदान को सौभग्य अपना मानती है वीर के बलिदान को यह हिंदुस्तान की जमीन है मुझे याद है जिस से मैं करगिल का युद्ध था हमारे पत्रकार दोस्तियां भी थोड़ देर पेले बैटे थे एक विरांगना मा का सम्मान हुआ सीकर की जमीन पर तो पत्रकार ने पूछ लिया मा इकलोता बेटा था शहीद हो गया बुढ़ापे की लाठी तूट गई दर्द नहीं होता उस मा ने जो जवाब दिया अब हिंदुस्तान की मा का जवाब था उससे का बुढ़ापे की लाठी तूट गई दुख नहीं होता उस मा ने जो जवाब दिया शाय तालियां उन माताओं के लिए उठें जिन्हों ने अपने कोक के लाल इस देश की सीमाओं को वार दिये उसमा ने जवाब दिया माना कमर जुकी हुई है अब ठकान से मुझे निराशा हो गया दिया आपकी तालिया ना उठी उसमा के लिए माना कमर जुकी हुई है अब ठकान से सिर तो उठा हुआ है मगर स्वाभी मान से यह हिंदोस्तान का पारुश है जिसके लिए हिंदोस्तान के शिकावटी की मिट्टी जानी जाती है हमारे नेताओं को गुमान हो गया हमारे बड़े लोग यहां बैठें आप सब लोगों मेंसे नई पीडी के लोग है पुराने लोग जानते हैं करगिल में जितने बेटे तिरंगों मिले पटका है उससे पहले नेता खादी पहन के बाँ पहुँच गए और यह कहना शुरू कर दिया है यह लो दसलाक रुपे की गड़ी हम लोटा रहे हैं तुमारे सिंदूर की कीमत एक मंत्री से मेरा विवाद हुआ बिहार में उंदिनों विनित जी बड़ी कड़वी भाशा है बोलते हो राजनीती को और क्या करते हैं हम लोग हमने तो 20-20 लाक रुपे की गड़िया बाटी है यह नई पीड़ी के लोग मेरे फेस्बुक फरेंड यहां बैटे होगो जो मेरे इस लाइन को सुनते रहोंगे फेस्बुक पर जिन्होंने केवल पड़ी है वो सुन ले कि वो लाइन मेरी है मैंने उस लेता को जवाब दिया आपकी तालिया थपड की तर उस लेता के गाल पर पहुँचें जब उसने का कि दे तो दिये 20 लाक रुपे तो विनिच चहन ने उत्तर दिया उस दिन इस मिट्टी की तरफ से कि तुमने 10-10 लाक दिये हैं सैनिक की विद्वाओं को सोचा कीमत लोटा दी है वीर प्रसूता माओं को लो मैं 20 लाक देता हूँ तुम कि समच के हेटों को हिम्मत है तो मंत्री भेजें लड़ने अपने बेटों को हमारा हरीश जब भी मेरे इस बात को सुनता है तो कहता है भाई साम मेरे रॉंग टे खड़े हो जाते हैं मेरा मन करता है मैं पाकिस्तान को निप्टा दूँ मैं तो निप्टा दे जा करके आद्मी भागा हुआ फाजी में आपको बहुत कम लोगों को पता है ये कुडता भी इसने पड़दे में से बनवाया ये कि कलाकारी का काम है तो फौज में था वहां पर रोज बिलांद ना पर रोटी खावे बिलांद ना पर रोटी खावे करनल को लगा चानक करगिल की लड़ाई छूड़की कहने लगा हरीश इंदुस्तानी तो ने बहुत टिकड़ फाड़ें जा करगिल की युद्ध के लिए अगले ने सोचा है तो मरना पड़ेगा अगले ने छुट्टी एप्लिकेशन लगा दी कला दादी की तबेत खराब है बापीस जाना है मेरे को नवल गड़ करनल समझ गया टिकड़ खाके बापीस जाना चाहता है कला भाई ऐसा है को चमतकार करके दिखा दे तेरी छुट् हंडम एक पाकिस्तानी सैनिक के दोनों बाजू काटके करनल के पैरों में करनल का दिमाग कर आपके तीन दिन हो गया आँ टाइगर हील पें पारे अगला पाकिस्तानी के दो बाजू काटके लिया अभिनांदन करो इसका पत्रकार्च ने गोशना कर लिए माला लाओ बुल रस्ते लाओ मेरे को डाउट हुआ मैं इस पंड़त ने काम करया कैसे मैं का हरीश यह यह एक बात बता यार तैने उसके दोनों बाजू काटे साले तैने सिर्क्यों नी काटा उसका करना भाई सब बताईयो मत कोई को साले का सिर्क्यों पहली कटा पेड़ा था वह बहुत दु बहुत आनंदारियो है हाँ अत्ती बड़ी संख्या मैं तेजा जी माराज का इकारिय करम मैं मैं तो तेजा जी की इतिहास जद पहली बार पढ़ियो सुरसुरा गयो जद मब पलाने सोचकर रोमांची तो जहूं हूं कि वासुची नाग ने वे वचन दियो और आराम से जा से कहा युद्द के बाद भी वासुची नाग के तो अच्रज होयो कि यार कोई आदमी इज जमाना में वचन नी भाबा के लिए पाच्पा आजियाए कि एक बार तेजा जी के लिए आपार सर्दा जी जोरदार ताने आपकी बजाओ और आपा यात्रा को आनंद करा था जो जी साब का खुडद का खुड़े है मन लागे बे निवाण जी भी आएगा है ने एमके है कए मारे कलाकारा में एक बड़ा कलाकार हुआ tietा जाता जाता फिर बिने बनागाता तो भी राग सही बादल बरस मा लाग जयता मेरे खड़या होता ही इंभी कवी के रूप में माइक पर आता ही अनुमान बिन्दिवाल जी आएगा है तो मने लागे छोटी मोटी शकलाई या मास्तिया में भी आवला जी है अनुमान बिन्दिवाल जी की पांसाथ सबायब को भी मेरो संचालन करवा को काम पड़यो जोदपूर नागोर लाडणू जो क्रेज कोई जननेता को पूरे राजस्तान में है भई अदबूती है लोग कोई पर बठाया कड़े कड़े साइप पाने लेकर आवे ऐस सदा दो चार गिंठा लेट हो जावा सबामे रिजी पर थोड़ा सा डिस्ता करेंगा आपको अदिजिये आप सब का लाला राजस्तान के दिनों पर राज करने वाला उतरी भारत की एक मत्र आसा आज़नी हर्मान जी बेनिवाल सांसज नागोर आपके भीच है एक पार उपर हांदर के जोड़ जाए तालिया हर्मान जी अरिजिा जुड़ लाजंटा के सा आपकें सा अन्य हर्मान जी बेनिवाज जीनुड़ लाज़ी द करने लाज़ना जी बेनिवाल सा इचाहर आपласт Gcych Cole के अंचेक पार भारत इस बहुत की जित्रिष्टी तीचे गुजर रहा है और आप ही इसकों की एक मात्र आशा हो और यह इतनी बड़ी संध्या में उपस्तित नोजमां यह क्या रहें कि भैसा कभी भी हमें जिन्दगी में निराश्मत करना क्योंकि जब कभी किसी पंचारा की जौपड़ी उड़ एकरा और की सबासे में राजस्तारं के विदान सब्सकारा करें करेंबूड़ी तॉस्तार जाएं नोजवानों आपको समझने वाली बात है, आपको लगता है कि हनुमान ची सिर्फ हमारे ही रहनुमा है, हनुमान ची के साथ तो हस्रभम है, एक 45 साल का पुरो विदायक सिर्फ इसलिए इस मंच पर आया है, कि मैं हनुमान को अशिर्वान देजर क्या हूँगा, कि जो लड़ा एक किसानों के ललाई को, एन नौजवानों के ललाई को, इन मजदोरोंगे ललाई को, इन फिवी तो, वच्चिचों, सजिचों, अलच्टेकों के ललाई को φ्कों है,owane माच अर्मान चेक्चे हमारे वीत मतारी है, एक मिरından का समय लग शकता है, लेकिन भाए ये वीरा सं आप यह प्रवाब निजीगा पिचान में सार का पुरुवर मेद है आपको यह पताने करिये जदाने करिये कि हमान सामने चाहिए कोई भी हो तुछेर की तरह दढ़ते रहे यह जोगां तेरे साथ हैं एक पर जोड़ा चालियों किसाज पुरे भी साब चुगा तो रहे बनान अज़ा आपको निजय आदानिया रनमान सिंझी उम्रि प्रचान में वार्ष पुर्व विधायक सुटांतर मक्तर हो निए बात अप्रिसमें में जवांगर है कि हमार शंगर कमजोर नहीं पढ़े हमान के मेरे पीछ तो पर देश का वीरस का सरवस्ट्रस पस्ताक्षा विनित चोहार आदनी हनमान जी बेनिवाल को सभब पहना कर रहे हैं अगर बाइच साथ का बाचन सुने बिन आप जाते हो तो आज के कारेकरम में अनल दीकार है क्योंकि आज ये जिनको उस्ते रहे हैं उनको निको सहीए उनको बक्स दिया आज इन्होंने आज ये सिर्फ विवाओं की बात करेंगे आप की बात करेंगे किस तरह से एक सामानिस ते गर्प सरे निकलावा नोजवाल हनुमान परिनिवाल बन जाता है और दिल लित पर अवाद को गुंजा देता है उस पूरे विसे पर वे सावकने बात रखेंगे जोंशावाद करेंगे जोंशावाद करेंगे है अलो चलो अब आनिमान जी आई चुके हैं अब आरी जिंदुस्तानी का लंका दे हैं अबना बाकी है बस अदि पोड़ासा अट्डा होटे निमान जी चिछे बैटे हैं जो लंका जी कुब तो तरी तेरी पुट्टो नहीं लगगा नहीं समझ लेंगे ठोड़ी देर माई पिछतु द्रोही नामस्टे से और वन है। अब सुलियरा नामस्टी गुल्यूं गोंदे दोस्तो तुनिया मोग का नामस्तु लेकिन बीच में ये दूसरी डुगडुगी फसी हुई है अपने पास में मैं आप बताए हास रास का कवी है एक बार आप मूड में रहे जिस मूड में अब तक हम चल रहे थे हरीश इस हिंदुस्तानी आपको एक बार हास से सरवार कर ले उसके बार कबी समल का जो तो हम होगा वहां तक पहुंचाएंगे हनुमान जी को भी हम सुनेंगे समय बच गया थोड़ी बहुत में भी सुना दूगा वरना एकल कवी और हमारे नेता लोग बड़े लंबे भाशन देते हैं अभी हरियाना में एक बहुत लंबा भाशन दे रहाता तो अंग्रेज करने की जर्वत नहीं है जो अपना सबसे अच्छा हो सच्छा हो जल्दी जल्दी कह दें आयतन में कम रहें डैंसिटी में ज्यादा रहें तो ज्यादा अच्छा रहेगा इस बात को ध्यान रखेगा एक कवी ने इतनी लंबी कवीता सुना इसने पिछले दिनों एमदाबा तो ऐसा तो करोमत अब ताली पजाओ हरिश इन्दुस्तानी अदूरा रह गया पर स्टार्ट नहीं हो पया जोड़दार ताली अब हाई रहिश इन्दुस्तानी पिल्दे में ज्यादा विदायक जी और हमारे विदायक जी इधर आजाएं हमारे मंच इधर भी बना दिया आपने बीच है जो प्रेम आपा आकी उर्जाने करा हां जो आकी शेवाने करा हां एक बार जोरदार ताल्या साने बतावां आपा और फेरी यात्रान आपा सुरू करा अब आनंद आपा लेशा अशी मस्त्या कणकण में विखरी पड़ी है अब के एक बहुत पावन बात होई शेखावाटी के बारा में विनीद जी खेयो बापावन बात होई विदार जी आपको आवाज दी जा रही है आदरनिया रूपा राम जी मुरावतिया साथ 10-15 साल सान जीवां आमकराना विधायक पर जत्ता बड़ा कलाकार है तेजो आकन पहली बार में सुन्यों पंद्रा सोड़ा साल पल्या नागोर में कोल्या एक गावं में साइध का करिये करम में बार सोन जी पड्रिया ना भौत रोमांची तो रहा हाँ आजा से आपा तेजों फटकारो द्यूमन मेरा आता ही बापरत बोड़ बोड़ी हो जी देगो के बरकत होई है एक बर जज्जिया इसे मतलब बेटिया बविता फोगाट जिन्नोंने विश्व में रेसलिंग में हिंदुस्तान का नाम किया चार पंक्तिया याद आती है कविमित्र भाई सुनिल जी कहते हैं यहां विराजमान समस्त बेटियों बविता फोगाट गीता फोगाट इनके सम्माने में निवेदन करता ये घर, परिवार, माता, पिता, सवाज, देश के लिए ज़्यादा केरफुल होती है च्यार, पंक्तिया, चोथी, पंक्ति दिल पर छप जाए तो आपकी तालिया बविता फोगाट जितक भी कुछी है कि नर के मन से नारी का सम्मान नहीं जा सकता है नर के मन से नारी का सम्मान नहीं जा सकता है बेटी के मन से मरियादा का भान नहीं जा सकता है और बेटा घर हो तो सायद चूला ठंडा रह जाए पर बेटी घर हो तो भू का महमान नहीं जा सकता है उन पावन भावों को हम प्रणाम करते हैं आप फटकारा ही फटकारा लियो मैं तो आप बाला जी को भगत हूँ और पिछा ना नमान जी बेठे आप और केच आए मने बामनना नी जो आनंद का पल है इब आर देश में पहली बार पांच अगस्तन भौत अदबुत काम हो यो बी टाइम में मलेशिया हो पांच प्रोग् यह जो पंद्रा अगस्त सोतंतरता दिवस मनाया है हमने कन्या कुमारी से लेकर कश्मीर तक अखंड रूप से तिरंगा गर्व के साथ फैराया है इनको मैं विशेष धन्यवाद इसलिए देना चाहता हूं कि इन्होंने देश के उस पुरसार्थ का साथ दिया अपने साथ उन्होंने उनको हिम्मत दी दिल्ली में च्यार पंक्तिया निवेदन करता हूं पांच अगस्त के बाद हर चेहरे पर जो हशी है जो मन में खुशी है कि हर और जश्न का माहोल है चोथी पंक्ति दिल पर चप जाएं तो अब तक जो तालिया नहीं हुई हो वो उन्होंने सेनिकों सहीदों तक पहुंचे कि हर और जश्न का माहोल है इसे देश भक्ति का अर्मान कहते हैं और राष्ट्र के प्रधान ने दिखाई जो वीरता उसे मा के मुकुट का सम्मान कहते हैं और धारा 375 का किया एक झटके में घात्मा अब इसे मरदानगी को चौक में हिंदुस्तान के प्रणाव करते हैं हाँ में यह यादा भो पिछले मैंना सावन मैं मा ना ओ неб rebound बांगयों जम्मो्स लाकी दो बुटी दाद्या बेठी अशीप चैसी साल की दोन्नु विद्वा बे स्वागन लुगाया पुजा करबावे बन देखर दोन्नु डोकरिया अपस में बतलाई बोली भाणा स्वागना से तो आपाई सुखमा हाँ देखो विद्वा और स्वागना से बेशी सुखमा अनंद लिजो थे बोली भाणा स्वागना से तो आपाई सुखमा हां बाद दूसरी बोली की हां तो बली भाणा अपने वो तो बेरो है का आपने डो बात करणों चीजा है आपने बीच पुलुबामा को अमलो यो आपने एर फोर्स 15 दिन बाद बाला कोट में जाकर रात नहीं हजारा किलो बं हवाई सेना आपने एर फोर्स बरसाया बीके पद से दूसरी दिन बाला कोट का एक मिया जी बाका कोई जैपूर मरिस्तेदार बाकन फोन आयो मिया हम तो बरबाद हो गए तैस आपकी वो हवाई सेना ने हजारों किलो बं गिराए हमारे तो गाउं को तैस नेस कर दिया आपने डा मिया जी पोजेटिव बाद मिया मिया अल्ला का सुक्र मनाओ ये सारा मामला मोदी जी देख रहे थे अगर ये मामला योजी जी देख रहे होते तो अगर ये मामला जिस टिपनी परदेश का भरपूर प्यार मिला अगर ये मामला योजी जी देख रहे होते तो नुक्सान भी कई गुणा ज्यादा करता और थारे भी बाला कोट को नाम बदल कर बाला जी की कोट ही और करयाता है वाई पर आपका धरम पर आपका गाउं पर आपकी जनम भूमी पर देश पर जिकी भी चीज़ पर गर्व राखर सोरो रैस के बियां रहनों चाहिए मैं तो पांचार साल पहले कवीशन मेलन मैं पहली बार जद दुबई गयो बढ़े इंटरनेशनल एरपोर्ट पो उत्रियों दोई केटेग्री में बनेडा है एक इंडियन एक वेस्टन आज दोई डिज़ाइन है एक देशी खद्याए एक इंगल्स खद्या दोई बात का अब वेस्टन और आग आगा तो खूब लंबी लाइन लागरी फिलिपिंस रसियान से बात का लोग लाग रिया और आपनों दूसरों देशी मेरे बड़ो प्राउड हो जी देख यार दुनिया में 100 पिच्छान में देश है पन डिजाइन दोई है 114 में बापटा करने एक डिजाइन है आपनों रुतबों न्यारो ही चाल रहे है आनन्द है आपनों वो भी आपनों एक यूनिक है मतलब आपनों तो कई तो अत्ता कलाकार हो है कोई यहां कि फाइव स्टार ओटल में कि यहां कि जंगा उलुज जाए जठेबों देशी नहीं मिले इंगलिशी मिले तो भी गेट बंद करकर राष्ट्र प्रेम का बावस है ब जानायों आज गनेज जी नहीं विसर्जन करेया कई जगा मेरे यादावा लेल की बर्बों कुदन को ही मैस बड़े वापी रे बड़े नोकरी करे गनेज जी बठाया विसर्जन आरे दिन ट्रोली में मुर्ती ने लेगा नाब आट साथ जवान बाक सागे बो भी उत्रियो बड़े समुद्र वापी में तो विराट जांबी कादा में इपकति शडगो बिढती चोटी अर लेर को आयो फटकारो माई जाबाला जो आपल ड़ाने बेरो रह की गड़ी के काम करनो बो खट गनेज जी के प्राथना सुरू गरी महाराज 500 का लाड़ू चाड़ू पाची आपाला जी खिनार कानी आतो है जी खर मंअराज 200 की पार पड़ाज ओर सांगड है महाराज 500 की पार पड़ाज और बिने लाजिवा आप टो चिनारो आई गो दो पगमतों बारही हांजा मटाची नीत बदड़ू बैवे चा का लाड़ू गनेज जी खरियो चा का ल लेहर को निये महाँ जी स्पीड से जाए बाब योई पाच्छी आवे और बो किनारे पुंछो ही को नी भी पले ही पाच्छो माय आबा लाजियो बिन ले जो रहा मर्शया मड़ो खट बदलगो अले माराज थे समझया को नी मा तो भूजयो क्या का लाड़ू देशी का का मोंदि का मोतीसौर का राज का बाच्छी आणन्द आपनी माटी माटी में भिखरियो पढयो है छोटा-छोटा बावन आपा जिवाँ आशी मस्तया खंगड में अत्ती विख पड़ी पढ़ी है सोझी मारवाडी का बहुत अच्छा जीत गया मारवाडी का जीत ओवेभी साड़ा एली सो एक सो पांच किला की है बाद वो आपने दमाल गया गरे ने डीजे पर जल जमना रो पानी किया ल्याओं जी पतली कमर मारी लुड लुड जाए भी पतली कमर मारी लुड लुड जाए पर बाद सोच सवा सो किला की साड़ा एली जैन आची है बाद बी दिन से मेरो जीता हूँ बरोसो उठको है जो जो आनंद आपा जी रहे हैं माटी में मस्ते आटी बिखरी पड़ी है समय कम है चीजां भोत बदली है मैं आपने रिधा इसे सम्मानी लिए दिड़नों चाहूँ कि आप तेजा जी महराज का सम्मान में पुने पोस्ण के लिए एक क्रांती को कामी सेखा वाटी में करियो हो कभी सम्मेलन तेजा गाइन के माध्यम से नहीं तो चीजां बदल रिए दस भीस साल पले आपा देखता डुखावातो जान गेट के करने जिको गाणों बजवाता लगबग वो नेमी हो वो गाणों बजवाता कि बहारो फूल बरसाओ मेरा महभूब आया है ओ जीत बाज तो भी टेम आज काल बीन का बाईला दे खड़े ही अजमाली जो गेट कन छोरी आ रहा के पूंचता ही एक गाणों चलार बजवावे और भी बीन का नहीं हाथ करकर नाचे पर जाबा गो काम पड़े वा प्राइवेट बस में टू बाई टू की सीट पर बेठ आ जा रहा सारे की सीट पर कोई नई ब्यावली बाई बेठी गणगोर पूजबा आएडी बाई की गोदी में गुछरीयों गुछरीयों समझो आप बाई यो गुछरीयों गड़े लिया फिर है बाई बली ताओ ये गुछरीया नहीं है ये मोती है मोती बोड़ा ताओ का सदमों गो बली बाई ओ मोती है मां खेती एक मोती मिल जाए तो सारो दालत दुप जाए तूख है ओम होती है यह तो इन लैइक ड़े से हैं बाब बोली ताओ जी यह मेरे पियर वालों ने मुझे साधी में दिया है ताओ जी और जमा सुननो होगो भाई तने ब्याम में हो दियो है हमारी टेम तो गाय देता मेंस देता सारे गर का दाब दापर दूद पिता तर नहों दियो है बाब बोली ताओ जी हम मोडन हो गए हैं हम दूद नहीं पीते हम चाय पीते हैं अब कर ताओ जमा सुननो होगो दो मिंट भीने दियान से देखो पस बलेओ भाई तू चाय क्योई खजे पन बानतों चाय जोगो भी देतों लाग्यों को ने चीजा भूत बदरी है अने बहुत बहुत बदाई हो इबात के लिए चाय मारी भी बंगवा दीजियो रग दीजियो इमात अनमन की बात बताओ देश को उपरड़ो पानो जद्दी नहीं आरियो है बेगार कोई क तो जिका आनन्द का पल है एक छोटी सी कविता ही मुकाम पर में सुना जू ज्यादा समय है नहीं आप ड़ड़ा की तो आनन्द तो आप ड़ड़ो मर्तों मर्तों आदमी आनन्द में रहे मेरे याद आब बेरी काई बसेसर जी असी साल को बुड़ो ताओ कभ खांशी होग अड़े सावली बरती रात ना खांशी को लोर उठ गो ताओ जी सोचार्या जी गुटची द्यानन और कठिन टालो सारला बेड़ पर जिको मरीज भी का सागय भी की गराली ताओ जी सोचाई बाई से ही बतलाओ बाई मिन बुज़ो बाई तु कुण सा गाउं ब्याई यृआ बच्छे मना महीं चल बच्या फेर मन परनाई पिपराड़ी बच्यार मना पकड़े फेर मिरो समंधयो फते परबड़ाई मना कड़े लेर्के मन नहीं सिक्कर हो रात न भी अबी उलश का आव जाओ जाऊ जाओ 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 रिया है अथ्या अंस आउजी भाई अब तक को कारिये करम बढ़िया लागयो है तो एक बार से के लिए जोरदार ताणया बजा करते हैं जिका आनंद है एक नयो ट्रेंड पिछला पांट साथ साला में चाले है सामुईक विवा युवक विवती परिचे सम्मेलन सामुईक विवा सम्मेलन मेरो मन रहे कि बा नया विशेपर लिखूंजी पर कोई नहीं लिख्यो हुए आप ओ साइज जाती समाज में चाले है मैं जैपुर में दोका संचालन करया जा मेरे समझ माही कि आम गड़बड चाले है विशंगती जो कमी है कवी को दर्म विवा कमी बतावे जिसे समाज में और सुधारे और बढ़िया हुसके सामुईक विवा कम खर्चा में देश की अर्थ विवस्ता ने पावन राखबा को संच बढ़िया सादने पन बठे गड़बड के ववा आशी मजाक समा आपने बता दियू का समाज का कुछ स्वय गोशित नेतावा का मनमा समाज सेवा को चाल चड़ियो समाज का कुछ स्वय गोशित नेतावा का मनमा समाज सेवा को चाल चड़ियो जा एक सामुईक विवा परिचे सम्मेलन मंड़ियो सम्मेलन की सुनताई आस पास का कई गावा का अक्सपाईरी डेट ओड़ा बनड़ा के भी मनमा बीननया की आस जागी जे ने आपने तो विनित जी बाई साम मारे शेखावा टिम सौंपडी पीड़ा या है का अठे एक अजार लड़का पर मारे शिक्कर में नो सो बाईस बाया बची है मतला बा सम्झो अठंतर तो बापड़ा आटल बियारी रेड़ा है मढ़ा बाईस साल को ओईगो दसा साल में कोई 40 साच हो रहा रहा देख गगा उसी पलत रहाना को जबाब नहीं दे बारतीन एक मना पले गड़ी में कोई बनो री आई वो सौबास को बाप बेठो ही खे दियो बोलो देख रहे हैं सुबास आज गड़ी में की का बाजा बाजे है सुबास भी बापड़ो आठ दुस साला से बर्यों बिठे हो बोलो जी जी का का मापाप समझदार है बाग का बाज कई एक्सपाईरी डेट ओड़ा बनड़ा कभी मनमें बीनने है कि आस जागी मोटे आर तो बुड़ो बुड़ो साथ 65 साल का भूच है मैं संचालन कर रहे हो एक ताउजी हाथ मैं थेलो लिया पांच यारबर गुमिया अठिन जाए बठिन जाए मैं बूजी लिया और मैं ताउजी थेला में के लिया बुलो बैया इमन तो शेवरो है कोई मंड़ जाए जाँ खटोड लिया चोरा पूचया पांसो चोशट चोरा खाली चत्तिस आस बुड़ी बट्टा में जटको खागी अब बठे एक स्टेज बंड़ो रहे कि आदमी साने सागे परीचे दे दे जिके जचे वो बात आगे बढ़ाले अब एक एक उम्मीदवार मंस पर आवे और आपको परीचे बतावे पर जिंदगी में पहली बर माइक के सामने खड़या होबा से अब पिंड़्यादुज़ बोली अकड़ावे पहलो उम्मीदवार आयो आपको परीचे बतावे बलो गाउं बिखम सर?, नाम सतीश, उमर संताडीस, वजन शेइटीश बाद अच्छे व्यंग आप समझ रहा हो तो बताता चाली हो गाउं बिखमसर नाम सतीस उमर संतारीस वजन शेंतीस एक अचपडो सुरोता खड़े और बुल्यो बाई जी जमा बोड़ा हो अजी बहुत बोड़ा हो जमा उड़ो आंटों खारे हो और डाइरेक्ट मुसानी पकलड़े हो वाया सम्मेलन क्यों जारे हो फेर एक शपन एक साल का हो आईगी और आपका मन को चाट बतायो बुल्यो बाई लोगो उमर तो चपन होईगी पड़ अब जार मैं सोचूं का आदमीन जिन्दगी मैं ब्यातों करनो ही चाहिए तो कुवारी से करूंक विद्वा से जोडिकी का सागे ओप खाशी कुवारी से करूंक विद्वा से जोडिकी का सागे मेच खाशी बोई कुछ मादी स्रोता बुले बुले जी थे तो कुवारी से ही करो थारे ले राशी जा विद्वा तो साल से मनामा आप पई यो चेश फलका पर फलको दर्यो है और जिकीव आपड़ी मिन्खा जोड मैं पहले ही विद्वाओ एडिया बिने उज्जू क्यों विद्वा करियो है फेर एक समन्द लगबग शेट हो यो लड़की की मा तेज तर्रार चरपरी बास समन्द शेट हो बागेपच है लड़का पर रुत्मों जाड़ियो बोली कमर साब ओ करोड रिप्या को दन थाने समड़ा री हूँ सुक से निभाजयो जवाई भी लचमगड को अत्तो ऐसा नहीं उठायो पाच्छो जबाब थमायो बिलो माजी अत्तो गाठो मत खाजियो लाख रिप्या माँ आती रहात नहीं पाच्छी लेजिये जिका ओ ठेज शेट हो जा लड़की को पिता लड़के का गाउं का एक आपका परिचित ने बुझयो बिलो जी रामकुआर जी ओ थारे पालडी को जिको सुनील है ओ माने मारी बाईता ही समझ मा आवे है ओ अपना आपना टिम्बर मर्चेंट बतावे है तिम्बर मर्चेंट यानी लखडी को बड़ो व्यापर यारा मशीन रापर लिखो रहा ने टिम्बर मर्चेंट ओ अपना आपने टिम्बर मर्चेंट बतावे है थे मने गर पेटा बताव को मना का कताक रिपया कमावे है बो बलो जी बशेसर जी थानतों मा गर की बात है साची साची खेशू वो सुनील तो बापडो जिंदिगी की गाड़ी ने दुख सुक पार खीचे है है तो टिंबर मर्चेंटी पन कानपुर रेलवे इस्टेशन पर नीम का दातन बेचे है जिका धूट कपट हुए मेरो कविता लंबी है मेरो खेणा को जो भाव है जो बात आप तेक पूंच है तो मोर लगा जियो इस सामुईक विवाग की बड़िया रिजल्ट क्यों नहीं आ रहे है का जिका लोग का मुखिया वे नित्रित्व करे जिका अरपपती करोडपती घरपपती लोग भा आपको टाबरभी में को नी ब्यावे क्यों जिन्दिजी में करोडा कमाया है तो 15 करोड लगा और दूम दड़ा को नहीं करे तो रंगत को नी बेटे और गरीब के बापड़ा के गर परिवार समाज गाओं विरादरी को प्रेसर ज्यादा रे भी के मन मा काची आवे के यार भी में ब्यातो लेवा अपन काल ने लोगा खेगा रहे बेटी जनम तो लीर ब्याबा ने को नी हो भी सामुईक विवा में पलेटर लेए हो है चार पंतिया आपके मन तक पहुँचे तो बताना कामीर गरीब को भेद मिटा कर एक जाजम पर आणो है जिकाई में मुखिया बने पहले खुद को टाबर ब्याणो है जो एकता तेजा जी के प्रती आस्ता रखने वाले तमाम लोगों की दिखी है आज ये केवल एक जाती के लोग नहीं है ये सर्व धर्म के लोग हैं जो भगवान तेजा जी को शिव का जारवा अवतार मान कर उनकी वचन बद्दता को प्रणाम करते हैं एकता की ताकत क्या होती है इस से बहतर इस हरीश इंदुस्तानी के पाद कुस कहने को है नहीं चोथी पंक्ति आपके दिल पर छप जाए तो आकास पर तालियों से विदा दीजिएगा कि फूल फूल को जोडो तो गजरे की लड़ी हो जाती है लोहे के टुकडों को भी जोडो पूरी हतकडी हो जाती है और हम तो आखिर तेजा जी के भगत है जुड़ना ही अपनी ता पूनम के बगलम बैठ जा तेरा राज के सम्मान होएगा पूनम पीज में परस रखले इसका बरोसा कुछ नहीं बाई का आधर निये जरूर ये विल्कुल फिश्वस नहीं बिल्कुल भी नहीं है यह आईएगा मैं डॉक्टर पूनम वर्मा का आवाज देना चाहता हूँ मिरे प्यारी भतीजी बवीता यहां बैठी है नार्यों को यह कहा गया है कि वो बड़ी नाजुक होती है और इसने इस बात को तै कर दिया फूल बनकर जो जिया उसको यहां मसला गया मैं पूनम से आग्रे करूँगा किवाजो शंगार न पढ़े बवीता यहां बैठी है और चीनताओ तुम्हारा जब कोई उस वक्त तो आक से आसू नहीं शोला निकलना चाहिए मैं पतरा छोड़ता हूं कुछ नहीं वह तो ऐसी बिचारा परिशान तुम्हें देखके कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं बावड़ा हो जब आदी में के अतने खुरसूरत लोगाई पहले बर देखी है ग्रामीन बैंक का आदमी रिजरो बैंक देख ले तो नौट बदरने की सोचता ही है चल बहुत बहुत शुक्रिया बहुत अच्छा कमिसर मेलन चला है बहुत मन से आप सभी लोग सुन रहे हैं पहली बार आप लोग के बीच में आई हूँ और राजिस्तान ये वीर भूमी कहा जाता है आप जैसे वीर यहां पर उपस्तित हैं मंच पर भी हमारे दो-दो वीर वैठे हुए हैं मैं उनकी उपस्तित को पिडाम करती हूँ और मूलता में शंगार की कवित्री हूँ लेकिन मैं मेरा मन है आज आपकी हिम्मत और आपकी उर्जा देखकर कुछ अलग तेवर में बात कहने की सबसे पहले तो मैं बिना किसी भूमिका के चार पंग्तियों से आप सभी को जोड़ने कोशिश करती हूँ अभी पुलवावा की जो घटना हुई थी उसमें जितने भी शहीद हुए थे सबसे ज़्यादा शहीद राजिस्तान से थे मैं चाहती हूँ उनके सम्मान में जोरदारता लिया पहले तो मेरा तेवर रही है लेकिन फिर भी कहने कोशिश करती हूँ और चार पंक्तिया उन शहीदों के सम्मान में और देश से कुछ मागना चाहती होगा और आप भी मेरी बात में शामिल हो उस सेना के तो मेरी बात का समर्थिन कीजिएगा मंच का भी आप चुम सेना की हतेली को कि तम्हारे हाथ से यदि काम कुछ येनेक हो जाए तुम्हारे हात से से यदि काम कुछ येनेक हो जाए कि बहाया खुन धोके से जिनोंने जिर्शहीदों का उनी की राख से महादेव का अब शेक हो जाए क्या राख से महादेव का अब शेक हो जाए कि एक किनारे रख दो मोदी कुछ दिन अमन अमान को याद रखो बस बयालीस बेटों के उस बलिदान को कहां कहां सरजिकल करोगे कितना लहू बहाओगे एक बार शमशान बना दो पूरे पाकिस्तान को एक बार शमशान बना दो पूरे पाकिस्तान को और हमारे देश विरोधी जब नारे उटते बाते उटती हैं कुछ लोग पाकिस्तान के फेवर में और देश के विरोध में बाते करते हैं तो मैंने कुछ ऐसी पंग्रेसियों का ऐसा क्या रिष्टा सीमा पार है अभी कली हमारी GTV News की इसमें रिकॉर्डी हुई है मैं वो पंग्रेसियों का ऐसा क्या रिष्टा सीमा पार है हर नेता आतंक वाद का पक्का पहरोकार है भूल न जाना घर में घुश कर दुश्मन नष्ट कराता है और ऐसा वैसा नहीं देश का रक्षक चौकी दार है और चार पंग्तियों में मेरा मन क्या है अगर मेरी मन के साथ आपकी मन भी शामिल हो तो मैं पंग्तिया नेवित करना चाहती है कि ऐसा वैसा नहीं देश का रक्षक चौकी दार है और फहरी है इस बार पता का जंबू से लगदाक तलक और अब की बार तिरंगाले हम सीमा तक बढ़ जाएंगे कि अब की बार तिरंगाले हम सीमा तक बढ़ जाएंगे और काश्मीर की बात छोड़ो अभू पीयो की लेना है और अगली होली और दिवाली सरहद पार मनाचे भाब अधाज के अठोल आपर पार में अच्छे catching अचे करने आप रोड़ा मोजा अटा ओंदवाजी से को जा अचेक उसकी लेत अचे अचे के लिओंध के लिए दॆनेगी बालेजिके कि माना की पुरुष बलसाली है, पर जीतती हमेशा नारी है, कि माना की पुरुष बलसाली है, पर जीतती हमेशा नारी है, और सावरी आके 56 भोग पर सिर्फ एक तुछ सी भारी है, तब मैं कहिना चाहती सुनियेगा, प्यारे भाई, आप जो भी है, प्लीज मुझे नहीं पैता, इस शेहर के कितने सम्मानित व्यक्ति हैं, लेकिन थोड़ी सी मुझे अच्छा लगेगा, यदि आप महमानों से बहुत दूर से आएं हम लोग बाद, मेरे टाइम मुझे आपको हुटिंग के मैं आजादी दूँगा, उस समय आप कर लिजेगा, कमजोर परवार करना अच्छा नहीं, जब मैं आउं तब आपको खुली आजादी देखें कि कितनी हूटिंग आपके पास है, प्लीज, आप एक बाद तालियां बजा दी जिएगा, मुझे ऐसा न लगे कि मेरा कश्टी बहाँ डूबी जहाँ पानी बहुत कंथा, कि तुम लक्ष्मी दुरगाबाई, तुम लक्ष्मी दुरगाबाई, तुम में ये शर्ष्टी समाई, तुम लक्ष्मी दुरगाबाई, तुम लक्ष्मी दुरगाबाई, तुम में ये शर्ष्टी समाई, तुम लक्षमी दुरगाबाई तुम्में ये शष्ट समाई कि निकलो बहनों बड़ो बेटियों निकलो बहनों बड़ो बेटियों चोकों से चोबारों तक महक नहीं देकन पहुचाओ हारों से जैकारों तक रहक नहीं देकन पहुचाओ हारो से जैकारो तक तुम लक्षमी दुरगा बाई तुम्में ये शष्ट समाई और बंद आपके भीश रखना चाहती सुनियेगा कि रोज हो रहा गली-गली में नंगा नाच दरिंदो का रोज हो रहा गली-गली में नंगा नाच दरिंदो का और उड़ने की छोड़ो जीना भी मुश्किल हुआ परिंदो का और शीशे जैसे पिगल रही कानों में चीक पुकारे हैं और किरणावाई के हाथों से क्यूं गरिगई कटारे हैं ललकारों से कंपन भर दो संसद की मिनारो तक महक नहीं देकर पहुचाओ हारो से जैकारो तक तुम लक्ष्मी दुरगाबाई तुम में ये शर्ष्टि समायी बहुत-बहुत शुक्रिया, बहुत-बहुत धन्यवाद उंकार जी अब लिजे जिनको सुनने के लिए आप सब लोग सबसे ज्यादा जब इस इवेंट की पहली पोस्ट डाली तो जिनके लिए कमेंट आए मुझे ये कहते वे गर्व है कि आपके खुद के परिवार में फंक्शन रे छोटे भाई को वहां बेजा है और वो टाइम सीकर को दिया है सर के अभिनंदन में जो अभिनंदन पत्र हमने तयार किया है वो पढ़ करके मैं मंच पर आपको बुलाना चाहूंगा द्यान चाहूंगा सर आपका भी और आप सभी का भी माननीय सिरी रूपारा मुरावतिया विधायक मकराना नागोर के करकमलों में सर्व समाथ सीकर की और से साधर समर्पित यारों के यार सहज समझदार सफल व्यापार फुटबोल राजनिते के खिलाड़ी पैचानते जनता की नाड़ी देशी इंजिनियर अवर नियर डियर गायक लायक विधायक नायक रूप है ले रूप जी का सर्व समाथ सीकर की और से इस मयूर गार्डन में अभिनंदन करते हुए हमारा मन गार्डन गार्डन हो रहा है आपका जन्म 15 नवंबर 1954 में मकराना नागोर के किसान परिवार में हुआ आपका व्यक्तित्व भव आयामी है श्री रूपारा मुरावतिया नामी है कहां भी है नामी नर नारा नागोरी कोयल बोली कंठ में है और माया इनके अंट में है बहुत बड़े व्यापारी भी आप हैं आप सन 1903 में में सर्व प्रथम मकराना से विधायक बने 14 अगस्त 1994 में आप पहली बार सीकर पदा रहे थे सन 1908 में के बाद सतत जन सेवा वह आप गाईक लाइक नाइक तो रहे परंतु विधायक नहीं रहे आपकी लोग प्रियता का ही सुपरिणाम है कि 20 वरस बाद पुने विधायक बने हैं आपने राजस्तान विधान सबा में दूसरी बार विधायक के प्रथम भाशन में तेजा गाईन गाकर सबको मंत्र मुग्ड कर दिया अंत में कहना चाहूंगा मुरावतिया रूपा राम पंचक बहु आयाम राजीर थासे रामजीर सातों सुख परिवार सीकरव सर्व समाज रूप जी नमस्कार गायक लायक विधायक नायक रूपा राम खिलाडी जनपायक है प्रतिबा बहु आयाम मकराना मुरावतिया रूपजी विख्यात जन्ता सुन्ती गोरसेर नागूरी नर्बात रूपाराम फूल रिदे कर पथर व्यापार संसार चमतकार है प्रेम भाव विवार विधान सबा में रूपजीर गाया तेजा गान सीकर में सम्मान है भली कर भगवान आपके मंगल भविस्य एवं उजवल जीवन के अभिलासा में सादर हम हैं समस्त शीकरवासी पदार हैं और आशिरवाद हैं और तेजो और बीरो बैतो मस्टेर बाद में आपको आशिरवाद है जोरदार करकल धमनी के साथ इस उमर में भी अभी भी रोज भुटपाल खेलते हैं आपसे ज़्यादा एनर्जी साब में है थोड़े से नाराज हैं लेकिन वो नाराज की सब व्यक्तिकत मेरे पूर निकाल लेना इन पे मत निकालना थैंक्यू आज तेजा जी को जागर्ण है और कवी सम्मेलन भी है आपने नागोर जिला का शांशत मारा चोटा भाई मोत्या उम्मूंगा काड़जा की कोर जठे भी वे लोगां पर निया एपट कर लेवा बड़े जार जोर और मैं शुरू तो हूँ ने आल में तो बहुत तेज बोलू इस्टार्ट होता है कोई भी कार जीप एकदम सो की स्पीड में थोड़ी आ जावे बोलवा नहीं आयो हूं अब बाकी मंच पर बिराजमान एक कवी है अब मरी बेटी पोगाड जगा इंदुस्तान में खेला मन नाव करियो सोन जी हरीश जी थे बेटी का चाचा जी पूर्व विदाइक पिच्चानव साल का और काई नाव बतायो अतुल जी आग आग काई आग बतायो जवाला आग मिलतो जुलतो इनाव है जवाला राग मारी बेन और आप बाई साब मैं आपने इंमंच पर ओ यहन को मंच है कै कवी लोकां को मंच है एक बार मने जुन जुन मैं गाशिराम जी वर्मा भुला लियो कभी संबेलन में सांसे साब तो मे तो कवीता तो जणो को नीर बजन गा दिया बजन गा दिया जर वे कभी लोग रीश आईगा अब जनता कै के विदान्शमा में गा दियों कभी सम्मेलन का यह अब बठे बानने पचें आप बुरो मत मान जो कभी लोगा ने अबार जी यां थे आओ ने तो आपको जुको कभी सम्मेलन और तेजा जी को जुको आज गाइन है दोन्यों में आपां हाल 30% उपर कोनों उचलियां ने तो नागोर का आयोडो भाई कह पड़ा ने तो ए भी कोई सावलगा से क्यों टाइम कोन मिलियो अब मारा कंट खराब है और चार काल काल सांसत मोदे चार जगं गाया अच्छा आप लोगाने ज्यादातर लोगाने मारी ब संबोदन करूं कोई अगर अकबार अड़ो है लिकवाडो बाना भी मारी तरफ हो रमाश्यामा आप लोग जगा मंच के सामने बैठा हो मंच ने तो कम आई हां मा को मान हो थे समान हो मा को स्वाबी मान हो मा की हिम्मत हो मा की ताकत हो मा को जोस है आज तक दुनिया में कोई इसा मंच में बड़ा नेता बड़ा कवी और बड़ा गाइक नहीं हुआ अगर उसके सामने आप जैसे लोग नहीं है तो ते एक मंट के लिए मान लिए मान लिए मैं मैं आ तो मैं कट बोला इक आतर आप मां के मैं तो पुर्ण हो आपने बहुत बहुत अन्यवाद दूसरी मैं बहुत कोशिश करी कवीता लिखने सक्यों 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 बहुत को दोगन में खड़ो रियो एटीुची कर्यां पचविवा न दीक निए शक्यो है गणु शम जायों बढ़ है मानव रुभे कियो विकी बातशिकने शक्यो का Aham तुपंने आथ ही बार ही लिखी जी है और महनतों काहिए कर रोल जीज haven बात वीर रिश की है या रीश रिश की है या लव रिश की है मैं कुछ बातां आठे सीमार मरियादा मैं बोलतो हो साब बने मारूं दो कदम आगे से ले गया अंके डोकरी के टांटों लड़ों तो होटक लड़ों लिलाड के और और कटाई कोन लड़ जयातों कई पिर भी मैं गायिक हूँ, विदायिक हूँ, जननायिक हूँ, लोग कवे लाइक हूँ, और लेरन कवे नलायिक हूँ मारा भी पांच एक नाव है आज मैं मनोरंजन में तो ही बोलूँ राजनिती में बोलूँ थोड़ो कुणूँ तो मुंडो खोलूँ जटा तक शादी ब्याव की बात हुई परेम की तो सांसिद मोदे आज लड़का लव मेरीज करें बन मां भी कम कोनी हो मैं मेरीज लव करी मेरीज लव मैं मारी बात करूँ मारा मूंडाउं दूसरा की बड़ाई क्यूं करूँ मैं सांसिद मोदे जब मारो ब्याव हुई हो तो मैं गबरू जवान हो उमर ही चार साल साची गटना कह रहे हूँ लेकिन मारी घर आड़ी मारी पतनी या दुलन ही आज भी मांके डोकरी डोकरा के लव चाला है मेरीज पहली हुई है आज ले लव मेरी जुबाना के लव कतम हुझे हुए मेरीज बचे मैं जगी बात आपने के बोचाओं हूँ राजनीती मैं एक बात और कहूँ बियां तो एक दिन द्यव को लेद गयो जको साब एक जोरो गानु गायो ये रेश में जुल पे शर्पतियां के इनने देखर जी रहे सभी मारे घर आड़ी मारी साथी और क्योंकि थारी महराण के ने तो रेश में जुल पे अने सर्पतियां के मैं मर्यातो को निया आज थे काम चला बार बार मोटार मरसिय या दोनिया मों खडबड जरूर कर जब से फिर भू एक लड़को गीद कह तुम अगर साथ देने का वादा करो मैं यूही मस्त नग में लुटाता रहूं मैं आपको बहुत खुशी लगा लुटाता मेरे मन में है मेरे विचारों में है माण कंठंटों के बाद है कि तोस्ते दरगा और कि आपों कोई जादों कर गठाए लेकिने मैं आपने हैं तो आपी चीज़ को राजमी की बारा मतों बोलों अगर इमांतारी में सच्चा यूह मैंने उकरी करिमा ले राजमी करोरों से कोई महान सोथा नहीं स्वर्में दाओं के यह तप्रश्या है साथमा है महति नहीं स्वर्में रात में तीर में तीर दियां बज़मा घर आयो तो तिन चार आदमी महोरा है कर दमे वहादा मैं आखा गड़गर नाम पत्रों उपड़ी सोशिनों की बाती तीन जाज़े आया मारी करणी थी थी दूद की दूद की दूद में चचछा बारा लियाई तो बामो सतरा नी जी ने तो ओरेने रात ना तूदीचाह की खुण की ओ मैं क्यों में हमेले जी जी अब बेशुस है तो आदमी ओजिन गड़े लियर भागे भाई जी चाह पिलो जी अज़ेगे मारा मुट जा जशे की दिए तौही में बौर्ड बौर्ड पिली आपके मैं मांगें तोड़ी खुड़ी कोड़ी बदोगी बाकि टेक्टेशी जूंदों पाले ओ आज मासुए नहीं परिशनी को नहीं कि मांगें MP साथ है घ्रत मान की जिस्थे हैं और मांगें तोड़ी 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 ले रहा है अब भारे करार दिखियो हो अधियो सुनो थे हमेले नीया जरह ने लोका भूटरा उकाहीं को ले ले लिए मेरे आप राजनिती में आने के बाद में आपके बच्चों का ध्यान में नेक पाएंगे पच्च पत्ति में आतिवार बातिवार प्रणी में ये सच्छा है फिर भी आमारी मिनन देखे आप बामन क्यो हे मारा धनी राजनी ती दोरी गणी राज ती नूट वडा कोपल्या धोवां मंठाई को निकर जागान कर शोवां मा क्यो हे मारी दिराणी बोल मिठी मिठी बाणी अन आयोडा ने सुन लियो तो मारी इज़त पर फिर जाई पाणी मत कर बड़ बड़ बेटी रे शानी शानी आयोडा ने चाही नी पाए तो मने कांकड में ले जार जोतला घानी तु देखे लो बरतार खावर रोटी थारा बाप पावला इकोनी पाणी आप पीती है आप मारी राजनीती है पांस साल में उल्टी करी जोडी तो री रीती की रीती रे राजनीती तु सब उज्यादा गई भीती तो राजनीती के माद्य मुझकी में दो लाइन लिखी सब तो बड़ी दुखी बाता है तेजा की मैं कड़ी सुना बोचाओ बड़ बाप भी कुन सुनी जै मारा तीन चार दिनों उन्दरी तबीद खराब है कंड खराब है तो आप लोगाना मैं चाहते हो भी कोई चीज मैं कुन बता सकूँ बस एक जरूर क्यों आपने आप लोग मनोरंजन के लिए आए हैं आप लोग हसने के लिए तेजा जी की वीर गाता सुनने के लिए आए हैं एक मंत्र बता के जा रहा हूँ अगर हसना है खुश रहना है तो एक जिंदगी में आप एक बात को पकड़ लीजिए आप सदा अपनी कमाई पे ध्यान रखिए इमानदार बनिए और बी गुड एंड डू गुड अच्छा बनिए अच्छा करिए मेरा जीवन का जो सोच है आज आप लोग काई करा आपनू नेतिक मुल्या ने होचा लो क्योंके इटेम मनोरंजन को टाइम है कविता को टाइम है तेजा जी को टाइम है लेकिन मैं फिर भी मारी बेटें बेटी है बेन बेटी है और जद बेटी की बात आएगी बेटा मैं सब भू ज़्यादा प्यार मारी बेटियों करूँ I have two daughter मुए नहीं मैं सबसे ज़्यादा प्रेम मेरी बेटियों से करता हूँ आप कोई भी बाप पर मायान का को नहीं जगी था कि बेटी न प्रेम कुन करो मान सम्मान कुन करो हिज़त कुन करो और बाप पर मा तो बाव है आपकी बेटी की हिज़त और मान सम्मान के लिए मर जाव है मैं बेटियों को एक निवेदन करूँगा हमारा बेटा खूब पड़ो खूब आगे पड़ो बबीता की तरह खूब ना रोशन करो लेकिन एक बात याद रखना अपने माबाप की इज़त और मान सम्मान को कम मत कर देना अपने माबाप की इज़त और मान सम्मान को कम मत कर देना अपने माबाप की इज़त और मान सम्मान को कम मत कर देना खूब आज मावल चाले नहीं नहीं लवियू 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 एक ख़ंगे आग गया क्या क्या मिर ने इन किया प्यार धन्न पकेत थेग के सबस्तिlaş शुन दिक शूंदर्णा थेड़ी उत्राद छेड़े जा पीवजटरन में ज़ूं ज़ू ज़य तुम हसबत्ला जन्यवाद, तेजाजी का जेकारा लगाओ ता कि साब के कंड़ो जाने, बढो तेजाजी महाराज एक टी, तेजाजी का बहरा मैं, मैं तेजो गायो जना, सांसे दमोदे हा, एक यो चेब दे, चेब दे, मैं चेपू, चेपू, टेबल बजावा, मैं बार-बारा आकन देखो विदान सबा में गाना मना है, गाया नहीं जाता है, तेजा बाबा की महरवानी, मारे शत्र का लोगां की महरवानी, कि सत्र साल में किसी ने तेजाजी को नहीं गाया, दूसरी सबसे बड़ी बात ये है, कि मैं शिर्प जानू इचार लाइनू, अगर कोई भगत दिल को अपर राम जी को एकरी नाव ले लेवन है, तो बिन राम जी मिल जावै, माराजियान को आदमी तेजो जी जाने ही कोनी शिर्प चार लाइन जाने है, और बा लाइन में विदान सबा में गाती, बिन लोग आप बच्चा देखो, सरो हो, कोशिज करूं मूंड फाड जोर कर बागी बीच मठम को तो गारंटी कोनी है, और नाहा गोरी तू सूराओ, दरती रा अवतारी वो, शत्वंती तू राल जाओ, अर लीलन रा अस्वारी हो, काटा कंट बेट उड़ा है, और तो तेजो बाबा इबात राकी, एक बार फिर मैं आपने कहूं, तेजा बाबा का बगत हो, तो पाबु जी, रामदे जी, गोगा जी से बाबाब का इस्ट देवतान मानो, मैं इबात के लिए खुस हूं, मुझे गर्व है, गोरामित मैं जाट हूं, लेकिन सचा जाट वही है, सुनो, सचा जाट वह है, गुझर वह है, सच्चा माजन वह है, सच्चा पिष्णोई वही है, अपनी जाट के लावा 35 कोंb का मान सम्मान करो, शुक दुख में काम आओ, बाईशारे की भावना बढ़ो, उसके बाद में, तेजादी स सुनो तेजाजी ने क्या का अपने लिए कुछ नहीं किया इसलिए अपनी जाती का नावरोशन करो जैसे हमारे सांसे साथ वो पहले आरोप लगा गए जाती विश्यज के काम करते हैं बंजारां के लिए लडबान तियार मेगवारां के लिए लड़ने के तयार राध्मूतों मैं बुलायो मान समान करें के लिए धन्यवाद ए तेजा बाबा ए रामदेजी महराद मारे समाज का लोगा ने चतीस कोम का लोगा ने मान समान दे हिज्जत दे सुक्संपति दे और प्रेम मुझ जीवे और बाइचारा की भावना बड़े अगर चोटा युवा बच्चया तो बेटा माबाब के दोग दिया करो अपने गुरुजी के दोग दिया करो और बेन आमारी बेटी ए दिवरेने चिटने राजी रो सासू को कदर करो सुसरा की हिजद करो वरना अट आओ और मैं पोपाड कर लिए और ते सुन लिए कान ड़ा बेरा होगा कुछ नहीं है मेरे कवी भाईयों से मेरे कवी तरी बेन से अगर मैं कोई गलती करती दुमा पिछाओं आपको बहुत-बहुत धन्यवाद बोलिये चेजा बाबा की जय धन्यवाद बहुत शुक्तिया संबन्य विदायक महुदे का एक मिलट आपनका स्टोर दिशा गलासाद नीदिया वरना बात कुछ और होती मैं द्रमपाल जी अभिन दन पत्र सरका मैं संबन्य रणमल सिंग जी से अगरे करना चाहूंगा कि मानने विदायक महुदे को अभिन दन पत्र भेंट करूं का सम्मान करें जो पत्र मने अभी पढ़ा था सम्मान ने रणमल सिंग जी आपका आशिरवाद भी आपको मिल जाएगा और पत्र भी आप तक पहुद जाएगा आप हो आदरनी रूपा राम जी विदान सभा में भी आपनी मारवाडी में बोले आपनी भासा को महत्व भूत बड़ो है पिने पोशन दियो है राजनिती में और भाव आप आने यूट्यूब पर विदान सभा में तेजो गाता वो वीडियो सरवादिक वाइरल हो एक बड़ा कलाकार सहर इदे आदमी फुटबाल का प्लेयर अब भी अठारा बीस साल आरा टाबरा कसा के गाउं की फुटबाल टीम में किर्केट खेले दस-पंदरा साला से बहुत आशी साको है आज नवलगड गई मांगी टीम में अठारे गयो और टीम हारगी नवलगड में सूर्य कलम में मेच होता है आपके आज गई हुए मेरी टीम अज़ी बेन अठे रहे को खाली बरात एक लिए तो केक रह नहीं एक बार जहुरदार ताणया रुपाराम जी के लिए एक मिनिटा का भासा का संवान के बारा में आपने बताउँ एक अच्छी बात बताउँ आपने कुशी होएगी ओकार भाई विश्व में जत्ती भी भासा है तो को डिक्सिनरी रुपाराम जी बा आपनी राजस्तानी की मानी जाए पदमस्री शीता राम लाला से एक बहुत बड़ा विद्वान हो या पहलो भी को खंड का विए लिख्यो भी सरकार भाने पदमस्री दियो आप गूगल पर देखो लाइबरेरी में मंगाओ दो लाग 6138 सब्द आपनी राजस्तानी में युएस से जब की तो बो तो एक ही खंड हो युएस से इंगलिस में कुल सब्दी एक केतर 141 विनीद जी भाई साथ आपने कत्ता साइंटिफिक हा अपना बुजर्ग जद ने कोई यातायात का सागदन हा ने जोगंदर जी भाई शरीर में कडे भी तो इंगलिस में केवल भी कलिए एक वर्ड है विद्वान लोग बेठे है पेन आपा बोला इंदी में दर्द अगर कुण सा अंग में होरिये तो वो अंग को नाम सागे लगानों पड़े बाईजी ने सर में होरिये तो सरदर्द इंगलिस में एड़ेक दात में ही चाले मरोडा पेट में ही चाले बाईटा हाथ पगा में ही चाले सनफ बोलता है आगलो समझे आई पिंडे में पीडा है इक है जो प्रकार है आपना अलग अलग अनंद आपनी भासा का है आपने इंगलिस में लखडी ने डांग ने बंबू खे इंदी में एक साथ प्रियाएवाची एप पूरु फोटू सामने बढ़ जयाए डंडूकली डांग कामडी तडो छडी गोटो मुगदर और फेर आखे न गयार मड़ा पल्या तो प्रेम से बतलावा और फेर माई से काडर लेया राम जी शोड़ो जना समझ या ये भी ये बचेडी फाड़ तो जो अद्बुत विज्ञानिकता आपने बीच ही आप और सब भासाने भी आपा जीवाँ पन आपनी राजस्तानी के प्रती भी अनुराग राखा रूपा राम जी न विधान सभा में बोले देश में जठे जावे बठे प्रवाशी बंदुवा में बोले एक बार आका भासा प्रेम के लिए आपका मन में सम्मान हुए तो सारो सदन दोनों हाथ उठाकर जोर दार ताड़ा रूपा राम जी बिलावाँ आपके बड़ा कलम और कवीना आपका सुनगो चाओंगा भाईयों कार जी जी उर्जासा संचालन कर रहा है जो सब्द शेली जो सक्ती जो बात देश बक्ती को लगातार पोशन और बैसाब सेखावाटी में तो आपने ज्यादा आनंदिली आ हुए कि करिगल के युद्ध में जब पूरे हिंदुस्तान ने 498 सहीद दिये नेपाल दुबई मलेशिया जहां जाना होता है मैं पहली पंक्ति ये बताता हूं कि करिग आसी लाल सेखावाटी की माओं ने नोक्सावर किया है सरतियों में हमारे यहां चूरू में जीरो डिग्री टेमपरेचर हो जाता है भहीन बवीता जी जीरो डिग्री मुझे बोलते हैं तो भाप निकलती है हाथ पेर के अंगुलिया सुन हो जाती है उस वक्त हम रात के चार साड़े चार बजे जब कभी सम्मेलन करके लोट रहे होते हैं तो गाओं की सिंगल कच्ची सडकों पर हम गाड़ी में गरमेशी हिटर चला कर लोट रहे होते हैं तब ये 18-19 साल के भाई गाउं की सिंगल सडक पर बन्यान पहने पशीने से लत्पत भरती की तैयारी करकर शेना में जाने के लिए पशीना बहाते हुए मिलते हैं, तो उतर कर इन्हें से लूट करने का मन होता है। अंतिम यात्रा में सामिल होने का सोभग्य मिला है। भारत और पाकिस्तान की सीमा पर जिसे बागा बॉर्डर हम कहते हैं, उस पर दोनों देशों में प्रेम बढ़ने के लिए एक कवी सम्मेलन का आयोजन टीवी चेनल के माद्यम से रखा गया। इनसे किसी अलग इनसे प्रेम की अच्छी कविता पर शेनिक की चिठी पर साइन करवाये गए कि आपको ये पढ़ना है। उस वक्त जो ये मंचों पर बात कहते हैं, गद्दारों के परती, दुष्टों के परती, उन अन्याईयों के परती, जिनोंने हमारे बेटों का लहू बहाया है, इनके मन का वीर्रस जिया, जितना इमानदार कवी, वहां उन्होंने वो ही कविता पढ़ी, उनके आँखे, उ तिरंगे में लिपटकर जब उसकी पार्थिव देया उसके घरा अंगन तक लाई जाती है, तो उनकी वर्दी बविता बेटा लाकर उस सेनी की धर्म पतनी को सौंकते हैं, वो पतनी उस वर्दी को बहुत हिलोर के साथ चूम लेती हैं, कोई कभी क्या कलपना करेगा, एक त अंतिया पढ़ता हूँ भाई गोविदराठी जी कहते हैं, उस दुरुष्य को याद कीजिएगा, अंतिम पक्ते आपके दिल पर छप जाए, तो अब तक जो ताली नहीं बजी हो वो आकास बर देश बक्ती की शेखावाटी की तालीयों के साथ, विनीत चोहान जी, कि विर मल हो जाता है नीर गंगा का, जब लहरे उठकर सहीद की अस्ति चोम लेती हैं, और रिधेश या भाई, बैठी जाने, तो तो यह पर डगा, फिर यहां, एक क्विंटल लंबी इसने भूमिका बना दी ती, तिर में मैं कविता पढ़के बैठ चुका होता, अब फेवी को ल मैं कहता हूं, शर्म से तालिया बजाए इस हिंदुस्तान की राजनीती पर, पूरे वर्ड का इतिहास पढ़के बोल रहा है विनीच चोहान, अपनी सैना से यदि कहीं प्रमान पत्र मांगे गए हों, तो वो अद्रुभाग शाली देश केवल हिंदुस्तान है, पूरी बेता के अभी तक DNA के प्रमान पत्र नहीं पूछे दिग विजय सिंग्जे से आज तक, नकिसी केजरिवाल से कि तुम्हारे पिता के DNA के प्रमान पत्र बताओ, और तुम पूछ रहे थे शेखावाटी के बेटो, तुमने पूरी पर अटेक किया है कि नहीं किया है, माफ कर का पाकिस्तान से आए, साड़े तीन सो किलो RDX ले करके, और तीशरे नंबर की गाड़ी पर अटेक कर दे, बिना इसके, कि हमारे यहां का कोई गदार उसके साथ शामिल नहीं हो गया हो, ये बात मेरे गले नहीं करती, आपकी मुझे ज़्यादा तालिम की मैं कोशिश कर रह अगी मुझे निकटाना है आपके, साथ चब तक आस्तीनों के नम भारे जाएंगे, होसला कितना भी हो, हम जंग हारे जाएंगे, और दुश्मनों के संघ, तो हम फिर करेंगे फैसले, पहले घर के जाहिलों के सर उतारे जाएंगे, ये हिंदोस्तान की तरीका नहीं था, हम इसो सैनिक मारे थे लेकिन पुलवामा अटेक के समय है यदि हिंदुस्तान ने बदला लिया है तो उसका एक काम तो जरूर हुआ है यह कविता सुनने वाले लोग पढ़े लिखे लड़के बैठें मुझे मालूम मैं कविता में और चीख पुकार में क्या अंतर है मैं दो ला किया क्या है हमने कुछ देश भक्ति के मंत्र वहां जाकर हमने बाचे तो हैं हम देश द्रहों के विश्धर के फन पर चढ़कर नाचे तो हैं आतंकवाद के अंधर को आगे बड़ ललकारा तो है धीमा ही सही तमाचा पर उसके मूँ पर मारा तो है वाँ लो हमने लो हमने दुम सीधी कर दी न आतंकी आकाओं की लोग उनका 370 धारा से फरक क्या पड़ गया लोगों के पेट में दर्ध हो गया माफ कीजिगा सर 52,000 बेटे खोने के बाद यदि पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे कश्मीर में लग रहे थे मेरी बात को भान से सूने मैं कविता से अच्छी बात बोलने जा रहा हूँ 52,000 बेटे खोने के बाद यदि कश्मीर में इसलामाबाद के जंडे लहराते हैं तो विनिच चुहन को कहने का हक दीजिएगा हमारे दो राजनितिके बड़े लोग बैठे हैं हम अकेले कश्मीर के उपर तीन प्रांतों के बराबर खर्चा करते हैं सर उंकार जी एक फूटी कौडी नहीं लेते हैं कश्मीर से उसके बावजूद ये दिवा पड़ोसी मुल्क से बाते होती हैं तो मुझे कहने का हक दीजिएगा कश्मीर वो बेवफा औरत हो चला है जो खाता हम से है, पीता हम से है, पहनता हम से है और नेनमटक के पड़ोसी से करना चाहता है मुझे हूजा जादा चाहिए थी जो मैं कहता हूँ लो हमने दुम सीधी कर दी न आतंकी आकाओं की नई ताजा पंक्तिया भाप निकलती है, चार चैनल मुझे रिकॉर्ड कर रहे है ये हिंदुस्तान तक पहुंचे विनिच चोहन के आवाज लो हमने दुम सीधी कर दी, इन आतंकी आकाओं की जो उचल रहे थे आड लिए, इन आतंकी आकाओं की जिन लोगों ने सम्विधान रद्दी अखबार बना डाला काश्मीर को पत्थरबाजी का बाजार बना डाला उनकी अकल ठिकाने ला दी अब मुझे नाम नहीं लेना समझ जाए तो तालिया उधार मत रखना उनकी अकल ठिकाने ला दी, उनकी हिच्चत राई ने सब की ऐसी तैसी कर दी अपने मोटा भाई ने वाह सब की ऐसी तैसी कर दी अपने मोटा भाई ने ये तो छोटा सा ट्रेलर है मुझे आपकी समझ पर उम्मितिक मेरे बाद समझेंगे आप ये तो छोटा सा ट्रेलर है अब आगे को तयार रहो कि लोग समझेंगे मुझे पता नहीं मैं हो रहा हूं ये तो छोटा सा ट्रेलर है अब आगे को तयार रहो सौहूर तुम्हारी जज़त में कर लेंगी सबसक्राइबो सौहूर तुम्हारी ज़त में अब कान खोल कर सुन ले जग कहा है शेखावटी कहे बुजाए मुझे फड़कती न जा रहानी चाहिए अब कान खोल कर सुन ले जग माफी का काम नहीं होगा जो आख उठेगी मारत सरकार के विदुद्ध मन्ताला में मेरे पास दी हुई है मैं विदुद्ध मन्ताला में इसमेंदी सलभार कार के छोटे से पपड़ डेपूर हूँ तो मेरे मिनिस्टर ने का कि यार कविता हैं सुनाना बड़ा असान है कभी वहां गए हैं जो हमारे बेटे माइनस 34 डिगनी सेंटिक्रेट में बर्फ में लड़ रहे हैं मैंने का सर मैं लद्दाख कभी नहीं गया विश्वास वाइन गया मैं लद्दाख में कभी ता पढ़तो आया सेनिकों के बीच में लेकिन मैं शर्म के साथ आपको सूचना दे रहा हूँ जिस समय मैं स्ट्री नगर से दिल्ली वापस एरोपोर्ट पर उतरा एक वीडियो मेरे मोबाईल पर वाइरल था शायद आपने देखा हो हमारे सैनिक बैरकों में वापस लौट रहे हैं उसके बावजुद वो बोल क्यों नहीं रहा था मैंने पूछा दिल्ली से सरिये क्या हो रहा है कहले लगे ये तो इनके धहरी की परिक्षा है आपके सब के बेटे भाई चाचक कैसे ना में हैं कभी उनसे पूछना जितन गालों पर चाटे लग रहे थे वो धैर की परिक्षा दे रहे थे या अपने दिल में जलते हैं ज्वाला मिख्य को दबाने की कोशिश कर रहे थे मैं उस दिन कुछ नहीं बोल पाया सर मैंने अपने बड़े भाई हरियों पमार जी को फोन किया जैसा मुझे बताएगा हम दो लोग हिंदुस्तान के जिन्होंने कश्मीर पर सबसे हदा लिका है मैंने का भाई सब ये क्या हुआ उन्होंने दो लाइन लिक करके मेरे पास भेजी वो सो रहे होंगे इस समय मेरट में मैं उम्मीद करूंगा आपकी तालिया उनके नीद में खलल डाल दें हमारे सेना के गालों पर तमाचे तो हिंदुस्तान का शेर हरियों पमार बोलते है किसका खून नहीं खौलेगा पर सुनकर अखबारों में बस अगली लाइन में मुझे बता दीजिएगा कि पूरी घाती तो दहल रही थी आतंकी अंगारों से काश्मीर में आग लगी थी पाकिस्तानी नारों से चांस मैं एक भी लाइन गलत बोलू अपना हाथ खड़ा कर देना कि तुम जूट बोल रहे हो मैं उसी समय लाइन अपनी खतन कर दूँगा लेकिन क्यों हटानी पड़ी 370 धारा मैं उसका कारण बोल रहा हूँ कि पूरी घाती तो दहल रही थी आतंकी अंगारों से काश्मीर में आग लगी थी पाकिस्तानी नारों से चांस सितारे वाले जंडे घाती में लहराते थे और हमारे शीष शर्म से रोज रोज जुग जाते थे रोज रोज की घटनाओं का निव्टारा मजबूरी था इसलिए इस थारा 370 का हट जाना बहुत ज़रूरी था वाह इसलिए इस 370 का हट जाना बहुत ज़रूरी था बहुत ठोचका मोदी जी जी मेरी पहली कीतार का विमम्जर मोदी Hindi पहुत हो चुका मोदी जी इनको समझाना बंद करो आसतीन के सब सांपों को दूद पिलाना बंद करो अब घर के गदारों को भी थोड़ा सा तो जटका दो जो सैना पर पत्थर फेंके लाल चौफ पर लटका दो इतना खून नहीं छिड़को की मौसम फागी हो जाए मैं पहली स्पिन बॉलिंग कर रहा हूं समझ जाए तो तालिया लोटाईएगा इतना खून नहीं छिड़को की मौसम फागी हो जाए सैना को इतना मत रोको सैनिक बागी हो जाए सैना को इतना मत रोको सैनिक बागी हो जाए इनको खुली छूट दे दो की दुश्मन को खंजर भौके और पडोसी की जोली में गदारों के सिरसों पे तब ही जाकर थंडा होगा छेलम का रख तिमपानी और पडोसी याद रखेगा ये थपड हिंदुस्तानी और पडोसी याद रखेगा ये थपड हिंदुस्तानी लेकिन पाकिस्तान वो कुत्ते की दुम है जिसे बारा साल तक नली में निकालो तो प्रश्णवा चक्चिन बन वो खुदा के पैर दावारा है बच्चे तेने भी कश्मीर मांगा है मैं तेरी लंबी उम्र की दुआ कर रहा हूं मैं एक लाइन शुरू कर रहा हूं कि लगता है नादान पडोसी दोहराएगा पापों को अभी मैं उनकी संसत की कारवाई देख रहा था हूं वहां के निता टायर पंचर वाला MRF टायर से कर रहा है तिर से मेरा कोई लेना देना नहीं है लगता है नादान पडोसी दोहराएगा पापों को एक सबक सिखलाया था पहले भी उसके बापों को इंच इंच कश्मीर भला भारस से लड़कर ले लोगे अगली लाइन में इश्वर करता हू इश्वर के सामने प्रार्थ ना करता हूँ इस शेखावाटे की मिट्टी से सच हो जाए एक ले कुछ साल में इंच इंच कश्मीर भला भारस से लड़कर ले लोगे इस काश्मीर के चक्कर में लाहूर कराची दे दोगे तुम पहले जाकर पूछो तो अपने दादा नाना से यहां बैठें बुजरुग लोग हमारे पिचाण में वरशी है राजनेता यहां बैठें मैं इनके होसले को दाद देते दो लाइन कहना चाहता हूँ तुम पहले जाकर पूछो तो अपने दादा नानाओं से वो भीक जान की मांग गए हिंदुस्तानी सेनाओं से वो भी नीर देश का मस्तक है किर्चिश की पेशानी है यह रणचंडी मा दुरगा है मत समझ हिनारब्बानी है यह सोच खून का रिष्टा है हर गल्दी को सह लेते हैं तुम चचा जानके पोते हो सो माफ तुमें कर देते हैं वरना जितनी हम चाहेंगे यह गर्व गुमान नहीं ह होगा मुझे इस लाइन पर पता लग जाएगा कि कॉंग्रेस वाले कहां बैठे हैं और बाजबा वाले कहां बैठे हुए हैं तो कश्मीर और पाकिस्तान की समस्यत चुटकियों में सुलच जाएगी और राजकुमार वाले लोगों दिमाग से निकाल देना कि आपका बेट पाकिस्तान से सॉलॉशन हॉल हो जाएगे मेरी बाप तालियों से रिसीव कीजेगा पाकिस्तान से जिस दिन भी फैसला होगा इस सैना के जूते की नौक के बलबूते पर होगा उसके अलबा कोई चारा निया हिंदोस्तान के पास तो आसे राइफल पकड़े हुए थे उन अपने बेटों पर कितना भरोसा करते हैं अंतिम दो लाइन पढ़ रहा हूँ कि वरना जितने हम चाहेंगे ये गर्व गुमान नहीं होगा सैना ने जिस दिन ठान लिया ये पाकिस्तान नहीं होगा ये आपका शेखावाटी का बड़ा अच्छा कभी है मेरे से एक ही बात कैता है भाई सब्सक्राइब को दूर दूर क्यों नहीं सुनाते हैं अरे मैं का आज शेखावाटी में यहां सुना रहा हूं कल कोटा हूं परसों देरादू जाओंगा उससे अगले दिन चैनने ही ज और दूर क्यों नहीं सुना ठेशियां नगीं कहुता ऌका पाकिस्तान जाके क्यों नहीं सुना करते हैं मैं तो फूस्ता आत्मा तुम्हें निप्टाना चाहता है प् haul चाहता है। कि प्रमेने सोचा है अनुमान जी बेनिवाल जी तो हमारे पास एक यएक उनकी साहता धर जिन्दा रहना बहुत जरूरी है तो मैंने बेनिवाल जी को फ़ॉन लगा हमारी उजिश्टी के प्रेश्टेंट रहेते उन दिन वे अधा भाई जगडा ये कभी निमटवाए घाला जाने के लिए मैंने से पिंड छुड़ाया मैं का हरीश हिंदुस्तानी यार पाकिस्तान चला तो जाओं पर पासपोर्ट चाहिए वीजा चे किराया बहुत चलती है अच्छा पंडत आदमी है मैं गरीब आदमी पैसे के नाम सुनते कहता का मत जा लेकिन अगला खास पंडत नवलगड का मैं का भाई किराया बहुत लगेगा किराय की चिंता मत करना भाई एक तरफ का जाने का किराया मैं दूंगा समझ मागे कि दूबारा बताऊं मन का वापिस आने का किला वो ना लगयता है इन लख्षणों से जैसी कविता सुना रहा है तरी मूर्ती लगेगी लाओर के अंदर हनुमान बेनिवाल जी के लिए रस्ता बनाना में जरूरी था हमारे युवाओं की धड़कोनों का तेजस्वी तेवर यदी संसद में पहुंच गया है तो समझ लिजे ऐसे लोग अब राधिनिती में आने शुरू हो जाने चाहिए एक बार उनके सम्मान में तालिया बजा है मैं उस दिन से उसे अभिनंदन बॉर्डर कहना शुरू कर चुका आप अनुमती दे तो मैं अभिनंदन पर दो लाइन कह दूँ सूरज को कैद रखा कुछ दिन उस पागल से अधियारे ने समझदार लोगों मैं कविता में बात कर रहा हूं सूरज को कैद रखा कुछ द दो दिन में ही हार मानली चुक कर चांस सितारे ने वह चक्र वहू के बीच घिरा पर अभिमन्यूसा बना रहा पागल शानों के बीच घिरा वह बबर शेर सा तना रहा वह कौरव सैना के बीच खड़ा पर कुरु सैना से डरा नहीं अभिनंदन का अभिनंदन है वह तो पांच कवी छाटे गए सर हिंदुस्तान के करनल वीपी सींजी के द्वारा आपको खुशी होगी कि उसमें आपका एक बेटा ये विनिच चोहन भी था उन पांच कवी में जो बागा बड़ अपने कवीता सुना रहा था उसका एक अंश सुन लिजेगा कि आतंकी कैसे घुसाए लाहोरी दर्वारों से लगता है कुछ चूख हुई है अपने पहरेदारों से वरना खुन नहीं बहता यू भारत मा के लालों का गर पहले उत्तर दे देते इन सारे भुचालों का हम मान रहे, खामोश रहे, काटों की पॉट लगा बैठे इस शांति-शांति के चक्कर में आधा कश्मीर गवाब बैठे इस शांति-शांति के चकर में आधा कश्मीर गवाब बैठे गर हम ही इनी नाशों को कल वीडियो पर अपने मोबाईल पर देखिएगा कभी विनित चोहन भागा बर्डर टाइप करिएगा मैं एक भी लाइन इधर से उधर बोलूँ तो मेरा नाम लेकर थूख देना कि तुम यहां क्या पढ़ रहे हो और जब पाकिस्तान की सैना सामने देखी तुम्हारी भाशा कैसे बदल गई मैं वो बात पढ़ रहा हूं जो मैंने ठीक उनके सामने पढ़ी है उनकी सैना इतनी दूर थी जितने दूर मेरे रिकॉर्डिंग के कैमरे रखे है मत बजाना मेरी कविता पर तालिया मेरी हिम्मत को दाद देना डरेवे लोग तालियने बजाएं जो तब्यस से मर्द बैटे हों वो तालिया रोक के बताना गर हम ही इनकी लाशों को कांधों पर सदा क्यों हो रहे हमले ये गर हम ही इनकी लाशों को कांधों पर सदा नहीं ढोते ये लशकर फशकर हूजी सब दुनिया में कहीं नहीं होते ये लशकर फशकर हूजी सब दुनिया में कहीं नहीं होते मत कहो पढ़ो सी मुलकों से आतंग की आंधी मंद करो तुम अपने मिमी आते स्वर को शेरों की तरह बुलंद करो ये हमले पल में रुख सकते हैं आगे बढ़कर हुंकार भरो इन आतंग की अड़ों पर बस बंबों की तुम बचार करो मास कीचेगा मुझे सर हिंदुस्तान में सरवाधिक अटेक क्यों हो रहे हैं 14 IPS ओफिसर इस समय जेल के सीख्चों में सड़ रहे हैं जिस समय विनी चान कविता पड़ रहा है मेरी बात को धान से सुनना मैंने कौनस्टेबल नहीं बोले हैं सर मैं 14 IPS ओफिसर बोल रहा हूं IES केटर के लोग जो सेख्चों में सड़ रहे हैं मैंने पूचा सर ये क्या हो रहा है कहलना लगे ये तो इन्होंने कुछ टर्रिस्टों को गोली मार दी थी मैंने का इनके कंधों के स्टार बढ़ जाने चाहिए थे उन्हें आपने जेलों में सड़ा दिया और मेरी बात ठीक लगे तो मुझे बगावत के भरी तालिया चाहिए मैंने का जिनके कंधों के इस्टार बढ़ने चाहिए थे उन्हें जेलों में सड़ा दिया और जिन आतंकवाजियों पर 65 रुपे की बुलट खर्च करनी थी उन्हें तुमने बिरियानी मरगे पर उसे इस मुलक के अंदर आतंकवाज यहां नहीं तो कहां बढ़ेगा सर हमने वर्दी के पैरों में आपके बेटे बढ़ते तो हैं आतंकवाजियों की तरफ बंदूक ले करके मेरी साफ गोई पर आपकी तालिया उटे मेरी हिम्मत को दाद देना मैं कहां खड़ा हूँ और क्या बोलने जा रहा हूँ जैसे हमारा जवान बंदूक लेके जाता है जीन्स के उपर कुड़ते डालके लोग मुंबत्ती लेके आ जाते हैं इन्हें मारों मत यह आतंकवादी नहीं है फूपा जी है नाश्ता करने आए पाकिस्तान से यह हिंदुस्तान के मानावधिकार के कायरे करता किस दिन देशब द्रोहियों में राष्ट प्रिवई मंतर करना सीखेंगे सर तो विनिच चाहन बोल रहा है हमने वर्दी के पैरों में सक्त बेडियां डाली है और बेडियों को शायद कुछ खुली छूट दे डाली है सब मानावधिकार कातिलों के हित में तंजाते हैं इसलिए तो रोज बेडिये च्छाती पर तंजाते हैं जिस दिन गोली का उत्तर मैं गोली सा पढ़ू तो गोली सा उत्तर है आपका जिस दिन गोली का उत्तर हम गोली से दे पाएंगे उस दिन आतंकी क्या इनके बाद ठीक हो जाएंगे उस दिन आतंकी क्या इनके बाद ठीक हो जाएंगे हमने आतंकी पाले जेलों में परसी किया क्या है सर 200 लोगों ने साइन कर दिया रात को 30 बज्य हिंदुस्तान का सुपरीम कोट खुल गिया आपने सुनाये कभी सीकर में रात को 11 बजधे में ऐसी दुकान खुली हो साडेक 11 बज़े में चीनी की दुकान नहीं खुलती ऐसी सुपरीम कोट खुलेगा धाइस सो लोग बुद्धी जी भी तथा कथित आपकी तरह हमारी तरह किसानों के बेटे नहीं थे जिन्होंने साइन किये वो बड़े पद्म विहुशन प्राप्त लोग टीवी के बड़े एंधकर, बड़े कवी, बड़े साहित्यकार मैंने पूछा क्यों? इस आतंकवादी याकूब मैमन को फांसी मत लटकाओ, इसके बच्चे छोटे हैं अब या तो ताली बजाना मत, या मुझे हूट करना गला हैं, जो मैं जो बोलने जा रहा हूँ इस आतंकवादी याकूब मैमन को फांसी मत लटकाना, इसके बच्चे छोटे हैं मैं निकम्मों से पूछना चाहता हूँ कि हमारे सैनिकों की छेचे साल की बेटियां छोटी नहीं थी जो अपने पिता की चिताओं को सहरी उट करके आग दे रही थी वाँ बैजाब बाद इन्हें शर्म नहीं आती कि कि समझने खड़े हो जागा है विभूती नहरण का शवाया मेरा कंट रो रहा है गाते हुए पुलवामा में अटेक के बाद बॉड़िया नहीं आए डेड बॉड़िया नहीं आए इसाब लोथड़े आयते इस मारबाल्टियों में लिपट करके विभूती नहरण की छे महने की विद्वा नई लड़की थी बिल्कुल वो वो आई उसके ताबूत के पास और सिर जुका कर एक लाइन बोली उसने बहुत धीरे से आई लव यू विभूती ये टेलिविजन पर आपने देखा अगली लाइन मैं बोल रहा हूँ उस देवी के चर्णों तो कहा आपकी तालियां उठें उसने कहा आई लव यू विभूती लेकिन तुम जूट बोलते हो कि तुम मुझ से महबबत करते हो तुमने मुझ से ज़्यादा उता इस मुल्क से महबबत की क्या टेवर जिया इस देश के विभूस्तान ने हमने आतम की पाले जेलों में परसी भिरियानी हर सैनिक की विधवा रोही आखों में आया पानी बीस खून करके भी वो सब ख्षमादान पा जाते हैं और शहीदों की कुरबानी पर मातन छा जाते हैं उठो नया कानून मांग लो संसत की दिवारों से मैं कसम देता हूँ केवल वो ताली बजाए जो मेरे इस कानून से सहमत हो मैं पिछले साल इंग्लेंड गया था मैंने नॉटिंगम बर्मिंगम में एक ही बात बोली है पूरी दुनिया में इस कानून को गाने वाला यदि विनिक चुहन अकेला भी बचा तो मैं अकेला गाऊंगा और शहीदों की इस मिट्टी पर यदि इस लाइन को नहीं समझा गया तो मैं इस लाइन को आज से यहीं छोड़के जाऊंगा अच्छा लगे मुझे विदा कीजेगा परसो जब मैं उड़ू दिल्ली ऐरपोर्ट से चेन्नई के लिए मैं आपकी तालिया उस विमान में सुनना चाहता हूँ मैं अभी छे दिन से सोया नहीं हूँ अगले आठ दिन अभी मैं और नहीं सोगा मैं आप मेरी नीद में खलल डाल दीजे मैं लाइन अंतिम पढ़के विदा हो रहा हूँ उठो नया कानून मांग लो मुझे एक एक हाथ खड़ा चाहिए मैं विदा हो रहा हूँ उठो नया कानून मांग लो संसद की दिवारों से हत्यारों को ख्षमादान अब नहीं मिले दर्बारों से इनको सीधा फासी टाके वीर शहीदों की माएं या सीने पर गोली मारे बस सैनिक की विदा है उठो नया कानून मांग लो भाद भाद खुरिया बहुत बहुत खुरिया विनित माही यह हमारा दुर्भागिय कर था कि आपको थोड़ा सा हम लेट बुला पाए का समय पर बुलाया होता तो यह महफिल और परवान चड़ती अब मैं आगरे करना चाहूंगा किसान कौम की बेटी जिन्होंने अपने पिता के निर्देशों का पालन करते हुए पुरी देश और दुनिया में किसान परिवार का नाम रोशन किया है हरियाना का फोगाट परिवार जिसके आज एक परिवार के रुप में पुरी देश और दुनिया में मिसालें दी जाती है आदने ये माविर जी फोगाट और साजिन जी फोगाट का परिवार आपकी लाडली बेटियों की वज़े से पुरी दुनिया में जाना जाता है मैं बहन बविता से आगरे करना चाहूंगा कि आप पदार हैं और हमारा मारक दर्सन करें आपका जो अविनन्दन पत्र है वो पढ़ करके मैं आपको सुना देता हूं उसके बाद बविता आपसे मुखातिब होंगी और उसके बाद में हनमान जी बविसाब आपसे मिलेंगे सिर्फ दो ही उद्वोदन बज़े हैं बविता को सुनना हमारी जिम्मेदारी है बविता फोगाट विस्वप प्रसिद रेसलर हरियना रस्ट मंडल खेलों सहित अनेक अंतरास्ट्रिय प्रतियोगिताओं में पहलवानी में सवन पदक विजेता किसान आनबान सान पहलवान बविता फोगाट के करकमलों में साधर समर्पित है भारत की सोंचडिया महवीर फोगाट की गुडिया ग्राम बलाली की लाली बविता फोगाट निराली का धोरों की धर्ती सीकर में स्वागत करते हुए जन सागर में भाव हिलोरे उट रही है हर्यानवी की तरह राजस्तान की नारी भी दुरगा आउतारी है एक नहीं दो-दो माताएं हैं नर्ट से भारी नारी है गीता बबिता पर बनी बहुचर्चित दंगल फिल्म का समवाद मारी छोरिया छोरा से कम है के यहां की छोरिया भी चरितार्थ कर रही है यहां तो लोक गीतों में भी सीख दी जाती है कि मैं तन कहूं समझ मारी बनड़ी, बनड़े सु रही हों सियार, बनी आरियां की लड़की, इतियास में हम पढ़ते हैं ठीक आजादी से प्रुवे, सीकर किसानों के खिलाब किसान अंदोलन की सुर्वात कुदन की विरागना धापी दादी ने की थी आप हरियाना से हैं, प्रंतु राजस्तान और हरियाना में बड़ा सम्भ है, अंत में कहना चाहूंगा, हरियाना राजस्तान प्रदेश की एक समान माटी है, वहां कुरूप शेत्र है तो यहां खेत-खेत हल्दी गाटी है, यहां हर खेत्र में महीला पुरुष बराबरी परि गीता बबिता अदबुत बाला ज्वाला जाट धन्य हरियाना की धर्ती महवीर फोगाट अजब गजब जोड़ी बहिन तोड़ी जग जंजीर समाज से दंगल लड़ा धन्य सिरी महवीर चल चित्र दंगल मंगल खूब मचाई धूम प्रचंड इच्छा शक्ती से धर्ती जा जाया है बबिता पहलवान आज अभिननन करता सीकर राजस्थान आपके मंगल एवं उज्वल भविशे की अभिलासा में आप सबके सम्मान और आदर में हम सभी सीकर वासी सर्वे समाज वासी सर्धा और समान के साथ बबिता जी पदार है और हमारा मारक दर्शन इस युव सरी मान हनुमान बैनिवाल जी सान्सद नाग और сरी रूपा राम जी विधायक मकराना और समैस कवीगन और यहां पर विराजमान सभी मेरे माताएं बेहने मेरे बड़े बुजुर्गों को मेरा परनाम और मेरे जो युवा साथ हैं भेन बाई है उन सभी को मेरा नमस्कार राम राम सा ourselves कि अज से यहाँ तीजा जी के पावन आउसर पहुँंची हूँ तो सबसे पहले मैं तेजा को मैं तेजा जी का माहराज को मैं उन को कोटी कोटी परनाम परती हूँ आज मैंने इस मंत्र से बोध कुछ मैंने सीखा है क्योंकिस्छिक डिर गर्लियक जिनोंने भी जो कवीताएं जो हमें शुनाई हैं, हमें हशाया हैं, मैंने बहुत गोर से सुना है, क्योंकि इस से पहले मैं किसी कवी समेलन में नहीं गई थी, मैंने सिर्फ सोसल मीडिया के मादम से ही मैंने कवीयों को जाना था और सुना था, आज मैंने लाइव सुना है, तो मैंने बहु क्योंकि कवियों के माधम से मैंने अपने उस जो वीर तेजाजी महराज हैं उनके बारे में मैंने उनके लाइफ के जीवन के बारे मैंने जाना नहीं था जानती नहीं थी उनके क्योंकि मैंने इतना पढ़ानी था लेकिन कवियों के माधम से मैंने उनके जीवन को जाना है तो मैं धन्यवाद करूँगी आप सभी का कि आप लोगों ने जो मुझे सिखाया है मैं इसको हमेशा याद रखूँगी और अपने साथ लेके जाऊंगी और इंडी जी जी बहुत अच्छी बातें उन्होंने बताई है आप सभी को तो मैं भी उनके बातों से सहमत हूँ और एक सीज मैं कहना चाहूँगी कि जो हमारी यूवापीडी है वो नसे की तरह बहुत बढ़ रही है उन्होंने बिल्कुल ठीक का था मैं आप लोगों से भी आगरह करूंगी कि आप लोगों को अगर नसा ही करना है तो अपना खेल का करिए क्योंकि खेल में भी नसा है मैं आज बताना चाहती हूँ कि कोई अगर मेरे को कहे कि आप अपना गेम छोड़ दीजिए कि मैं सब कुछ छोड़ सकती हूं लेकिन अपना गेम नहीं छोड़ सकती ये भी एक नसा है तो मैं माता पिता से प्याग रहा हूंगी कि अपने बज्चों को और मेरी बैनों से भी मैं कहना चाहूंगी कि छुई मुई बनना छोड़ के धाकड़ बनना सीखिए क्योंकि फून से सो हमारे माबाफ इसी शुक्षा थे हैं कि हम फूल है हम परिया हूं हमें फूल की परिया है हमें आगधू हैstyle he हमें अफेर को मजबूत मना की दिखाना है अपने हीश्चे के लिए में फूल रन परिया दिखाना है हमें को साफ抗 नें तो ये मन में ठानके चलो और किसी भी चेप्तर में आप जाओ अपने निर्ने खुद लेना सीखो अपने लक्षे निर्धारित करो और उसके उपर आप दिल रात एक करके मैनत करो कोई ऐसी मंजिल नहीं है जिसको आप पा नहीं सकते और मैं माबाप को भी कहना चाओंगे कि माबाप अपनी बच्चियों को घर से बहार निकालें अगर मेरे माबाप ने हमें स्पोर्ट नहीं करा होता हमें घर से बहार नहीं निकाला होता तो आज हम यहां पे नहीं होते क्योंकि लड़कियों के लिए माबाग का स्पोर्ट बहुत जुरूरी है अगर माबाग का स्पोर्ट है तो दुनिया की कोई भी ताकत उनको आगे बढ़ने से नहीं रोक सकती इसलिए आप लोगों का स्पोर्ट बहुत जुरूरी है अंत में मैं इतना ही कहना चाहूंगे कि आप लोगों ने जो प्यार सम्मान मुझे दिया है एक चीज मैं बताना भूल गे कि मेरा जनम हरियाना में हुआ है लेकिन मेरा ननिहाल है वो रजस्तान से है मेरी माता जी रजस्तान से है तो आप लोगों से भी मेरा बहुत प्यार जुड़ा है आप लोगों से भी बहुत गहरा रिस्ता मेरा है रजस्तान से भी तो मैं आप लोगों का तै दिल शे अभारी हूँ, आप लोगों का तै दिल शे धन्यवाद करती हूँ कि आप लोगों ने जो प्यार सम्मान मुझे दिया है, ये जिन्दगी पर मुझे याद रहेगा और हमेशे मेरे दिल के अंदर रहेगा, जब भी मैं कभी आगे बढ़ू कि हमेशा आप लोगों का प्यार मुझे याद आएगा, तो तैंक्यू सो मैं जैनी, जै भारत, तेज़ा जी महराज की, जैनी, तैंक्यू सो मैं अंत में मैं एक चीज और मैं कहना चाहूंगी कि सबसे ज्यादा धन्यवाद मैं, ओमकार जी का और हमारे सरवन जी है, सर, उनका मैं धन्यवाद करना चाहूंगी कि उन लोगों ने मुझे दो सम्मान प्यार, यहाँ पे बुला के मुझे दिया है, ये सम्मान प्यार, उसके थी कि फोगाट परिवार का कोई सदस्य इसमें सामिल हो मैंने सदन जी एंकल जी को फोन किया था बेटें जैसा प्यार आप करते हैं मैंने का उंकल गीता बभीता विनेश यह थो बहुत बीजी रहते हैं बीजी सीडूल रहता है मावीर जी उंकल जी अप्में से कोई एक आ जाना था कि हम आपका शबमान उसका कौर्यकरम कोना कड़ना है तो उन्हीं में से किसी को लेकर के चलेंगे 15 दिन से बिमार चल रही थी चिकन गुनिया हानमाजी शाब हो रखा है आने की स्थिति नहीं थी लेकिन फिर भी गाड़ी में बिठा करके लेकर के आगए एक बार उपर हाथ करके जोड़दार तालिया हमारे अपने किसान कौम क करें गौरों इस भोगाज परिवार के लिए दन्यवाद सब्सक्राइब मैं अभिन पत्र लेकर क्या है इस मंच पर हनमांजी शाब और रूपराम जी मुरावतिया शाब हैं मैं आप दोनों से आगरे करना चाहूंगा बहन बभीता को जो अभिन पत्र मैंने पढ़ा है वो पहेंट करें अधनी हनमान जी शाब और अधनी मुरावतिया जी थैंक यू और अब जिसको सुनने के लिए आप बेठे थे उसकी बारी है लेकिन उससे पहले चुँकि कारेकर में काफी देरी हो गई बहुत सारे समाज एक संगटन आये थे वैसाब का अविननान करना चाह रहे थे एक-दो जो संगटन बचे हैं उनकी ओर से हमारी टीम की और से वैसाब का स्वागत करेंगे और उसके बाद वैसाब को सोणेंगे क्योंकि इनको सोणने के बाद तो आप रुखने वाले हो नहीं तो सबसे पहले मैं करसी उपजमंडी से कर के और से अधनी नवरंग जी खेचाड और उनकी टीम से आगर करना चाहूंगा आप अधार और अधनी हनमाजी वैसाब का स्वागत और सब्मान करें जेडी लेकर के आए हैं एक बार जोड़दार तालियां मैं सुगीता जी सीगर्ड और उनकी टीम से भी आगर करना चाहूंगा नारी सक्ति की और से मात्र सक्ति की और से खल भेट करके अधनी हनमाजी वैसाब का स्वागत और सब्मान करें और उसके बाद जिन साथियों के नाम में बोल राम हूँ उनसे निवेदन है स्री मामरां जी जाकर, स्री रामचंदर जी भूकर, डॉक्टर रामदेउ जी, रामचंदर जी नहरा, धरमेंदर जी गिठाला, विजेंदर जी जानिया, मनोजी बातर, पवन जी ढाका राजे जी खाकल, तंसुची गोला, मेंदर जी दोरवाल, महिपाल जी महला, आप सभी से निविदन हैं, बब्लू जी जी जड, आप सभी से निविदन हैं, कि आप मंच के हरी जी नागा, आप सभी मंच के भाई वो राजाएं एक बाद जोड़दार कालियों के साथ, आई ये डांस बाद में करवाएं के लेकिन आप सिस्ट्रेटिक रहोगे तो वैसा के साथ हैं, अब मैं सुभीता जी और उनकिंटीम से आगर करना चाहूँगा, सुभीता जी सीगर, मातर सक्ते की और से एक में टिंटीम की साथ आप मात्सवागे पर सुमान करना चाहिंगी अब हमारी टीम की ओर से मैं अब सभी से जोदें करना चाहूंगा सब का मंचपना आना संबों निये इसमें आप सब की बावनाएं हैं मैं टीम से आगर अगर करना चाहूंगा और किसी को यह लगे गई मैं छूट लिया तो मैं माला में इंही आओंगा मैं भी छूट रहाँ इसने आप एक सब्सक्राइज को आप सब प्रफटाजी करें पिल्कुर्ट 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 अब वेखा लगर मेरी आवाद सुन रहे हैं तो प्लीज आप आजाएं तो पूर्ण है कर दो प्लीज आजाएं कर दो कर दो राजेज जी खाकाल अगर कहीं है बहुत मैनत भाई ने की है एक बार दोड़ार तालिया हमारे राजेज भाई के लिए और उनके पुरिटिन में बहुत शांदार बैनत इस कारेकरम के लिए की है इस कारेकरम में हमारे चेंपियंस बाउंसर कलब के मालिक विरुजी सर्मा धिरुजी सर्मा का बहुत बड़ा योगदान रहा है मैं आपसे भी निवितन करना चाहूंगा आप मंस पर आजाए इस माला में आजाए दिरुजी आपका बहुत अच्छा सेयोग रहा है यह पूरी टीम आपकी है तैंक यू और अब हम अधरनी बज़ साब को सुनना चाहेंगे मैं आपका जो सम्मान पत्र है उसे पड़ करके आपके बीच में रख रहा हूं और उसके बाद में बज़ साब काम सुननेंगे राश्ट्रिय लोक्तांत्रिक पार्टी के संयोजक भूत पूर्वे एभूत पूर्वे खेमसर विधायक वरत्वान सांसद नागोर माननिय स्री हनुमान जी बेनिवाल के करकमलों में सादर समर्पित थार के मरुस्तल के दक्षणी प्रिवेश्त द्वार ससकत दोरों की धर्ति के लार्डे सफूत लोकसबा में किसानों जवानों के ससकत दूध जाहर वीर तेज़ा भक्त सदेव संगर्सरत माननी स्री हनुमान जी बेनिवाल के संगर्सरत हातों में आज इस सर्व समाद सीकर की होर से ये अविनंदन पत्र सादर समर्पित करते हुए हम अपने आपको गौर्वान वित महसूस कर रहे हैं दो मारच 1922 को नागर के किसान परिवार में जन्मे माननी स्री बेनिवाल जी को सियासत और संगर्स वीरासत में मिला आपके पिता जी विदाहे कर रहे राजस्तान विश्वविद्याले के अध्यक्स बनकर आपने छातर राजनिती की शुरुआत की दुनिया का इतियास उन थोड़े से लोगों का इतियास है जो लीक से हट कर चलते हैं लीक लीक नहीं चलता उसे दुनिया पागल कहती है प्रंतु जब किसी पागल को सफलता मिल जाती है तो दुनिया उसके पीचे हो जाती है आप सायर सिंग सपूत की तरह हमेशा लीक से हटकर चले अपनी राहे स्वेम बनाई कहते हैं जीदर जवानी चलती है उधर जमाना चलता है आज जवानी दिवानी अखिल नागोर सांसद हनुमान बेनिवाल की है अब ये कहानी ने केवल राजस्तान बलकि उतरी हिंदुस्तान की है आपकी यस गाथा को सब्दों में नहीं बांदा जा सकता वैसे भी आप बंधन मुक्त हैं किसान जवान की ससक्त आवाज हैं अंत में कहना चाहूंगा भक्ती सक्ती युक्ती संगम तेजा जी का तेज हनुमान हनुमान वरद आकास दिया बेज किसान जवान सार्थीर सूली उपर सेज ग्रामिन उतरी भारत हनुमान रंगरेज हनुमान अनुमान सदा सही स्यास तरा है गाउं गाउं में गुंजतार वह हनुमान वह है खिव सर असर पसर जब गोर किया नागोर हनुमान कृशक नाय के भारत में सिर्मोर लोकसवा गुंजा दिया तेजाजी का जेकार घणे मान हनुमान का अभिननदन आभार अंत में कहना चाहूंगा जे तेजाजी महराज सप अभिलासाब में आप सभी के साथी आपके सीकर के युवासाथी और सीकर का सर्वसमाज मैं निविदन करना चाहूंगा आजनी बैसाब से एक बार उपर हाथ करके तेजाजी महराज के जोरदार जयकारे के साथ क्योंकि बैसाब के ऊपर तेजाजी की इतनी करपा है आप साथ काउंटी से पहले काउंटिंग स्तल पर निकला था इससे बड़ी महरापर क्या होगी बले तेजाजी महराज की बले तेजाजी महराज की हरमान पैनिवाल जिंदा बाट जिंदा बाट तेजाज अस्री के पाना उचरप पर शेखावाटिक दिफीर जिराप पर आज इसके से कारकम कंदर जासे कावाटी के कौने कौने से किसान के बेटे किसान की बेटिया और मंट पर भी कभी समय कंदर पगारे वे बातवर्च के बड़े कमी और हमारी वो हर्यानाची किसान की बेटी जिसने विशुकंदर किसान कौन का नाम रोशन किया और जिन पर फिल्म भी बेटी वो आज आपके बीट इस कारकम कंदर मंट की सोबा बटा रही है और विदान सबाद के अंदर तेजा जी का जेचारद तो आठ तेरा और ठराकम कंदर अनमान बेनिवाल ने लगाय था लेकिन मेरे सप्याद कोई आगे निकल गया पूरा पूरा तेजा जी का गाइन कर जाला वो विदाएक रूपर राम जी मुरावतिया मुट्रा के वो भी उपस्तित है भाई ओकार जी को सर्वन जी को ओकार जी कहां जाए ओकार जी को सर्वन जी को और इस आयजन समिति को इस बात का दन्यवाद हूंगा कि वीर तेजा जी महाराज का जनम नागोर की पावन धर्ति पर हुआ था लेकिन अब ऐसा लग रहे कि वीर तेजा जी महाराज इस भारत वर्ष के परमुक लोग दे उता हो गए शेकावाटी से जो उकार आपना तेजा गाईन की भरी है अगली बार ये हर्याना और उत्तर परदेश और माराश्ट्र और पंजाब के अंदर भी तेजा गाईन दिखाई देगा एसा मुझे नजर आ यहां पर नजर आ रहा है मैं दन्यवाद हूँगा मेरे सेकावाटी के वीर भाईयों को छोटे भाईयों को हनुमान जब भी थका अपने आपको जब अकेला मेसूस किया सेकावाटी की धती से आवाज आई हनुमान थकना मत हम तुमारे साथ है तुम्हें राजस्तान के अंदर किसान के असली बेटे को मुख्य मंत्री बनना है इतलिए अपनी लड़ाई जारी रखना और भाईयों जब मैं शेकावाटी के अंदर उंकार बर रहा था उस वक्त यहां आपके जो फतेपुर के पास राजपुरा राजपुरा गाउँ है न कौन सा राजपुरा पूनियों वाड़ा कौन सा उस गाउँ के अंदर माता है मैंने के रही थी कि रेली तो थारी चोकी करा देशया और घणा घणा लोग आशया बाइरे धोकों मन दीजे दूज़ा दीओ जेया बात तो ठीक कही उनों न क्योंकि हमें तो धोके ही मिले बावन से लेके आज तक जिस परदेश के अंदर सबसे बड़ी कौम उने का गोरव हमें मिला लेकिन हमारा मुख्य मंत्री राजस्तान के अंदर आज तक नहीं बना यह अभी साफ इस राजस्तान की राजनितिक के अंदर हमें आज भी सुनने को मिलता है बाईयो अनुमान बेनिवाल ने मंत्री पतों को ठोकर मारी और जब दिल्ली पहुंता तब ये तेवा कि RLP को भी बी-जेपि में विले कर लो और मंत्री बन जाओ मैं ने का मैं मंत्री बनने का सोकीन नहीं हूं 15 カंच रह लाज की रेलें मैंने राजस्तान के अंदर करी मेरे भाहियों की दुआएउ और राशिर्वात मेरे साथ है जिन भाहियों के दौाओ राचिरवाद से RLP पार्टी को बनाया है पहला किसान का बेटाओ जिसे रादस्तान की धर्ती पर खुद की सेत्रे पार्टी बनाई और 19 दिन के अंदर 57 शूटों पर उमिद्वार लड़ा के तीन जीता है और 25 जगे अच्छे बोट लिए वो तो मैं मदद कर रहा था मेरे समाज की किसान के उन बेटों की इसलिए मैं चारा था हमारे विदाइक बढ़ जाए और कुछ जो ज़्यादा घड़बढ करके बढ़ गे थे वो गढ़ जाए राजस्तान के अंदर इसलिए भाईयों मैं तीन पर ही रह गया अगर डेड़ सो लड़ाता तो आट देश सीट आ जाती और मेरी पार्टी को महनेता उसी समय मिल जाती मेरा बोतल का चिन था चूकि आज राजनितिक मंच नहीं है लेकिन मैं अगर आया हूँ थोड़ी बहुत बात नहीं करूँगा तो फिर मज़ा नहीं आएगा थोड़ी सी राजनितिक बात भी करके जाऊँगा चूकि शेकावाटी की वीर भूमी है वीर धरा है अगर राजनितिक बात नहीं करूँगा तो आप सोचोगे कि हनुमान बेनिवाल ने अंदरी अंदर समझोता तो नहीं के लिया किसी से लिए छोटी मोटी राजनितिक बात करके भी जाऊँगा मैं परियाज कर रहा हूँ कोशिच कर रहा हूँ और पार्टी भी आपके लिए बनानी पड़ी और मेरी पार्टी से 36 कौम के लोग चुनाव लड़े और जो लोग पानी पीपी के मुझे गाली देते थे उन लोगों को भी राजस्तान के अंदर हनुमान बेनिवाल के बोतल के चिंसे चुनाव लड़ाया और आज आप देख रहे हो कि MP बनने के बाद ज्यादातर लोग अपना बिजनेस करते हैं अपना दूसरा काम करते हैं लेकिन ये किसान का बेटा रात और दिन आपकी सेवा के अंतर समर पिते पितले 20 साल 1908 में से लेके आज तक का जो संगर से वो आपके सामने और जब आप मेरे लिए मजबूती से खड़े मिलते हो तो मेरा मन भी करता है कि मैं आपके लिए ओल लड़ू MP बनने के बाद भी सबसे ज़्यादा लोगसभा के अंदर अगर इस राजस्तान की मजबूती से पेर भी की तो नागोर के सांसदोर आपके भाई अनमान बेनीवाल ने राजस्तान को विशेष राज्ये का दर्जा दिनना की मजबूती से पेर भी अगर इस धारा 370 की बाद चल रही है अगर इस धारा 370 को हटाने कभी पुर्जोर तरीके से किसी ने बात करी तो नागोर के सांसद ने धारा 370 की बात करी और मैंने ये मामला भी उठाया किस देश के अंदर कितने ही बिल पास कर लो कितने भी कानून बना दो जब तक आबादी पे नियंतन नहीं होगा जंग संक्या पे नियंतन नहीं होगा तब तक हिंदूस्तान सबतनतर नहीं होगा इसलिए पहले जन संक्या पर नेंतन करो ये मामला भी लोगसभा के अंदर मैंने उठाया और मैंने हुकार बरी नागोर की धर्ती से संपूर्ण किसानों की करज माफी, मुफ्त बिजली, टोल मुफ्त राधेस्तान, बेरोजगार को रोजगार और बेरोजगारी बत्ते की भा किसान के बेटे दिखाई दे रहे थे और नागोर के आंदोलन से प्रेड़ना लेके मज्य पर देश के अंदर बड़ा अंदोलन हुआ, किसान उन्हें सिने पे गोड़िया खाई, और करज माफी के अंदोलन को देश के अंदर अवा मिली, और दूसरी उंकार बाड मेर की ध और पार करके हमला नहीं कर दे पाकिस्तान पे ये बाड मेर के अंदर नजा रहा है, और जब शीकर के अंदर उंकार बरने की बारी आई, मैं धन्यवाद दूँगा मेरे भाईयों को, चोटे भाईयों को, और सेकावाटी की मेरी माताओं बेनों को, कि रात को दो दो बजे कोई, आपने मेरा मान समान किया, कहीं उंट पे बिठाया, कहीं गोडी पे बिठाया, कहीं बेल गाड़ी पे बिठाया, और कंदों पे तो मेरे छोटे भाईयों ने मुझे रोजी बिठाया, और कई जमनों तो कंदे पे बिठाते हैं ये भी कहा हुता थे समय कि भाई साथ ज्यान रहा कि जो कटी बोजे ही नहीं मरिया कोई काम करो ला कुण करो ला तो मैं उनको यही आज सोच करता था चिंता मत करो अनमान जब तक लड़ेगा जब तक आकरी सांस मेरे जिसम के अंदर है और भाईयों शिकर की हुकार के बाद सरकार डरी इस्टेट आई वे टोल मुक्त वे मुक्त विजली की गोश्णा करी राजस्तान की सरकार ने और कर्ज माफी की गोश्णा भी करी जब बजट सत्रवा और नए राजस्तान की निर्मान की बात करी और इस्टेट आई वे टोल फरी वे यह अनमान की हुकार का ही परिणाम था और मैं आपको भरोशा दिलाता हूं कि मैं दिली चला गया लेकिन मेरा मन राजस्तान के अंदरी गूम रहा है आप चिंता मत करो कि कहीं ऐसा नहीं गणमान दिली चला गया अब हमारा क्या होगा भाई हो इतना बरुशा दिलाता हूँ कि आपके सम्मान के लिए अगर मुझे संस्द सदेशे का पद छोड़ना पड़े तो एक मिनिट भी नहीं लगाऊंगा उच पद को ठोकर मान कूँगा आपके मान सम्मान को ठेस नहीं लगाँ लगाँगा अभी प्रोड़ी साब के रहे थे भोगाड साब कि खेंसर से किसको चुनाव लड़ाओगे सोदरी साब मेरी तो इच्छा है मैं किसी ऐसे वेक्ति को चुनाव लड़ाऊं जो आगे बढ़के मेरे ही मज़द करे राज़स्तान के अंदर अगर मुझे मेरे परिवार को चुनाव लड़ाने होते तो इस आरेलपी की आंदी जो मारवाड के अंदर चल रही थी दो तिन टिक्रतों मैं घर में ही ले ले लेता तो दो तिन हमें ले तो मेरे घर से ही बनके आ जाते और संक्या पांच-छे हो जाती है, लेकिन मैंने का मैं जवान हूँ मैं मेरे दूसरे भाईयों को मोका दूँगा, मेरी दूसरी छोटी बेनों को मोका दूँगा मैंने परियास किया कोशिश की, और उसी का परिणाम है कि वीरत तेजाजी माराज का अधिर्वाद अगर किसी को मिला, तो नागोर के सांसत हनुमान बेनिवाल को मिला, लोगसभा के अंदर भी, सबसे ज़्यादा मजबूत पेर भी इस देश के नोजवानों की करी, किसानों की करी, तो आपके भाही ने करी, और इतना विश्वास मैं आपको दिला सकता हूँ, मैं दब के राजनिती के अंदर नहीं रह सकता, अगर कोई सोचे कि अनुमान को दबा के काम निकाल लेंगे, वो सोचना बंद कर दे, मैं घर जाके बेड़ जाओंगा, लेकिन वील तेजाजी महराज के भक्तों के संभान को ठेस नहीं लेगने दूँगा, ये भरोसर में मेरे भाईों को दिलागी रहता, आज मैं मन्दावा के अंदर भी गया था, जुझनों के अंदर भी गया, जुझनों और शीकर के मेरे छोटे भाईों ने, और बड़े भाई जो मेरे बैठे हैं यहाँ पे से पाटी है जो मैं राजस्तान उज्जाले की शड़कों पे छात्रितों के लिए संगर्ष करता था तो सबसे बड़ा योग जान उसे मगर किसी का था तो नागोर के तो हमारे बेतरी स्टुडेंट थे सीकर जुझनू के हजारों हजार हमारे चात्र चात्र हैं अपने भाई के लिए जाग तपश्या करके लड़े और जैसी बोस कांड के बावजूद मुझे राजस्तान उज्जाले चात्रित बड़ाया और मेरा सम्मान बड़ाया मैं उस चीज़ को भूला नहीं हूं इसलिए बार-बार सीकर आता हूं मैंने सीकर के अंदर सारे कंडिडेट नहीं लड़ाय चुनाओं जहां आपने कह दिया कि भाई साब यहां आप मत लड़ाओ यहां घड़ड़ हो जाएगी मैंने तुरंट सिंबल वापिस खींच लिए खींचे नहीं खींचे जगे जगे बताओ जुन-जुनों के अंदर खींच लिए बिकानेर में खींच लिए और नागोर में तो रूपाराम जी बैठे हैं पहली बार दस में से आठ तेजाजी के बगत राजस्तान की विदान सभा के अंदर पहुंचे आरलपी बीजेपी और कॉंग्रेस शिर्चर के अंदर आरलपी जंडा में निकाल के परचार कर देते तो यह ताकत अनुमान बेनिवाल ने इन जवानों को नागोर और राजस्तान के अंदर दी और भाईयों आपने तो मुझे इतना दिया है जो कोई दे भी नहीं सकता अगर मैं मंत्री भी बन जाता मैं क्या कर लेता मंत्री की तो टोल तो यह च्छादा गाडी टोल वाले पास नहीं हुने देते मेरे तो 334 जो जो गाड़ियां सरपर निकलती टोल ना को पर मैं साउंचंदर यह सिर्फ मेरे मेरे पार तो समय धोकुंदे जोब घृत कि रहे हैं लुट्षाट इस नहीं है करना है नहीं करना है आपको काना है किसानों के मदद करना चाते हो और आपके मन के अंदर किसानों के मदद करने के इच्छा भी है उनको दो बरो नहीं खेल लेती बरो जिस्ते हमारी चोटी बेन पविता भोगाट विप्रिक परिस्टितों के अंदर लड़के देश और इस्टेट का मान बढ़ा उचिछेंटरों अमारी पविता भोगाट चेंटरों हमारे चोटे बाई विज़ें जेटी खुटर इन गाओं से निगलके इस बार्ट माता का नाम भूष परिस्टियां लेकिन पिर प्रिस्टियां सरकार के पास तो तूना में क्रार के कैसे जिए जाए तो तूना में अंदर निर जाते हैं तो गामारे के थे बड़ी मुश्क देखर किया खाने क में बदलावो और रोजगार के साधन मिले समुझादरिम्यों को एक बार निमित करो और उसके बाद सरकार एक पोलिसी लेकर आए मेरे छोटे भाईयों को समीधा पे लगने के बाद संगस करना पड़ेगा पर्मनेट होने के लिए और नहीं कहीं खाली पद मिलेंगे बाईयों ये सेकावाटी के वो वीर भूमी है जहांके बालक बाली काउने इस परदेश के सगन इलाके परदेश के तंबल के बीड डूंगरपुर बांचवड़ा के ट्राइबल बेल्ट और बाड मेर जैसल मेर के रेतिले दोरों के अंदर अगर मेडिकल हेल्थ और एजूके हो गे थे बाकी राजस्तान अब जगह है जो शीकर जुझनों के अंदर शिक्सा की क्रांती आई वो नागोर के अंदर अब आ रही है अगर हमारे नेताओं की सोच ठीक होती तो नागोर भी पचास साल आगे चला जाता और हमारे सारे ही नेताओं की निये ठीक होती तो कि धर्ती की तरह चीटाई का पानी आता हमारे बेटे बेटे भी जर्मन इंग्लेंड अमरीका के अंदर पड़ते लेकिन नेताओं की सोच ठीक नहीं थी उन्होंने अपने घर बनाए और उसके अलावा कुछ भी नहीं किया चोर्द्री रणमल सिंग्जियां बिराजें जिन् लोग उनको सुनते नहीं है और घरवाले भी उनसे बोर हो जाते हैं मेरे साथ का ही एक हमेले था उसके बच्चों ने उसको पूछा कि पापा आप आपके नारे नहीं लगते हनमान बेनिवाल अंकल के तो खूब नारे लगते हैं वो रोज टीवी पर देखते हैं तो हमेले बोला अरे भाईया अनमान बेनिवाल ने तो बगावत की अपने सेनापती से तेरे पापा अगर बगावत कर देंगे तो तेरे पापा की टिकेट कर जाएगी और एक सेमेले के लेंगे चुप चाप रहो जो काम निकलना उसको निकलने दो पनाई साथ अनमान अनमान बनने क कोशिस मत करो और भाईयों मैं विचार दारा बन गया राजस्तान कंदे आपने कितने देखो बबीता और गीता पर तो फिलम आई लेकिन मेरे पर गाने तो बजने शुरू होई गया राजस्तान कंदे वैसे गाने आपने तीन सुझे ज़्यादा बना लिये और जितने गाने आप बजाते हो उतना ही मैं सत्ता से दूर होता जाता हूं क्योंकि आप गाने बजाते हो और मुझे में जोस आता है और मैं फिर स्टेटमेंट जारी करता हूँ, पढ़ते हो ना बोज और फिर उन गाने और डीजे सी को चल रहा है, अब जब तक आप ठकोगे नहीं, अडम मैंने का अगर कोई दूला बनाते पार्टी तो अनमान बाराती बनने को तयार है दूलन नहीं बनूंगा या तो बाराती बनूंगा या दूला बनूंगा दूलन बनूंगा दूलन बनके मैं नहीं रह सकता और भाईयों दूला बना ही नहीं किसी पार्टी ने अब कोंग्रेस की आरकी बारी है, राजस्तान के अंदर, कॉंग्रेस की आरकी बारी है, हो सकता किसी दूसरे गल्द से में हो जाए, कि कॉंग्रेस आ रही है, अपना आप हमारी सरकार आ रही है, ये भी नहीं सोचना चाहिए, दिल्ली के अंदर सोच दूसरी होना ही चाहिए, परदेश के अं हमारे जो वीर कवी जिन्होंने वीर रस्की कविता हैं चोवान साब ने और ये चुंकि दिली के अंदर है और इन्होंने अभी के जो देश के अहलाद थे उसमें आपको जो बाते बताई निश्टरूप से आज बहुत बड़ी हिम्मत की बात है इस सरकार की कि धारा 370 को के पर कभजा करने की सोतर है दिली की सरकार और हमारे चेनाज जेक्जी का बयान आया था कि पाकिस्तान पर मेलती तयार है युद करने के लिए और मीडिया वाणों को कोई नहीं मिला वाँ पर तो भागते हों मुझे जून लिया सेंट्रल होल के बाहर कि आप बयान दे दो वाकित कोई दे नहीं सकता बयान क्योंकि बीजेपर वालत इसलिए बयान नहीं दे सकते मोधी जी को बि और मैं तो कहता हूं परमाणों अमला कर दो पाकिस्तान पर तो उन्हों चल गई बढ़िया खबर मिल गई उन लोगों को तो यह दिली की सरकार काम अच्छा कर रही है इसका मतलब यह नहीं है कि वसंद्रा की मोज मस्ती के लिए राजस्तान को खाली छोड़ देंगे या त और यह मेरी लड़ाई का परिणाम था मैंने भी लाष्ट के अंदर यह चोच लिया और में अगंगर रटेट तो वसंद्रा सीम होती राजस्तान की लेकिन मेरे पर भी तेजाजी की करपा है मैंने सोच लिया कि जो हो रहा और कॉंग्रेस को भी वेंटिलेटर पर लेका गया नन्यान में पर तो पूरी व्यवस्ता ही नहीं हुई यह हेलिकॉप्टर मेरे दो तीन महीने पहले धक्के चड़ जाता तो मैं ऐसी चकरी चलाता कि 25 से 30 विदाई राधिस्तान के मेरे जीटी आपके तो लेकि चिक्ता मत मर मजबूति को देखेगा तो मजबूति कहां खड़ी राधिस्तान के अंदर आप आपका भाई मजबूति को तो बगाना है लेकिन वसुंद्रा वापिस नहीं आ जाए राधिस्तान को ठीक भी करना है आप अनमान जी मजबूत रहना और हमारे नेताओं को भी साथ जोड़ो तो भाईयों मैं तो सब नेताओं को साथ जोडता ही हूँ मेरे को छोड़के भाग जाए उसका तो मेरे पास कोई लाज नहीं गटबंदन की बात चली थी तीसरे मोर चेक अंदर कई नेताओं ने घंगाजल आत्में लिया एके करके छोड़के भाग गए एक दरजन भाग गए लाश्ट में कोई नहीं बचा और मैं अकला ही बचा तो अधरी शाब कहरे थे कि मायावती से गटबंदन हो जाता तो बढ़िया होता मेरे का बढ़िया तो होता लेकिन मायावती करती जब बढ़िया होता ना वो तो दूसरों के सारे पर चल रही थी वो तो खुद चा रही थी कि घड़ बंदन नहीं हो मैं मरूं या मर जाओं लेकिन अर्मान जैसा नेता राजस्तान के अंदर नहीं आ जाए अब एसी सोच है उनकी उनके विदाहिक तो अरोप लगा रहे हैं कि पेशों में टिकेट बंटे राजस्तान के मुझे नहीं लगता कि राजस्तान के अंदर अब उनको वापिस पसंद किया जाएगा ये राजस्तान वीरों की धरती है जिस तरह वीर तेजा जी महाराज ने एक अजार साल पहले गायों की रच्षा करते वे अपने प्राण नोचार कर दिया और जाड जाती का नाम इस व निश्वाट बाव से गायों की रच्षा करते अपने प्राण नोचार किये आपका भाई हनमान बेनिवाल भी वीर तेजा जी महाराज के आदश निस्ता बित करते करते अगर कोई गोली मेरा सीना चीर के भी चली जाएगी मुझे गम नहीं क्योंकि मैंने प्रदेश के के अंदर भरी थी मैं आपको इतना ही प्रद्शा कि मेरे छोटे भाईयों के लिए मैं संगर्स करूंगा नोजवानों का कारिकर में तो मैं नोजवान से एक है आवान करूंगा किस देश के अंदर आजादी की जो पहली करांती थी उसका हीरो तांत्या टोपे था चोटी सी उमर का बालग था और अंतिम हिरो जिसने जब S.M.L. ममफेंका अंग्रेज भागे वो बगत सिंग था वो किसान का बेटा था और उसकी उमर 23 साल थी बाईयों नोजवान जिदर चलता है उदर जमाना चलता है जिदर जमानी चलती है उदर जमाना चलता है और हनुआन बेन करने का हवान करता है जब तक आपका लड़ से फ्राप्त नहीं हो आप आगे बढ़ते रहो नसे की परवर्ति से दूर रहके हमें उन माता-पिता का सीना चोड़ा हो जाए ऐसा काम करना है अगर खेल के अंदर जाओ जैसा मेरी छोटी बेन ने बताया खेल के अंदर जाओ अगर पढ़ाई कर रहे हो पढ़ाई के अंदर आगे बढ़ो कोई जरूरी निक सरकारी नोकृरी लगे सरकारी नोकृरी से ज़्यादा तो आजकर प्राइवेट जो काम करते हैं वह आगे बढ़ गए यांके दन्ना सेट तो शेकावटी से गहे तो ही मारवाड से गहे और उन्होंने देश के अंदर शेकावाटी और मारवाड की छाप छोड़ी वो कोई पड़े लिखके नहीं बने थे, उन्होंने एक लक्से ते किया कि हमें आगे बनना है, उसमाटी का नाम रोशन किया, तो भाईयों, ये अभी जो जुनून मैं देख रहा हूं शेकावाटी के आपके साथ मारवाड नागोर, जोचकूर के अंदर, बाड मेर के अंदर, बाड मेर के मेरे अन्तिम छोड़ पे बैटे भाईयों का, जो जोस और जज़वा देखता हूं, तर जिश्तरे बच्चों के ठिर्कते वे पाउन देखता हूं, वो कहते हैं कि हमें तो सच्षा चा इतना विशुआ चाहिए आपको जिलाता हूं। साधत यहां के किसान के बेटों ने दी यहां के रनमाकुरों ने दी और यहां की गाता हैं विश्व पटल पे गाई जाती है अमरीका के एक अकबार के अंदर छपा जब कारगिल का यूद हुआ था बीस हजार पिटूची पाड़ी पे पचास किलो गोरा बारूद लेके अग लेना भरतियां शीकर के अंदर तो साई दो रेली साल में हो जाती हो जाती हैं आपके कहे की हो रही हैं अब जो जो चालू कराएंगे सब जगे खुश हो ना ठीक है पांच लाग जो खाली पदें उनको भरवाएंगे और पैंटी सो रुपे जिस बेरोजगारी भत्ते की गोशना कॉंग्रेस बार्टी ने की थी मैं आपको इस्वाज दिलाता हूं कि तेजा जी के मेले के बाद बरसात के मोसम से खेतों के अंदर कामकाज भी है निनान वग बत्ता असो गेलोत के हलक में से खीच के मैं आपको दिला दूंगा इतना विश्वास मैं आपको दिलाता हूं कि हर नौजवान को 15 रुपे बेरोजगारी तो कि जवानों का कारिकर में और जवान की बात नहीं हो तो फिर कारिकर मधूर है वेचे तो तो तेजा जी महराज भी जवान थे जब उनका बलिदान हुआ और हनमान बेनिवाल भी जवानी से लड़ रहा है 25 साल का लड़ रहा था और लड़ते लड़ते 45 का हो गया और हमारे रुपरामजी भी जवान है वेसे यह साट एक 55 साल के हैं लेकिन कई बार 65 बताते हैं औरिजिनल उमर साइज 52 किते हैं डुपरामजी थी न आपके वेसे वसंद्रा राजे के खास्म-kास दोस्त थैर उपरामजी मैं जब मैं जब राजस्तान उच्टेले का अज्जेक था यह बुरा मान जाएंगे नहीं मानो को क्या मैंने कनाड पेलेस के अंदर देखा था ये वसंद्रा को लेकर अब तो आपने रूपाराम जी जिस चीज के पीछे पड़ते हैं उसको छोड़ते नहीं इनकी भी आदत है और मेडम ने इनका विरोध बहुत किया टिकेट के अंदर मुझे अची तरे पता है वो इनका टिकेट कटवना चाहती थी लेकिन तेजा जी महराज इनको विदाइक बनाना चाहते थे और जब टिकेट मिल गई तब ही मेडम ने कई पेंतरे चलाए कि रूपाराम कैसे आरे ल वेज़े रूपाराम जी आज जो तेजा गाइन इन्होंने किया मज़े नहीं है उस बात का कभी आज छोड़ो चलो आज नहीं कराएंगे सीकर में दबन कारिकरम करते रहेंगे मैं बदाई दूँगा सीकर के इस तेजा गाइन कभी समयलन को मैंने राजस्तान के अंदर बह बहुत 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 बदाई अब तेजा जी माराज के आदर से इस तब तो लोग नहीं नहीं चाहता मेरे किसांद के वेपे राद को बारा बज़े जब हमें सुन रहे हैं तेजा जी मारा एक बज़ गई एक सबार वह एक एक वज़े लिया तक चुन रहे हैं तो फिर प्रेसों पे लेट प्रेसों लोग ना अब प्टापट लेकरें पर दिश्क नहीं तर्ण्यवाद कि मारा आयो चम्जिन अर्चांगों को मेरे सारे वाहियों को और सारे सीजिकर के अंदर देखिए शीकर के इस बात करने रहाता है कि कोटाथा पीचे छोड़ दिया जो गोटाथा अंदर दखाने चला चते उनकी दुकाने बंदो गई कोटाथा अंदर दर शीकर के अंदर हमारे किसां के वेटे हाई-टेक एजूकेशन देखिए हाई-टेक कोचिक इस्टूर्ट और हाई-टेक शिक्षिक कर देखिए हैं मैं जब रही लिए की थी तमाम जिनके एच्छी स्कूल है जिनके अच्छे कोचिक शेचर है तमाम किसां के बेटों गया था मुझे बहुत बड़ा समंद सब नहीं आगर मैं सब के दाम लेड़ने शुरू करूंगा और दो तिनके भूल जाओंगा तो फिल बेटों से नाराज हो जाएंगे इसलिए हमारे कितने भी किसांद के बेटे शिकर को आई-टेक एजुकेसन देरे शिकर के बेटे बेटियों को और प्रदेश के बेटे बेटियों को आगे बढ़ा रहे हैं आधराजस्तान के अंदर कहीं भी बात हमसे भी कोई पूछता है कि हमारे बेटे बेटियों को हमारे बेटे बेटियों को MP साथ कांप पढ़ा हैं तो मैं तुरु करता हूँ शिकर डाल दो गुच्चों को अच्छी पढ़ाई हो यह तो भाईयों शीकर के रिकवारे आप हो सीकर के रखवाले, मेरे छोटे भाई है, सीकर के अंदर अपराद नहीं होना चाहिए, अपराद मुक्ट सीकर होना चाहिए, बेन बेटियों का सम्मान सीकर की धर्ती पे होना चाहिए, यह कमर कस लो और यह ठान लो कि सीकर के अंदर कोई घटना होई, नागोर में कोई घटना तो उसके जिम्मेदार हम लोग है क्योंकि हमारा समाज सबसे बड़ी संक्या कंदर है यहां हमारे जोगेंदर जी प्रिंच इस्कूल वाले जोगेंदर जी और कौन को न है उड़ा साब और बोलो पांच यार में और बोल दूंगा न हम डाकाजी निकल गए और जगन जी और कोई बच्गात अगली बार फिरा होंगा न महीने पर बाद और है मुल्दी रणमाज साब बताते जाओं अउकार जी गिया तो सब मेरे भाई हो गए सेयो की सारे जिकल मैं पहले ही बोलते हैं एक साथ इसलिए मैंने एक साथ बोला और दीरे-दीरे मुझे लग रहा है साथ अंकल जी हमार पाद पैसा नहीं है तो फ्री पड़ाते हैं बहुत बड़ी बात है तो आज के जमाने करना क्यों रूपराम जी फ्री एजूकरशन देना और आप इसी तरह बड़ा मन रखोगे वो दिन दूर नहीं जब आप में से MLMP भी लोग बन जाएंगे अब कॉं करना है सिंबल इसलिए आप सिक्सा के साथ साथ इस राजनितिका भी जान रखो अभी सिकर के अंदर जब कोलेट के चुना हुए बच्चों मैं ABP NSY और S FI से उपर उटके बात करूँगा देखो मैंने RLP को राजस्तान के इसलिए नहीं लड़ाया क्योंकि सारे मेरे छोट कम करके सिंगल मुनाना चाहता हूँ एक ही जगे हो जाए आपस में बेटके निर्रोद अद्यक्स बन जाए लेकिन पुलिस ने बड़ी गुंड़ा दीकी जाट होस्टल के अंदर पुलिस गुच गई मैंने मीडिया के माज़ जावाद किया कि दुबारा अगर पुलिस जा पुलिस का दिमाग खराब हो गया जो हमसे पंगा लेने की सोच रही है हमसे जिन्होंने पंगा लिया उनका पता बिन लगा और एक डिवाइस भी का मैं वीडियो सुन रहा था वो कह रहा था कि लड़की नहीं मैंने लड़का समझ के और लाठी चार्ज कर दिया तो तेरे गर में बेटी नहीं पता नहीं लिगता कि तुझे बेन एक बेटी गर के अंदर या बेटा साड़ा पागल हो उसको तो उसका तो इलाज कराएंगे कराएंगे आप चिंता मत करो और हनुमान बेनीवाल ने बयान दे दिया इसका मतलब गेलोत डर गया उसको नीद नहीं उसी तरह असो गेलोत की भी नींद उड़ा दूंगा और गेलोत सरकार केंगे इतना दम नहीं कि किसान के बेटे-बेटियों की तरफ देख ले मैं आपको इस्वास देखता हूं कि अब एक लड़ाई हमें और लड़नी होगी और एक लड़ाई और लड़ेंगे तो राजस अब यह समाज जो सब के लिए लड़ा जिस समाज दे सामंतवाद के खिलाब उंकार बरी बलिदान दिया और सामंतवाद को राजस्तान से बगा दिया जिस समाज के साथ शिरुल काश्ट शिरुल ट्राइब और OBC के भाई अपने बड़ा भाई मानते वों चलते थे उस समा बड़े लगाओ, सबको साथ लाओ, और राजस्तान की सत्ता की तरफ कूच करो, 2023 आपका इंतजार कर रहा है, और वीर तेजा जी माराज का जेकरा हमें मिल गया, पहले तो कोई जेकरा हमारे पास नहीं था, इसलिए संटित होते, तो किस नाम से होते, तो भाईयों, अब तो तेजा जी माराज का जेकरा मिल गया, और मुझे खुची इस बात किये, कि धोलपूर से लेके बाडमेर, और डूंगरपूर से लेके गंगानगर तक, किसान के बेटों ने धर्ती को हिला दिया, और अंबर में छेद करने की ठान ली, अब की बार, इस राजस्तान की सत्ता है, आप काभी जोंगे, यह तो मैं छाता संगों के अगर चुनाव लडाता, तब अक बार पढ़ते तो पता लगता, कि किती तो युनिश्टी जीते, और किते कोले जीते, अभी चुनाव नहीं लड़ाए छात संगों के, लेकिन पंचाई चुनाव के अंदर चूक नहीं क को, और नोजवानों की सत्ता में भागीदारी सुनी चित करनी है, वीर तेजाजी महराज के आदशों पर चलते हुए, हमें भी उसी तरह काम करना है, जो काम एक हजार साल पे तेजाजी ने किया, हमारे बुजर्गों ने, सामंतवाद के खिलाब, हमारे भाईों ने, देश को सुरक्षित बचाया, संगर्ष करके, सीमा पे लड़के, उची तरह हमें सच्चे किसान के बेटे हुने का, जो हमारा लक्षे है, उसको किसान कौम को गोरवानित करना है, हमें सब को संक्तित रहके, आगे बढ़ना है, और जिस दिन आपने बेटना सीख लिया, इंतजार करना सीख लिया, और अपने लोगों का सम्मान करना सीख लिया, और बड़े बड़े रिले और हुकार बढ़ना सीख लिया, उस दिन कोई भी आपके सामीने ठीकेगा, आज हर्याना की राजनिती, जिस दिशा के अंदर चली गई, इस दिशा और दिसा के लिए, अगर कोई आज से चला गया भाईयों राजस्तान आज से नहीं जाना चाहिए राजस्तान की सत्ता पर किसान कौम का कब्जा होना चाहिए इसके लिए आप तयारी के लो बहुत बहुत आज को थन्यवाद जैए बहुत बहुत शुके विशाब को अभिनंदन पत्र बैट करेंगे एक मिन्टा दोपे उसके बाद तेजरत रेक तुम्पा मैं रामचंदर जी सुन्दा सुरेजी बगडिया विकास जी पचार रामशरूप जी सेवा आपसे आगर करना चाहूंगा एक बाउंसर बाद खड़ कुछ आप लेट हुए कभी समय लंबा खिच गया तेजा दर्शन पर आपको चर्चा करनी थी बहुत अच्छी तैयारी के साथ आप है आये था एक बार सबका अभिवादन आप जरूर करें अच्छा कारे करम रखेंगे दुबार आपके लिए तेजा दर्शन पर चर्चा क कि हाँ वो करेंगे ठुमका वो तो होना ही है लेकिन आप रूके तब एक बार एक बार जो कारे करम का स्वापन अच्छे हो जाए अभी अभी आप अगर चले गए तो मेरा डांस नहीं देख पाऊगे फिल आज में आज में आज में आज में दांस करेंगे की पूरी तयारे के लिए तो थ्वड़ी द्याव जोगेंगे कि अपाई और अट रंपां दिवा अभी नंदन पतर देऊ ना दमचल देऊ जाएं राजेज जी खाकर लाएं सुरेज बगडिया राजेज जी खाकर का रहा है अच्छा आगए क्या अबंगो आख़ो अज उरेज बगडिया अगर मेरी आवास सुन रहे हैं एक गोवर्दन जी ठेकेदार अगर यहां है तो आप आजाएं लेकन आएं थोड़े जल्दी काति सकोम का ये रख वाला सबको आ गे लाने वाला प्रशान की जन्दा को ये देखो बुदलेगा नर्सिंग एसोसेशन के लोग आए में वो मच पर आजाएं नर्सिंग एसोसेशन के तो साथे आएं वो प्रीज आजाएं पिडान्स कुर्शियों पर चटके नहीं करोगे ये नुकसान अपने पर भारी पढ़ेगा बात पो समझा करो कुर्शियों पर निचाड़े कुर्शियों को साइड में कर दे अगर आप हनुमान जी को मानते हो बैसाब का रिगार्ड करते हो तो कुर्शियों पर कोई निचाड़े सर्यूपर नपर कर दे सर्यूपर सेरकीजूं बोले सब की देपो ये तो सची बात करदा मैं फैन बैननी वाल जर्डने इस गुलम में करदा ज़बाइब कर दर्दर तो इस्टेज के दोनों तरफ जाए आपको बैसाब को कहीए आपने लगाने ला जाता जाता नाचते वे नहीं देखा होगा शीकर में नाचाएंगे देनियों में लोग कंदो पर उठालेते हुआ रग विसे हैं कहें करके नाचाएंगे आग ये सीकर वालों के प्रति लाड़ प्यारों दूलारे विज़ा होगा आपको देव लोहन बाई का है देव बाई एदर आगया हो प्लीज मैं माफिश चाहता हूँ मेरे को अच्छा नहीं लगा तोड़ा सालंबा कीच गया रेक बजगे एक बार रामासा मैं करेंगे देव बाई मैं कुछ मैं लेट हो गया मैं बहुत दूर से आना था और पंजाब से मैं सीधा यहां आ था लेकिन जो बात मैंने बतानी थी वो सारी बातें बड़े बाई यह नुमान जी ने आपको बता दी है तो मेरी बातें बाई साब की बातों में ही मेरी सारी की सारी बातें आप पूरा करेंगे तो बीच में दो मिट बोलने तो इनको को अर्याने में एक दो बात रहो जाते हैं अपने कारिक्रम वह वह गया ना जल्दी वोले अच्छा मैं जाते जाते सिर्फ एक ही बात बता हूँ गटना यूरोप की है यूरोप एक ऐसा देश है जहां पे ना बहुत दुनिया ने लग बग लग बग जो रिपबलिक सीखा लोग तंतर सीखा वो सारा यूरोप से सीखा तो बात होती है यूरोप के अंदर है ना एक मीटिंग होती है कि भाई एक पुरानी सी है ना मैं जाट समाज को स्पेशली बताना चाहता हूँ जो हम नहीं सीखते आप सब है ना साल बराते हो यही कहानी सुनते हो तेजा जी कि और वापिस घर चले जाते हो यह एक नई बात है यह सिर्फ दो मिनट के तो आप सारे इसको सुने यूरोप के अंदर एक पुरानी सी चर्च थी तो सारे के सारे पादरियों ने मिलके वहाँ पे एक कोशिश करी कि इस चर्च को तोड़के नई चर्च बनाएंगे क्या कोशिश करी कि यह जो पुरानी सी जरजर चर्च है इस चर्च को तोड़ेंगे और एक नई चर्च बनाएंगे उन्होंने वहाँ पे न चार चीजें रखी चार नियम कि भाई जो यह चर्च तोड़ेंगे न इस चर्च का नई चर्च जो बनाएंगे इसका डिजाइन बिलकुल पुरानी जैसा होगा सही बात है ना अपना भी यही सोचते हैं फिर उसने कहा कि भाई जो इस चर्च के अंदर इट रोड़े इस्तमाल होंगे ना वो पुरानी चर्च के ही होंगे उन्होंने कहा और जो यह चर्च जहां खड़ी है वहीं पर नई चर्च बनाएंगे लेकिन चोती जो शर्च उन्होंने रखी वो बात जैसे पिछले वे विदानसभा इलेक्शन में हमारे साथ होई आरलपी के साथ होई उन्होंने कहा बाई जब तक यह पुरानी जब तक पुरानी चर्च तोड़ेंगे नहीं तो आप सब नई चीजे नई चीजे पढ़ना सीखो नई चीजे सीखना सीखो और मैं मेरे कविम होते हैं यहां से चले गए मैं सिरफ एक बात कहूंगा आख के बदले आख सारे की सारी दुनिया को अंधा कर देगी इस दुनिया को प्राई से अगर किसी का बाला होता तो बहुत लड़ी जा चुके सिरिया में लड़ी जा रही है आज के दिन इराग में लड़ी जा रही है अफगानिस्तान में लड़ी जा रही है तो मेरे बाईयों प्यार महुपत बांटो तेजा जी प्यार महुपत बांट के गए ते न देदोगे नहीं देदोगे दोजार चोविस वड़ा इलेक्शन में नेता जी को हम ले जाएंगे दो एक महीनों के लिए फिर वापी छोड़ जाएंगे चलो वीर तेजा जी महराज की बहुत बहुत दनेवाद एक तो देखो मेरी बात सुनों बार बार क्या डांस करते हैं ठुमके लगाते ना अक बार वाले पता क्या लगते हैं ठुमके लगाए तो अगर मेरा क्याना मानों तो तो मैं नाचू नहीं तो मैं भी नहीं नहीं तोड़ दोगे सारा नुक्षान कर दोगे यहां पर कुछ योंगे नीचे लगाने ठोमके ठीक है ना कुछ योंग उपर नहीं लगाओ ना पक्का लब अब लिल्लन संगार है तर्वा तर्वा बाली बोल्या बाब जमारी ये सुररे लागे रे कोरे काड़े दे तर्वा बाब जमार दे और दो और दो आपको पडिए तो नो देने को पाओन और मुदा आसे नो फांद प्रण ज tribा सेंगे को आसे काओनों।